Hello and welcome guys, very very warm welcome. दोस्तों ये जो वीडियो अब आप देखने जा रहे हो ये कंपाइलेशन है लास्ट के सिक्स मंथ्स के वीडियोस का, जहाँ पर uh, आपको तीन घंटे के अंदर करीब 500 क्वेश्चंस कराएंगे। तो आरआरबी आईबीपीएस के एग्ज़ाम्स आ रहे हैं, तो ये जो पिछले महीने हैं इस, अच्छा याद रखिएगा इसमें हमने सितंबर मंथ को पूरी तरीके से ऐड नहीं किया है क्योंकि उसका वीडियो एक अलग से कल आने वाला है। लेकिन आज के दिन दैट इज़ सेकेंड अक्टूबर ये पूरा वीडियो है जो कंपाइलेशन है आपके उन 500 क्वेश्चंस का, उनको ज़रूर एक बार आप देख लीजिएगा। और इसके अलावा कल के दिन हम आपके लेकर आ रहे हैं अक्टूबर सितंबर current affairs पूरा महीने का, और फिर उसके नेक्स्ट डे हम seventy five to hundred statement type MCQs जो हैं वो आपके लिए लेकर आ रहे हैं। तो ये कुछ चीज़ें मैंने चेंज की हैं because of some changes and इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है। तो ये पूरा वीडियो देखिएगा। इस वीडियो में हमने क्वेश्चंस बनाए हैं। uh, जो लोग डिमांड कर रहे हैं स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चंस की, तो वो क्वेश्चंस आपको uh, आज क्या सेकंड है, फोर्थ ऑफ अक्टूबर को वो वीडियो भी अपलोड हो जाएगा। uh, करीब हंड्रेड क्वेश्चन उसमें होंगे जो कि स्टेटमेंट टाइप होंगे, ताकि आप समझ पाओ कि कौन से वो top 25 important statement type questions थे जो पिछले महीने हमने देखे थे। ठीक है, तो इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। बाकी ये वीडियो पूरा देखिएगा, एंड तक देखिएगा, और तीन घंटे का वीडियो है करीब, और एंजॉय कीजिएगा। ठीक है, thank you so much everyone and watch the video and comment कीजिएगा आपको कैसा लगा। साथ ही साथ अब लगातार दिनों में आपको अलग अलग वीडियोस जो हैं वो आते रहेंगे। Thank you so much everyone and take care. Hello and welcome guys, very very warm welcome everyone. चलिए आप सबका स्वागत है हमारे आज के सेट वन में of the current affairs for the last six months, जहां पर आज हम बात करेंगे अगस्त के पहले हफ्ते की, और ऐसे करके आपको आठ सितंबर तक सारे सेट्स हम कवर कर देंगे, जिसमें अगस्त से लेकर पिछले छः महीने हैं उनको हम वन बाय वन कवर करेंगे। आज एक प्रैक्टिस सेशन है, आज एक वार्म अप सेशन है। आज आप ये जान जाओगे कि क्वेश्चंस किस टाइप के बनेंगे आरआरबी पीओ क्लर्क में, और साथ ही साथ क्वेश्चंस का लेवल क्या रहेगा, ना सिर्फ पेपर में बल्कि यहाँ पर, तो उनको वन बाय वन आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और आते हैं क्वेश्चन नंबर वन पे। Which of the following refineries has become India's largest single location refinery? ये स्टैटिक gk का सवाल भी बन सकता है और और स्टैटिक अवेयरनेस सवाल बन सकता है। इसका आंसर है आपका मंगलुरु या मैंगलोर की रिफाइनरी जो है वो इंडिया की पहली लार्जेस्ट सिंगल लोकेशन रिफाइनरी आपकी बन गई है। आ, बाकी जामनगर रिफाइनरी गुजरात में है, नुमालीगढ़ असम में है, इस पे सवाल कई बार एग्जामिनेशन में बना है। बरौनी बिहार में है, और डिगबोई इंडिया की सबसे पुरानी रिफाइनरीज में से एक, ये भी आपकी दोस्तों असम के अंदर पाई जाती है। तो इन रिफाइनरीज के नाम एक बार ज़रा आप लोग पढ़ लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और इन पे क्वेश्चंस भी आपके एग्जामिनेशन में बन सकते हैं। ठीक है जी, यहाँ तक सबको क्लियर हो गया।
Everyone, is it understood by everyone? Okay, हाँ, गोलाघाट के पास रिफाइनरी है आपकी, that is the Numaligarh refinery. According to the ministry of forest and climate change, अगर हम इस मंत्रालय की बात करें तो आ, कितना estimated population tiger reserve tigers का इंडिया में अब हो चुका है। आ, ये नंबर पढ़ लीजिएगा, ये नंबर है आपका 3925 का, इतने टाइगर्स आपके हो चुके हैं। आ, दोस्तों एक सवाल मेरा आपसे, और ये सवाल प्लीज़ बताइएगा मेरे कमेंट सेक्शन में, अभी भारत को मिला है उसका 54 टाइगर रिजर्व, उस रिजर्व का नाम क्या है और वो रिज़र्व कौन से स्टेट में उसे ये सर्टिफिकेशन जो है वो दोस्तों आपका दिया गया है। इसका जवाब मेरे को कमेंट सेक्शन में आपको देना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक अग्रीमेंट किया है 200 मिलियन डॉलर्स का इनमें से किस संगठन के साथ, और मिलकर वो राजस्थान में अर्बन सर्विसेज को प्रमोट करेंगे, उनको एक्सपैंड करेंगे। तो एग्रीमेंट किया है एडीबी के साथ, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने कोलैबोरेट किया और राजस्थान में वो 200 मिलियन डॉलर्स लगाएंगे for expansion of the urban services. इस वजह से एडीबी अभी फ़िलहाल आपका दोस्तों जो है वो न्यूज़ में बना हुआ है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम एडीबी की बात करें तो एडीबी और नीति आयोग इन्होंने मिलकर एक क्लाइमेट चेंज हब स्टार्ट किया है और ये अपने तरीके का पहला एक क्लाइमेट चेंज हब है जिसे इन्होंने अभी हाल ही में स्टार्ट किया है। इसके अलावा डब्ल्यू एच ओ ने भी गुजरात में दोस्तों स्टार्ट किया है एक global centre for traditional medicine, उसके लिए उसने स्टार्ट किया है, तो उस वजह से डब्ल्यू एच ओ भी आपका फ़िलहाल न्यूज़ में बना है, ठीक है जी। क्लियर सबको, क्या बात है, आगे बढ़ते हैं। Uh, which of the following central public sector enterprises has become the first member to join Japan's Asia Transition Finance Study Group? तो उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है पावर ग्रिड। पावर ग्रिड वो भारत की पहली संगठन है जो बनी है member of Japan's Asian Transition Finance Study Group, और उसके तहत वो काम करेगी। और फाइनेंस और बेसिकली जो फाइनेंशियल सिक्योरिटी है, फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट्स हैं, उसमें इसका रोल रहेगा। तो उसका आंसर है ऑप्शन नंबर 4। इसरो ने अभी हाल ही में लॉन्च किया है, सक्सेसफुल लॉन्च किया है the P S L V fifty six D S A R mission, जिसमें 7 सिंगापुरियन सैटेलाइट्स को लॉन्च किया गया है। ये जो आपका फिफ्टी एट फ्लाइट है पी एस एल वी का, सेवनटीन्थ फ्लाइट है in core alone configuration. D S S A R का वेट है थर्टी टू के जीज, और ये इनमें से किस तरह की सैटेलाइट है? Earth observation, radar imaging, communication, navigation या फिर एक्सपेरिमेंटल। वेल इसका आंसर है option number 2, that is ये एक रडार इमेजिंग सैटेलाइट है और इसी तरीके से ये आपका दोस्तों जो है वो वर्क करती है। तो इसका आंसर रहेगा option number 2, that is radar imaging satellite है, ठीक है जी। नेविगेशन की बात करेंगे तो हम नाविक की बात कर सकते हैं, ठीक है, वहाँ पर तो अलग अलग टाइप्स होते हैं, लेकिन ये एक रडार इमेजिंग सैटेलाइट है जिस जिसको सिंगापुर के लिए आई एस आर ओ ने लॉन्च किया है। न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड जो भारत का इसरो का एक कमर्शियल आर्म है, उसने इसको इसको लॉन्च करने में सहयोग दिया है।
विक्टर एक्सेलसन ने अभी हाल ही में जापान ओपन का मेन सिंगल्स का टाइटल जीता है। इनमें से किस कंट्री से ये बिलोंग करते हैं? South Korea, China, Denmark, Malaysia या फिर नॉर्वे? पहले इसका आंसर है option number three, that is Denmark से दोस्तों जो है ये आपके बिलोंग करते हैं, तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर थ्री। बाकी ऑप्शंस की बात करें तो नॉर्वे की बात भी करूंगा, बिकॉज नॉर्वे के मैग्नस कार्लसन हैं और उन्होंने रिटेन किया है हिज वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप और उस वजह से वो न्यूज़ में है। इसके अलावा दोस्तों मलेशिया का अभी हाल ही में फिफ्टी, हाल ही में उसका इंडिपेंडेंस डे जो है उसे मनाया गया। थर्टी फर्स्ट अगस्त को इंडिपेंडेंस डे होता है और 1957 में वो आज़ाद हुआ था उस दिन, इस वजह से वो न्यूज़ में है। बाकी चाइना ने एक मैप जारी किया है, उसने अपना एक ट्रेडिशनल मैप जारी किया जो कि कंट्रोवर्शियल भी है और उसमें कई अनर्गल स्टेटमेंट्स है रिगार्डिंग कौन सी टेरिटरी चाइना के हिस्से में आपकी आती है। World day against drug trafficking in persons इनमें से किस दिन ऑब्जर्व होता है? तो ये दिन आपका दोस्तों जो है वो जुलाई 29 को होता है। इसका थीम है reach every victim of trafficking, leave no one behind, ये इसका थीम रखा गया है। बाकी दोस्तों अगस्त 23 का डे पढ़ लीजिएगा, इस डे के अराउंड सवाल आपसे बन सकता है। अगस्त 23 को हम नेशनल स्पेस डे के तौर पे मनाते हैं और ये अगस्त 23 को दोस्तों जो है वो आपका ऑब्जर्व होता है। सिमिलरली मई 12 को इंटरनेशनल नर्सेज डे होता है, नर्सेज डे को हम इस दिन कहते हैं। और जून थर्टीएथ को हम वर्ल्ड एस्टेरॉयड डे के तौर पे मनाते हैं। बाकी अगर हम बात करें मार्च ट्वेंटी फोर्थ का, तो इस दिन कंज्यूमर डे के तौर पे मनाया जाता है। अभी हाल ही में कंज्यूमर केयर डे की बात हो रही है और मोस्ट प्रॉब्ली ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त को डेट डिसाइड होगी, लेकिन डेट डिसाइड होगी कि उस दिन मनाया जाएगा, लेकिन कंज्यूमर डे जो है वो आपका 24 मार्च को दोस्तों जो है वो मनाया जाता है। सेमीकॉन इंडिया कॉन्फ्रेंस इनमें से किस शहर में हुई from 28 to 30 July with the theme catalysing India semiconductor ecosystem. तो इवेंट आपका जो है वो दोस्तों ऑप्शन नंबर 4 गांधीनगर में इस इवेंट को जो है वो आपका ऑर्गेनाइज किया गया, तो इसका आंसर है option number 4। Leu is the currency of which country with which India has signed an agreement in cooperation in agriculture? देखो सवाल घुमा दिया, सवाल एक आ सकता है कि भारत ने किस देश के साथ अग्रीमेंट किया है इन एग्रीकल्चर, लेकिन एग्रीकल्चर के का अग्रीमेंट इंडिया ने कई देश के साथ किया है, तो यहाँ पर सवाल उल्टा हो सकता है कि लेउ उस देश की करेंसी है और उसी देश ने इंडिया के साथ एग्रीकल्चर में कोऑपरेशन किया है, तो उसका आंसर है आपका मोल्दोवा। अगर हम ऑप्शंस की बात करें तो मोजाम्बिक का कैपिटल मपूतो है, करेंसी मेटिकल है। बेल्जियम का कैपिटल आपका ब्रसेल्स है, करेंसी यूरो है। यूक्रेन कैपिटल कीव है, करेंसी विर्निया है। मोल्डोवा कैपिटल आपका लेउ है, करेंसी चिसिनाउ है। गबॉन का कैपिटल आपका लिबरविल और करेंसी आपकी सी एफ ए फ्रैंक है। गबॉन में चुनाव हुए थे और उस चुनाव में वहाँ की जो मिलिट्री है उस चुनाव को नहीं माना है।
और वहाँ पर तख्ता पलट जो है गबॉन में आपका दोस्तों कर दिया है। तो इस वजह से गबॉन भी आपका दोस्तों अभी फ़िलहाल न्यूज़ में बना है। As per the RBI report, sectoral deployment of bank credit June 2023, non-food bank credit has grown to what percent in 2023 as compared to 15% in June 2022? 14.1, 16.3, 14.3, 11.1 या फिर आपका 9.11%। Well the answer it's option number 2, 16.3% जो है इतने परसेंट से जो हमारा बैंक क्रेडिट है वो ग्रो किया है अगर कंपेयर करें इसको विद सिक्स फिफ्टीन परसेंट इन जून 2022। डेटा एग्जाम में आते हैं, अगर आपका आरआरबी पीओ का पेपर है तो उसमें डेटा ज़्यादा आएगा, क्लर्क में डेटा कंपैरेटिवली पीओ के कंपैरिजन में डेटा आपके काफ़ी कम आ जाएंगे। Eminent Congress leader Vakkom Purushothaman has passed away. He was the former governor of which of the following state? इनका भी देहांत हुआ है। मिजोरम के गवर्नर थे, त्रिपुरा के, अंडमान निकोबार के, ऑल ऑफ द अबव या इनमें से कोई नहीं। तो उसका आंसर रहेगा option number 4, all of the above. Mizoram के भी थे, त्रिपुरा के भी थे, अंडमान निकोबार के भी थे, सबके ये दोस्तों आपके गवर्नर थे। तो इनका नाम है वक्कोम पुरुषोत्तमन। नेक्स्ट पे आते हैं। कारगिल एक यात्री की जुबानी को ऑथर किया है इनमें से किसने, जो ट्रिब्यूट पे करता है to the martyrs of the Kargil war? Amrit Mathur, Vipul Rikhi, Neerja Chaudhary, Chetna Maru या फिर ऋषिराज। वेल, इसका आंसर है आपका ऋषिराज, बिल्कुल सही जवाब आपका रहेगा। आ, दोस्तों आ, एक बुक आई है और ये प्लीज़ वर्ड पढ़ लीजिएगा नीरजा चौधरी का, बिकॉज इनकी बुक है हाउ द प्राइम मिनिस्टर डिसाइड्स। ये बहुत ही प्रचलित बुक है और इस पे सवाल मेरे हिसाब से एग्जामिनेशन आना चाहिए। नीरजा चौधरी उसका आंसर रहेगा। बाकी इन तीनों के बारे में भी आपको पढ़ना पड़ेगा बिकॉज इनकी बुक्स भी अभी हाल ही में लॉन्च हुई हैं चीज़ों। लेकिन इन सब में सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई है तो नीरजा चौधरी, उनकी बुक है हाउ द पीएम डिसाइड्स, उस पर उसकी बुक अभी हाल ही में लॉन्च की गई है। इनमें से किस, इनमें से 31 जुलाई से लेकर 5 अगस्त तक हम क्या ऑब्जर्व करते हैं? Aviation security culture week, world breast feeding week, international week of the science and peace, national nutrition week या इनमें से कोई नहीं। तो ये जो डे है आपका that is option number 1, aviation security culture week, इसको दोस्तों हम ऑब्जर्व करते हैं और ये हर साल ऑब्जर्व होता है आपका 31 जुलाई से 5 अगस्त के बीच, इसी इस वजह से न्यूज़ में है। बाकी वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग वीक जो होता है ये आपका ए सात अगस्त में होता है, ये आपका नवंबर में होता है, तो इसको हम अभी यहाँ पर काउंट नहीं करेंगे। लेकिन हाँ, ये हफ्ता अब आपका स्टार्ट हो चुका है, 1 से लेकर 7 सितंबर तक आपका न्यूट्रिशन वीक जो है वो शुरू हो चुका है, तो इस पर भी सवाल आपके एग्जामिनेशन में आ सकते हैं। अब आइए ज़रा एक बार देख लेते हैं इंपॉर्टेंट डेज को अगस्त के पहले हफ्ते में और जून जुलाई के आखिरी हफ्ते में। वर्ल्ड लंग कैंसर डे होता है 1 अगस्त को, इसी दिन आपका वर्ल्ड फिनटेक डे भी होता है, मुस्लिम वुमेन राइट्स डे भी होता है, वर्ल्ड वाइड वेब डे भी होता है और उसके एक दिन बाद अर्थ ओवरशूट डे 2 अगस्त को दोस्तों जो है वो मनाया जाता है। तो इन डेज को भी एक बार आप ज़रूर देख लीजिएगा।
यूएनपीएफ जो कि पॉपुलेशन फंड है आपका, in collaboration with dash has launched Just Ask chatbot for adolescents and young adults on sexual and reproductive health and rights. किसके साथ ये कोलैबोरेशन करके S H P F that is sexual sorry S R S R H R that is sexual and reproductive health rights, उसकी बात की है। उसका आंसर है option two that is Madhya Pradesh. Madhya Pradesh answer रहेगा। अ, दोस्तों मध्य प्रदेश अभी न्यूज़ में आपको पता होगा लाडली बहना योजना आई है और इस योजना की वजह से न्यूज़ में है। इस योजना में दोस्तों कहा गया है कि अब जो, अब जो उनका सपोर्ट है वो वन टू फाइव ज़ीरो रुपीज़ का होगा, पहले हज़ार रुपये का था, और ये सपोर्ट पर मंथ विमेन को दिया जाएगा। आगे चलकर इसे तीन हज़ार रुपये करने की प्लानिंग भी दोस्तों जो है वो आपकी रखी गई है। आ, जी, उस वजह से ये आपका न्यूज़ में। इसके अलावा असम में एक नया डिस्ट्रिक्ट बना है, उसका जवाब आपको देना है। वो नया डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, उस वजह से असम भी आपका दोस्तों न्यूज़ में। बाकी यूपी की बात करें तो यूपी की पारुल चौधरी हैं, इन्होंने तोड़ा है तीन हज़ार मीटर का स्टीपल चेज में, अ, नेशनल रिकॉर्ड, और बुदापेस्ट में जो वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप थी उन्हों, उसमें इन्होंने रिकॉर्ड जो है वो तोड़ा है। बाकी उत्तराखंड में यूनिवर्सल सिविल कोड जो है वो लागू हो सकता है, उसकी वजह से उत्तराखंड आपका फिलहाल न्यूज़ में बना है। National mission for clean Ganga ने सात प्रोजेक्ट्स अप्रूव किए हैं जिसका वर्थ है सिक्स नाइन्टी टू करोड़ का, और ये किया गया है for construction of sewage treatment plants in which year NMCG was established, 2008, 2011, 2016, 2004 या फिर 1978। किस समय या किस समय आपका ये जो मिशन है एनएमसीजी का इसको लॉन्च किया गया था? इसका आंसर है आपका 2011 में। तो स्टैटिक gk तो पूछ लिया मैंने आपसे, लेकिन खबर में क्यों है, खबर मैंने आपको बता दी। कई बार ऐसा होता है कि, अ, पूरी जानकारी क्वेश्चन में दे दी जाती है और आपको सिर्फ उसका स्टैटिक पार्ट बताना होता है या कुछ अलग बताना होता है। ये एक, अ, दर्द मैं जानता हूँ स्टूडेंट्स का, इसीलिए जब कोई current affairs पढ़िए, खैर आप तो अगर इस चैनल को देख रहे हैं तो मैं आपको लगातार पढ़ाता रहूँगा, लेकिन अगर आप खुद से पढ़ते हैं तो जब current affairs पढ़ें तो पूरा पढ़ें, बिकॉज कई बार जो आपने पढ़ा है वो क्वेश्चन में आ जाता है और आंसर आपका कुछ और, आ, आपसे सवाल उसके अंदर कुछ और पूछ लेते हैं, उसका स्टैटिक पार्ट या कोई अलग सा relevant part. Seven products from Rajasthan, Goa and Uttar Pradesh have been given GI tags. GI tags is issued for a time period of how many years? 5 years, 7 years, 8 years, 10 years या फिर 11 years. तो जो टाइम पीरियड है दोस्तों वो रहेगा आपका फोर, दस साल का, दस साल का होता है, फिर रिन्यू कराना पड़ता है। अगर हम जीआई टैग्स की बात करें तो राजस्थान में जीआई टैग है आपका उदयपुर कोफ्तागिरी मेटल क्राफ्ट पहला है, दूसरा बीकानेरी काशी, का, कश, काशीदारी क्राफ्ट, जोधपुर बंधेज क्राफ्ट। गोवा में बात करें तो एक तो मंकूर मैंगो है, बेबिंका केक है। यूपी में, में सेकंड हाईएस्ट जीआई टैक्स है 53, जहां पर जलेसार मेटल क्राफ्ट है। तमिलनाडु में 58 है, अ, जदेरी, अ, नमकट, अ, चेडुबुट्टा सारी और माटी बनाना आपके, अ, तमिलनाडु के अंदर पाए जाते हैं।
इंडिया ने अनवेल किया है visa category of for foreign national seeking medical treatments. ये वीज़ा आपका लॉन्च मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने किया है। ये कौन सी कैटेगरी है, इसकी इस पर्टिकुलर वीज़ा का नाम क्या है जो कि मेडिकल टूरिज्म में हेल्प करेगा। इनफैक्ट जो ओवरसीज़ लोग रहते हैं या जो फॉरेनर्स हैं वो इंडिया आके इंडिया आके वो अपना ट्रीटमेंट करा सकते हैं। तो उस केस की हम बात करें तो उसके मद्देनज़र इनमें से क्या क्या नाम है उस पर्टिकुलर वीज़ा का, तो उसका दोस्तों जो नाम है आपका, that particular name guys is Ayush. तो आयुष वीज़ा जो है उसको लॉन्च करने का प्लानिंग सरकार ने दोस्तों जो है वो यहाँ पर किया है। तो उसका आंसर रहेगा आपका Ayush. What does S stand for in ISL? Recently, ISLRTC and NIOS uh, ने एक साइन किया MOU to promote ISL. अगर आप समझ गए होंगे तो इसका मतलब होता है साइन, uh, ठीक है। तो ISL जो है आपका साइन लैंग्वेजेस का एक संगठन है, उसने NIOS के साथ जो कि अपना इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन लर्निंग है उसके साथ कोलैबोरेट किया है, उसके साथ मिलकर उन्होंने साइन लैंग्वेज को प्रमोट करने के लिए कोलैबोरेशन जो है वो अभी हाल ही में किया है। Which of the following organization has handed over the first radio frequency seeker of Akash to DRDO? ये किसने दोस्तों यहाँ पर किया है, इसका जवाब दीजिएगा मेरे को फटाफट से, इसका आंसर दीजिएगा। GSLI, भेल, बेल, BDL या फिर आपका PFC। तो इसका आंसर जो रहेगा आपके सामने that is option number four, that is Bharat Dynamics Limited. इसने दोस्तों जो है वो एक कोलैबोरेशन किया है और इसने जो है वो आपका जो है वो टाई अप यहाँ पर किया। तो BDL इसका आंसर रहेगा। BDL के साथ ये कोलैबोरेशन हुआ और उसने ही DRDO को आकाश और रेडियो फ्रिक्वेंसी सीकर है उसको हैंड ओवर किया है। नामदेव धंदो मनोहर का संबंध इनमें से किस साथ किससे था? इनका देहांत अभी हाल ही में हुआ है दोस्तों, तो इसका ज़रा आंसर दे दीजिएगा मेरे को। साइंस, पोएट्री, पॉलिटिक्स, म्यूजिक या फिर फिल्म्स, किसके साथ कोलैबोरेशन आपका दोस्तों जो है वो हुआ है, इसका जवाब दीजिएगा। आ, इसका आंसर रहेगा आपका option number two, that is poetry. Poetry is absolutely the correct answer, उससे संबंध था। इनफैक्ट ये ये आपके गीतकार भी थे, ये आपके लिरिसिस्ट भी थे और उनके साथ कोलैबोरेशन जो है वो दोस्तों आपका यहाँ पर रखा गया है, ठीक है। तो इसका आंसर है option number two, that is poetry. Clear है सबको? चलिए आगे बढ़ते हैं। इनमें से वो कौन सा सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है जो भारत का तेरहवां महारत्न कंपनी बना है? बात समझिएगा। अच्छा, ये खबर इसलिए इंपॉर्टेंट है बिकॉज महारत्न कंपनी बनी है और नवरत्न कंपनी भी यहाँ पर दोस्तों जो है वो बनाई, दोनों ही कंपनी यहाँ पर बनी है। तो महारत्न कंपनी की बात करें तो वो ऑयल इंडिया लिमिटेड है जो महारत्न कंपनी बनी है, और ओ एन जी सी विदेश लिमिटेड ये कंपनी जो है ये नवरत्न कंपनी के तौर पे अभी आपकी बनी है। तो दो चीज़ें की वजह से ये आपका न्यूज़ में था।
उन्मेषा इंटरनेशनल लिटरेचर फेस्टिवल और Utkarsh national festival folk tribal performing arts का इनमें से किस सिटी में दोस्तों जो है वो आपको ऑर्गेनाइज किया गया है? जौनपुर, भोपाल, रांची, गंजम या फिर आपका भुवनेश्वर। तो इसका जवाब इनमें से क्या होगा? इसका आंसर दोस्तों है आपका option number two, that is Bhopal. आ, कई बार इवेंट्स पे सवाल बनता है कि इवेंट कहाँ कहाँ पर हुए थे, तो उसके मद्देनज़र आंसर यहाँ पर रहेगा option number two, that is Bhopal. Bhopal is absolutely the correct answer. उम्मीद कर रहे हैं कि आपको समझ में आ रहा है कि सवालों का लेवल कैसा रहता है और सवाल किस टाइप के बनेंगे, तो उसके मद्देनज़र मैं आपको यहाँ पर ये चीज़ें बता रहा हूँ, इसीलिए आपको इन चीज़ों को ज़रा ध्यान से देखना पड़ेगा और याद रखना पड़ेगा। ठीक है, इसका आंसर है option number two, that is Bhopal. इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने टॉप किया है the list of Fortune Global 500 companies as measured by total revenue in fiscal year 2023? Well, इसका आंसर एक ही है, वॉलमार्ट है। वॉलमार्ट आपका नंबर वन पे है, नंबर टू पे सऊदी अरामको है और स्टेट ग्रिड आपका ये नंबर थ्री पे है जो चाइना की कंपनी है। बाकी रिलायंस टॉप हंड्रेड में है और इंडिया की लीडिंग कंपनी है, वो आपका इसमें टॉप हंड्रेड रैंकिंग में आपकी दोस्तों आ चुकी है। According to the S and P Global Indian Economy ratings, Indian economy आपका कितना ग्रो करेगी between financial year twenty four, between financial year twenty four and financial year thirty one? ये मैं इन सम साल की बात कर रहा हूँ, मैं फाइनेंशियल ट्वेंटी फोर की बात नहीं कर रहा हूँ, तो उसको लेकर आप क्लियर हो जाइए, ठीक है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं इसके बीच, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, 6.7% से ग्रो करेगी इस समय के दौरान। अभी हाल ही में डेटा आया है कि अकॉर्डिंग टू एनएसओ इंडिया का जो जीडीपी फोरकास्टिंग है वो आपका 7.8% पे है for the first first quarter of this financial year. तो और ये रेटिंग भी आपको यहाँ पर याद करनी पड़ेगी, 7.8% है। लेकिन अगर हम एक एक रीजन, एक पर्टिकुलर टाइमलाइन की बात करें फाइनेंशियल 24 फाइनेंशियल 31 तक, तो उसमें 6.7% तक हम ग्रो करेंगे। एमिनेंट स्पोर्ट्स पर्सनालिटी गियानलुइगी बुफोन, उन्होंने रिटायरमेंट लिया है, वो इनमें से किस स्पोर्ट्स से थे? तो बहुत ही आसान सवाल है, इसका आंसर है option number two, that is football. Football से उनका दोस्तों जो है वो आपका संबंध था। जर्मन फुटबॉलर थे, बायर्न म्यूनिक करके एक बहुत ही मशहूर जर्मन क्लब है, उसके ये फुटबॉलर की गोलकीपर थे और इनका इन्होंने अभी हाल ही में दोस्तों जो है वो रिटायरमेंट लिया है। इसके अलावा बैडमिंटन न्यूज़ में है बिकॉज एच एस प्रणॉय जो है, एच एस प्रणॉय जो है, एच एस प्रणॉय ने दिलाया है हमें दोस्तों ब्रॉन्ज मेडल, और उस वजह से एच एस प्रणॉय जो हैं वो आपके दोस्तों न्यूज़ में बने हुए हैं, ठीक है। एक तो दूसरी बात करें तो हॉकी में इंडिया ने एशियन चैंपियंस ट्रॉफी जीती है मलेशिया को हराकर। बहुत ही क्लोज मैच हो गया था, लेकिन भारत ने कमबैक किया और कमबैक के बाद उसने मैच जीता हॉकी में, तो उस वजह से हॉकी भी आपका न्यूज़ में है।
अमृत वृक्ष आंदोलन वेब पोर्टल जो कि ट्रैक करता है प्लांटेशंस को ऑफ एक करोड़ ट्री सैपलिंग्स, इनमें से किस स्टेट में लॉन्च हुआ है? तो ये सवाल बनेगा कि ये वेब पोर्टल जो कि ट्रीज के लिए है वो होगा। अगर आप नाम पढ़े होंगे तो अमृत वृक्ष लिखा है, तो वृक्ष हम बंगाली में भी बोल सकते हैं, तो उसका आंसर ऑप्शन फाइव असम रहेगा। असम में ये जो पोर्टल है उसको अभी हाल ही में लॉन्च किया गया, तो उसका आंसर है option number five that is Assam. ठीक है, इसके अलावा तमिलनाडु न्यूज़ में है बिकॉज तमिलनाडु ने आईजीएसटी को लेकर एक बनाया है पैनल, और उस पैनल को आपका लीड करेंगे अरविंद सुब्रमण्यन, जो भारत के फॉर्मर चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र रह चुके हैं, वो उनको लीड करेंगे और उस वजह से दोस्तों जो है वो न्यूज़ में है। इसके अलावा कर्नाटका आपका न्यूज़ में है बिकॉज गृह लक्ष्मी स्कीम जो है उसको लॉन्च किया गया है, जहां पर दो हज़ार रुपये पर मंथ का सपोर्ट जो है उसे प्रोवाइड किया जाएगा टू द वुमेन बेनिफिशरीज। करीब 1.1 करोड़ वुमेन बेनिफिशरीज हैं जिनको इसका सपोर्ट जो है वो दोस्तों आपका दिया जाएगा। ठीक है, अच्छा इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें तो उत्तराखंड आपका न्यूज़ में है, आ, मैंने ऑलरेडी उसको बता दिया। हाँ, आ, ये जो पांच पोल प्रॉमिसेस में से एक प्रॉमिस था जो कि इन्होंने अभी यहाँ पर पूरा किया है। शुभा यात्रा एक फाइनेंशियल सपोर्ट है for first time overseas immigrants has been launched by which of the following state. इनमें से किस राज्य में शुभा यात्रा करके एक प्रक्रिया को शुरू किया गया है जहां पर जो फर्स्ट टाइम ओवरसीज इमिग्रेंट्स हैं उनकी सहायता के लिए इसको लॉन्च किया जाएगा? वेल, इसका आंसर है ऑप्शन वन केरला। केरला से काफ़ी ज़्यादा लोग जो हैं वो आपके गल्फ कंट्रीज जाते हैं, तो वहाँ पर बट ऑब्वियस है ऐसी सुविधा को वहाँ पर स्टार्ट किया गया है। इसके अलावा दोस्तों आंध्र प्रदेश अभी न्यूज़ में है बिकॉज 29 अगस्त को ऑफिशियली मोदी जी ने ऐलान किया है कि इस दिन हम तेलुगु लैंग्वेज डे के तौर पे जो है वो हम मनाएंगे, और इसीलिए ये जो डे है वो अपने आप आपका इम्पोर्टेंट हो जाता है, इसीलिए इस डे को हम तेलुगु लैंग्वेज डे के तौर पे दोस्तों जो है वो मनाते हैं। आईयूसीएन जो कि एक यूनियन है फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर और wild life trust of India WTI, उन्होंने एमओयू किया है to set up India's India's first species survival centre. ये सेंटर, ये, ये जो सेंटर है दुनिया में कौन से नंबर का होगा, कितने कितने सेंटर ऑलरेडी ऐसे बन चुके हैं? तो दोस्तों दुनिया में ये टेंथ सेंटर होगा जो कि आपका एक स्पीशीज जो सेंटर फॉर स्पीशीज सर्वाइवल है जिसे सीएसएस कहते हैं उसी तरह बनेगा। एशिया में ये थर्ड होगा, लेकिन इंडिया में दुनि, लेकिन दुनिया का ये टेंथ ऐसा एक सेंटर जो है वो आपका बनकर सामने आएगा। Which of the following projects has completed its 50th anniversary this year and has recently merged with Project Elephant? देखो प्रोजेक्ट एलिफेंट के 30 साल पूरे हो गए थे और उस प्रोजेक्ट के 50 साल पूरे हो गए थे, और प्रोजेक्ट का नाम आपका जो है that is option number three, that is Project Tiger. इसके दोस्तों आपके 50 साल पूरे हो गए हैं। इसी उपलक्ष्य पे 54 टाइगर रिजर्व भी आपका बनकर सामने आया है।
इनमें से कौन सी कंट्री बनी है the eighteenth country to recognise by W H O to have eliminated trachoma as a public health problem? कौन सा वो अट्ठारहवां देश है जिसने ट्रकोमा की प्रॉब्लम को, को अब, अ, रिकन-, को अब एलिमिनेट कर दिया है? उस देश का नाम है दोस्तों आपका option number 4, that is Iraq. Iraq is absolutely the correct answer. So with this guys will come to an end. जैसे मैंने पहले कहा ये सेट 1 है। ये सेट 1, अ, क-, करने का मेरा मकसद यही था आपको बताने का कि लेवल कैसा रहेगा हमारे सेशंस का। बाकी, अ, कल से सेशन जो मिलेंगे उसमें करीब आपको मिनिमम से मिनिमम 50 क्वेश्चंस मिलेंगे और ऐसा करते करते हम 8 तारीख के, इनफैक्ट फिफ्थ सितंबर से हम, अ, फिफ्थ या सिक्स सितंबर से हम, अ, मैराथन सेशन ले आएंगे आपके रिकॉर्डेड। लेकिन तब तक आप इन क्वेश्चंस को देखिए। बाकी अगस्त, जुलाई, जून अगर हम बात करें, अ, मई, जून, जुलाई, अगस्त, ये 4 महीने तो हम कवर करेंगे और बाकी 2 महीने का आपको एक साथ एक डिस्कशन दे देंगे। लेकिन मैं रिपीट फिर से करूंगा आपके लिए कि इन सेशंस को मिस मत करिए। सेशंस कभी रहेंगे 1 घंटे के, कभी आधे घंटे के, लेकिन 6 महीने का पूरा कवर हम आपको, मेरी पूरी कोशिश है कि by the sixth and seventh of September सारा कवर कर लें। तो डेली बेसिस पर रिवाइज करते रहिए क्वेश्चंस को। अगर आप तैयारी कर रहे हैं और आपने इससे पहले current affairs नहीं पढ़ा तो कम से कम इनको पढ़ के जाइए ताकि आप ठीक-ठाक नंबर एग्जाम में ले आएँ। Uh, treated as a practice session, as a, as a revision session, इसको देखना मत भूलिएगा। Thank you so much everyone and take care, bye bye guys, thank you so much. नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे आज के सेकेंड सेट में of the last 6 month current affairs MCQ। ये एमसीक्यू वैसे तो आरआरबी, पीओ और क्लर्क मेंस के लिए, लेकिन अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ प्रीलिम्स लेवल तक के सवाल आप, आप इस सीरीज़ में देख सकते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं 10 सितंबर को पेपर है, तो मेरी पूरी कोशिश है, इनफैक्ट मैं कंफर्म करता हूं कि 8 सितंबर तक पिछले 6 महीने का 500 से ज़्यादा क्वेश्चंस मैं कवर कर दूंगा। एवरी डे कोशिश रहेगी क्वेश्चंस को इंक्रीज़ करने की। कल करीब 30 क्वेश्चंस थे, आज करीब 55 क्वेश्चंस हैं और कल मुझे उम्मीद है कल हम 60-65 क्वेश्चंस करेंगे। तो बाय एट ऑफ सितंबर आपको 500 क्वेश्चंस पूरी तरीके से मिल जाएंगे हर एक क्वेश्चन को डिस्कस करते हुए। तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन का, डिस्कशन का आगाज़ करते हैं और आते हैं आज के हमारे पहले क्वेश्चन पर। India is handed over, has handed over 450 million dollars to Sri Lanka for its SLUDI project. What does SLUD, what does D stand for in SLUDI? SL तो श्रीलंका है और D जो है that is option number 2 digital, जो वहाँ पर अर्बन डिजिटल इनिशिएटिव्स हैं, जैसे कि इंडिया में आप यूपीआई देखते हैं, डबल बी पी एस देखते हैं, ये सब चीज़ें देखते हैं ना, तो वैसे ही श्रीलंका में भी वो कुछ ऐसा ही करना चाहते हैं। इसके लिए इंडियन गवर्नमेंट ने 450 मिलियन डॉलर्स जो है वो श्रीलंका को इस प्रोजेक्ट के अंडर प्रोवाइड किए हैं, जो कि एक कोलैबोरेशन है between India and Sri Lanka.
क्या नाम है उस पोर्टल का जिसे Ministry of Family Health and Children's Welfare ने लॉन्च किया है, जिससे कि जो ह्यूमन रिमेन्स हैं, अगर किसी की डेथ हो जाती है और उसके जो अवशेष होते हैं, उसके जो पार्थिव शरीर होता है, कहीं से उसको अगर ट्रांसपोर्ट कराना है तो उसमें डिले किसी एंगल से ना हो, उसके लिए इसको शुरू किया गया है। इसका आंसर है option number two, that is the e care portal. Examination में आपसे सवाल पूछ सकता है, आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, ई केयर पोर्टल का फुल फॉर्म क्या है। इसका फुल फॉर्म है e caring for after life remains, ये इसका फुल फॉर्म है। सिमिलरली दोस्तों ई वीज़ा की जगह आप याद कर लेना Ayush visa, because Ayush visa को लॉन्च किया गया है ताकि इंडिया में मेडिकल टूरिज्म को इंक्रीज़ करें और विदेशी लोग इंडिया आके मेडिकल टूरिज्म का पार्ट हो सकें। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपका जो पीएम ई बस सेवा है ये भी आपका न्यूज़ में है, और ये आपका न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि टेन थाउजेंड ई बसेस को हम आने वाले कुछ दिनों में लॉन्च करने वाले हैं ताकि जो बसेस ट्रांसपोर्ट है उसमें एंड वो एनवायरनमेंट फ्रेंडली हो जाएं और उससे उससे जो हमारा पर्यावरण है उस पर असर कम से कम पड़े। Recently PM Modi has laid the foundation stone for redevelopment of how many stations, कितने स्टेशन के रीडेवलपमेंट करने का, उनका उनका पुनरुद्धार करने के लिए अमृत भारत स्टेशन की स्कीम को लॉन्च किया गया है। तो इसके अंदर पाँच सौ आठ स्टेशन हैं, ट्वेंटी फोर थाउजेंड करोड़ से ऊपर का खर्चा किया जाएगा और इन स्टेशंस को दोस्तों जो है वो डेवलप किया जाएगा। वैसे इनका जो टोटल नंबर है वो हज़ार थाउजेंड से ज़्यादा है। हाउएवर अभी फ़िलहाल पाँच सौ आठ स्टेशंस के लिए इनको जो है वो लॉन्च किया गया है। इस स्कीम को जो बड़े बड़े स्टेशंस की रीडेवलपमेंट स्कीम है उससे कंफ्यूज मत करना। तीन बड़े स्टेशंस हैं जैसे मैंने आपको बताया था कुछ अलग अलग जगहों पर। एक है आपका C S T terminus, Chhatrapati Shivaji terminus, एक है आपका वाराणसी का स्टेशन और एक है आपका अहमदाबाद का स्टेशन। ठीक है, ये तीन स्टेशन जो हैं इनको तो अलग तरीके से डेवलप किया जाएगा और इन तीनों के लिए, सॉरी नौ अहमदाबाद नहीं, आ, हाँ अहमदाबाद, हाँ दिल्ली का स्टेशन, ठीक है, इन तीनों को अलग से डेवलप किया जाएगा और टेन थाउजेंड करोड़ रुपीस जो हैं वो अमाउंट यहाँ पर दिया गया है। इसमें, इसमें हम अहमदाबाद स्टेशन को भी आगे चल के ऐड करेंगे, लेकिन जो बजट है वो आपका टेन थाउजेंड करोड़ का, वो डिफरेंट स्कीम है। ठीक है, यूएन वुमेन ने ऑर्गेनाइज किया था ट्रेनर्स फॉर ट्रेनर इनिशिएटिव, जिससे कि एक किस स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत जो वुमेन फ्रेंडली टूरिज्म है उसको प्रमोट किया जाएगा। छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, केरला और महाराष्ट्र। आंसर इसका है option number four, that is Kerala. Kerala में इस इनिशिएटिव को शुरू किया गया है। बाकी मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ था कि जो इंडिया का पहला एआई स्कूल है वो यहीं पर बनेगा। सवाल आपसे एक और सवाल पूछा जाएगा और सवाल आपका होमवर्क है कि ये एआई स्कूल का नाम क्या है। जैसा मैंने अभी तक आपको बताया नहीं है, लेकिन जान लीजिए आज के सेशन में हम छः से अट्ठारह अगस्त तक की current affairs को कवर कर रहे हैं। ठीक है, मैं बहुत क्लियर एजेंडा है कि जो भी जितना कवर करूँ आपको बता दूं। कल हमने कवर किए थे एक से लेकर पाँच तक, आज कवर करें छः से अठारह तक। कल मुझे उम्मीद है हम बीस दिनों से ऊपर कल का कल कवर कर देंगे। आंसर यहाँ पर है option number four, that is Kerala. IRISAT, IIT Madras और मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज ने सेटअप किया है एक फाइव जी टेस्ट बेड। इनमें से किस शहर में? वही शहर है जहां पर आईरीसैट लोकेटेड है आपका। वेल, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री सिकंदराबाद। इसे हम हैदराबाद का ट्विन सिटी भी कहते हैं, तो उसका जवाब थ्री रहेगा। बाकी कल मैंने आपको बेंगलुरु बताया था, अगर आपको याद होगा, जो सिंगल लोकेशन का सबसे बड़ा पोर्ट है वो आपका अब बेंगलुरु है, उस वजह से बेंगलुरु भी आपका न्यूज़ में। इसके अलावा अभी हाल ही में जी ट्वेंटी की जो कल्चरल मीटिंग हुई थी, जहां पर एक बहुत ही बड़ा ट्रूप ने, जिसमें जो बीस देश हैं और जो इन्वाइटी कंट्रीज़ हैं उनके सिंगर्स ने, म्यूजिशियंस ने पार्टिसिपेट किया था उस सुर उस सुर उस सुर कंपटीशन में, उस सुर ट्रिब्यूट में, तो वो भी आपका वाराणसी में हुआ था। क्या उसका नाम सुर वसुधा है, क्या उसका नाम सुर सुविधा है, ज़रूर मेरे को आप कमेंट सेक्शन में बताइए। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने एक एमओयू साइन किया है इनमें से किस हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट के साथ, और वो मिलकर डेवलप करेंगे AI for ship building and defence. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, जीएसएल शॉर्ट फॉर्म है इसका। आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर थ्री आईआईएससी बेंगलुरु। इनके साथ मिलकर जो एआई का इन्वॉल्वमेंट है शिपिंग बिल्डिंग में और डिफेंस में, उसको काम किया जाएगा। दोस्तों अभी हाल ही में जीएसएल ने टाई अप किया है कीनिया के शिपयार्ड लिमिटेड से भी, कीनिया के शिपयार्ड से भी, ताकि उनके साथ मिलकर कीनिया के लिए जो शिप बिल्डिंग है उसमें, शिप कंस्ट्रक्शन है उसमें हेल्प की जा सके। उस वजह से कीनिया भी और उसका शिपयार्ड भी न्यूज़ में है। संजय कुमार अग्रवाल इनमें से किस ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन बनाए गए हैं? उसका नाम है CBIC, Central Board for Indirect Tax and Customs. जब हम जीएसटी की बात करते हैं तो हम सीबीआईसी की बात करेंगे, उस वजह से इसका जवाब आपको देना है। बाकी दोस्तों यहाँ पर एक सवाल आपसे है, अभी हाल ही में the first ever women chairman और women chairperson of railway board has been chosen. आपको बताना है उन महिला का नाम क्या है। आप ये कमेंट सेक्शन बताएंगे अच्छा रहेगा, बिकॉज उस पर भी सवाल, क्योंकि वो पहली बार हुआ है, सवाल बन सकता है। अगर हम world world trade statistical review की बात माने, जो कि साल में एक बार हर साल W T O World Trade Organization present करता है, तो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट मतलब गुड्स एक्सपोर्ट के मामले में इंडिया की ओवरऑल क्यूमुलेटिव रैंक कितनी है? इंडिया की रैंक दोस्तों एटीन्थ है। सरप्राइजिंग बात है, लेकिन चाइना नंबर वन पे है, चाइना के बाद यूएसए नंबर टू पे है और जर्मनी आपका नंबर थ्री पे है। सिमिलरली अगर हम इंपोर्ट्स की बात करें तो एक्सपोर्टिंग कंट्री, एक्सपोर्ट हो गया गुड्स का। सिमिलरली अगर हम एक्सपोर्ट की बात करें तो एक्सपोर्ट के मामले में India sorry <laughs> USA number one पे है, चाइना नंबर टू पे है और जर्मनी नंबर थ्री पे है। तो सिर्फ टॉप टू पोजीशंस आपकी चेंज हो जाएंगी अगर हम एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की बात करें तो। ठीक है जी, इंडिया की रैंक इसमें एटीन्थ रैंक पे आती है। uh, इंडिया ने प्लेज किया है seven hundred thousand dollars for UNDP's project on clean water and community development in schools in Tuvalu. Tuvalu में ये काम होगा जहाँ पर वहाँ पर साफ़ सुथरा पानी और सैनिटेशन को लेकर काम किया जाएगा वहाँ के स्कूल्स में। सवाल है तुवालू का करेंसी क्या है? इसका करेंसी है आपका दोस्तों फन फना फन फुना फूटी, ये इसका करेंसी है। थोड़ा अलग करंट अफेयर था इसलिए मुझे लगा कि ये ऐसे सवाल एग्जाम में आते भी हैं, रेलिवेंट सवाल नहीं आएंगे। डबलिन की बात नहीं करेंगे, आयरलैंड की बात है, लिस्बन की बात नहीं करेंगे क्योंकि पोर्चुगल की बात है, या फिर आकरा की बात भी नहीं करेंगे जो कि आपका घाना का है क्योंकि वो ऑलरेडी आ चुके हैं। ये चूँकि न्यूज़ में है तो फुनाफूटी जो है वो इसका आपका सॉरी फुनाफूटी जो है वो इसका जो है वो आपका यहाँ पर कैपिटल है, तो उसको भी एज इट इज़ पढ़ लीजिएगा, ये करेक्शन कर लीजिए। इसका कैपिटल है दैट इज़ फुनाफुटी। आगे बढ़ते हैं। जो आईएनएस चेन्नई है उसने पार्टिसिपेट किया है नेवल एक्सरसाइज पासेक्स में। ये जो आपका ये जो आपका एक्सरसाइज है ये किस देश के साथ किया गया है? बहुत ही बेसिक सा सवाल है दोस्तों, इसका जवाब दीजिएगा। इसका आंसर है option number three, that is Saudi Arabia. Saudi Arabia के साथ सऊदी अरेबिया में ही इसको जो है वो किया गया है। आ, जी, तो उसका आंसर ऑप्शन थ्री रहेगा, that is absolutely correct. Greece की बात करें तो इनिकियोस नाम से एक्सरसाइज है जिसमें इंडिया ने भी पार्टिसिपेट किया है और अभी वैसे भी इंडिया जो है वो ग्रीस के साथ एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के तौर पे भी काम कर रहा है, उस वजह से भी आपका इंडिया जो है वो न्यूज़ में बना हुआ है। समझ में आया सबको? क्लियर हो गया? क्या बात है। A Quit India movement was launched on the 8th August dash demanding India's independence from the British rule. अगस्त की बात कर रहे हैं तो आठ अगस्त अपने आप हो जाता है, अपने आप इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसका आंसर है ऑप्शन फोर, 1942। 1942 में आठ अगस्त को ये मूवमेंट शुरू हुआ था। भारत की आज़ादी का ये आखिरी बड़ा मूवमेंट था। अगर हम बड़े मूवमेंट्स की बात करें in terms of within India, अगर हम सिर्फ देश के अंदर अंदरूनी बात करें तो, तो उस हिसाब से ऑप्शन फोर सही है। 42 में ये मूवमेंट आपका किया गया था। यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम ने का जो और इंडिया का जो ई जी ओ वी फंड है, फाउंडेशन है, उन्होंने एक एम ओ यू साइन किया है इनमें से किस देश के साथ?
जिसके साथ वो टैकल करेंगे the challenge of infectious medical waste treatment जो उस देश में होता है, और उस मेडिकल वेस्ट ट्रीटमेंट को रिजॉल्व करने के लिए ये एग्रीमेंट किया गया है। पहले एग्रीमेंट दोस्तों इंडोनेशिया के साथ किया गया है। इंडिया का जो ई जी ओ वी फाउंडेशन है वो यूज़ करेगा डिजिट को, जहाँ पर डिजिट का फुल फॉर्म है आपका digital infrastructure for governance impact and transformation, उसके मद्देनज़र ये पूरा काम किया जाएगा। तो आंसर है आपका option number two, that is Indonesia. इसके अलावा इंडिया ने अभी बी ट्वेंटी समिट किया था, जो जी ट्वेंटी के पहले का बिजनेस ट्वेंटी समिट होता है, उसकी जिम्मेदारी अगले साल की ब्राज़ील को दे दी है, तो उस वजह से ब्राज़ील भी आपका न्यूज़ में है। इनफैक्ट जी ट्वेंटी को भी वो आपका होस्ट करने वाला है। आ, इनमें से वो कौन सा भारतीय बैंक है जिसने इंडिया का पहला 24/7 वीडियो Banking सर्विस जो है उसको लॉन्च किया है? वेल 24/7 वीडियो Banking सर्विस को लॉन्च किया है आउ स्मॉल फाइनेंस बैंक ने, उसने इस सर्विस को अभी हाल ही में लॉन्च किया है। इनमें से वो कौन सा पेमेंट बैंक है जिसने इंडिया का पहला इको फ्रेंडली डेबिट कार्ड जारी किया है? तो उसका आंसर है option number two, Airtel payments bank. जो मटेरियल है इसका वो ऐसे सब्सटेंस से बना है जो इको फ्रेंडली है, वो जो डेबिट कार्ड है वो ईजिली रिसाइकलेबल है, इसीलिए उसे हम यहाँ पर इको फ्रेंडली डेबिट कार्ड कहते हैं। ठीक है, सवाल एक एग्जाम में आपसे और आ सकता है कि डेबिट कार्ड क्या है? तो दोस्तों debit card along with credit card example है प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट का। वैसे इसके एग्जाम्पल आपके और सारे भी हैं, चाहे वो वॉलेट हो, चाहे वो गिफ्ट कार्ड हो, चाहे वो प्रीपेड कार्ड हो, चाहे वो बोनस पॉइंट्स हो, रिवॉर्ड पॉइंट्स हो, है ना, सब हो, कॉइन्स हो, मतलब जो ऑनलाइन कॉइन्स हो वो हो, लेकिन ये भी एग्जाम्पल आपका पीपीआई का है, इसको भी ध्यान दीजिएगा। ठीक है, हाँ, that is a debit card. इनमें से कौन सा बैंक है जिसने कोलैबोरेट किया है उड़ीसा टूरिज्म के साथ और उड़ीसा के डेवलपमेंट टूरिज्म कॉर्पोरेशन के साथ, और मिलकर वो पेमेंट सॉल्यूशंस ऑफर करेंगे इनके लिए, मतलब जो इनकी वेबसाइट्स हैं, जो इनके अलग-अलग सेंटर्स हैं ऑफलाइन ऑनलाइन, वहाँ पर जिस बैंक के ज़रिए जो उनका पेमेंट गेटवे बनेगा जिससे आप ऑनलाइन पेमेंट कर पाएंगे या फिर स्कैन कर पाएंगे, तो उसके लिए कोलैबोरेशन किसके साथ किया है? ये कोलैबोरेशन दोस्तों आपका बंधन बैंक के साथ हुआ है, that which is option number two. Shashidhar Jagdishan has been rated as the highest paid CEO. इनकी कमाई करीब 11 करोड़ सालाना है और ये हाईएस्ट पे हैं। इनकी इन्हीं के बैंक के डिप्टी एमडी सेकंड पे हैं, फिर आपके एक्सिस बैंक के आते हैं, फिर आईसीआईसीआई बैंक के आते हैं। लेकिन सवाल है कि ये कौन से बैंक के हैं, मैंने ऑलरेडी आपको डिस्कस कर लिया है। आंसर है option number three, that is HDFC bank. HDFC bank के ये एमडी सीईओ हैं और ये इंडिया के हाईएस्ट पेड एमडी सीईओ के तौर पर दो हज़ार बाईस तेईस का जो है उसमें इनका नाम आया है। International day of the world's indigenous people, ये इनमें से किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? तो दोस्तों ये दिन जो है वो आपका अगस्त नौ है, जिस दिन इसको हम ऑब्जर्व करते हैं, ये बात याद रखिएगा। जब हम इंडिजिनस की बात करते हैं तो हमें अभी फ़िलहाल तो हम ऑस्ट्रेलिया की बात कर ही सकते हैं, बिकॉज वहाँ के जो नेटिव्स हैं, जिन्हें हम कहते हैं अबोरिजिनल्स, या फिर जो वहाँ के आइलैंड्स के लोग हैं, जो वहाँ के नेटिव्स हैं, उनको लेकर पहली बार इस, पहली बार पिछले दस सालों में एक रेफरेंडम होने वाला है, एक जनमत संग्रह होने वाला है, जो कि फोर्टीन्थ अक्टूबर को होगा। उस वजह से वो रेलेवेंट हो जाता है। इन ऑप्शंस की बात करें तो जो एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है वो अगस्त फोर्टीन है, ट्वेंटी नाइन और सेवन है। ये तीन तो आपको याद करने ही पड़ेंगे बिकॉज अगस्त सेवन को जैवलिन थ्रो डे है। जैवलिन थ्रो से दोस्तों याद आया, नीरज चोपड़ा ने थ्रो किया है अट्ठासी पॉइंट वन सेवन मीटर्स का in the finals of the world athletic championship, जो कि बुदापेस्ट में अभी हाल ही में आपकी हुई थी, और इसी वजह से जो जैवलिन थ्रो डे है अपने आप इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगस्त उनतीस इंपॉर्टेंट हो जाता है बिकॉज इस दिन इंडिया के अंदर in fact international Telugu language day को प्रमोट करने की बात की है, और मन की बात में मोदी जी ने ये स्टेटमेंट दिया था। अगस्त फोर्टीन पर हम आगे आएंगे बिकॉज उसको लेकर अलग से क्वेश्चन मैंने बनाया है। Amazon India has collaborated with E D I I and and which state government to boost e commerce exports. मतलब जो एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट का जो एक इंस्टीट्यूट है उसके साथ अमेजन इंडिया ने किस स्टेट के साथ कोलैबोरेशन किया है और ई कॉमर्स एक्सपोर्ट्स को वो डेवलप करेंगे। वेल, इसका आंसर जो रहेगा that is option number two, Gujarat के साथ ये कोलैबोरेशन अभी हाल ही में किया गया है। सीबीआई एकेडमी गाजियाबाद ने अग्रीमेंट किया है, sorry in fact it has become a member of Interpol's global academy network, जो कि कुछ साल पहले आपकी शुरू हुई है, as its dash member. Well वो उसका टेंथ आपका मेंबर है of the Interpol academy network. एक सवाल मेरा आपसे है, इंटरपोल के हेडक्वार्टर्स कहाँ पर हैं? लियोन में है, रोम में है, हेग में है, ज्यूरिक में है, न्यूयॉर्क में है, कहाँ पर इंटरपोल के हेडक्वार्टर्स हैं? इसका जवाब मेरे को वीडियो के दौरान अभी दे दो क्योंकि सेशन हो रहा है, या फिर वीडियो के बाद कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। नथ द्वारा, अच्छा ये थोड़ा डिफरेंट है, नथ द्वारा Pichwai craft has been proposed to be given a GI tag certificate for which of the following state? नाम है नथ द्वारा पिचवई क्राफ्ट। वेल, इसका आंसर ऑप्शन फोर रहेगा, दैट इज राजस्थान। राजस्थान के अंदर है। इनफैक्ट सात करीब ऐसे जीआई टैग्स हैं जिनको राजस्थान में प्रपोज किया गया था और लगभग सबको जो है वो अप्रूवल दे दिया गया है। तो उसका आंसर ऑप्शन 4 रहेगा, दैट इज राजस्थान। वैसे तो उदयपुर का भी एक था, जयपुर का भी था, लेकिन चूंकि इसमें नाम नहीं लिखा हुआ है तो मैंने इसको चूज़ किया बिकॉज ये सवाल नॉन राजस्थानी लोगों को या जो राजस्थान के पास के बॉर्डर्स पे रहते हैं उनको तो पता होगा, लेकिन as a north Indian specifically UP वाले लोगों को नाम भी नहीं पता होगा नतवारा है क्या और ये uh, पिचवाई क्राफ्ट क्या होता है। तो उसका आंसर ऑप्शन नंबर 4 है। uh, क्या नाम है भारत के पहले इंडिजिनस एयूवी का जो पहचानता, जो डिटेक्ट करेगा मरीन्स को, माइंस को सॉरी, जिसे लॉन्च किया है Garden Reach and Ship Builders Limited ने। वेल, इसका आंसर ऑप्शन 3 रहेगा, दैट इज निराक्षी। एयूवी का फुल फॉर्म है ऑटोनोमस अंडर वाटर व्हीकल, जिसका मेन कंसेप्ट है डिटेक्ट करना माइंस को। जैसे कि आप अगर हम धरती की बात करें या सरफेस की बात करें तो हम डॉग्स को एम्प्लॉय करते हैं और वो सूंघ के पहचान लेते हैं कि भाई कहाँ पर बॉम्ब है, कहाँ पर कैसे है। वैसे ही कुछ मतलब अगेन वो जीवन, वो जीवित हैं ये एंड वो हमारे बेस्ट फ्रेंड हैं, लेकिन ये जो है ये एक मशीन है जो ये काम करेगी, तो उसका निराक्षी रहेगा। बाकी दोस्तों महेंद्रगिरी ऑलरेडी मैंने डिस्कस किया हुआ पहले, ये सेवेंथ एंड लास्ट आपका स्टेल्थ फ्रिगेट है ऑफ प्रोजेक्ट 17A, और अगेन ये भी रेलेवेंट और इम्पोर्टेंट हो जाता है, तो उसका आंसर ऑप्शन 1 रहेगा। Tata Lockheed Martin Aerostructure Limited has launched the dash uh, empennage of C-130J Super Hercules aircraft. Uh, सबसे पहले एम्पेनेज क्या होता है, मान लेते हैं ये एक विमान है, मान लीजिए इसको, ठीक है, मान लीजिए भाई, बाकी मान सकते हैं। इसका जो टेल होती है ना, उस टेल को हम एम्पेनेज कहते हैं, ठीक है। तो आंसर है 200 जो एम्पेनेज जो है वो लॉन्च किया है आपके Tata Lockheed Martin Aerostructure Limited ने, जो टाटा और लॉकहीड मार्टिन जो कि बड़ी कंपनी डिफेंस में उनका एक कोलैबोरेशन है, तो उसका 200 किया है। बाकी ये जो है ये आपने सुना होगा जब कभी हमें एयरलिफ्ट करना होता है, इमरजेंसी इवैक्यूएशन कराना होता है, तो इसका इस्तेमाल जो है, इसका यूसेज जो है वो किया जाता है। As per the publication titled 75 Endemic Birds in India issued by the Zoological Survey of India on its 108th Foundation Day, कितने स्पीशीज ऑफ बर्ड्स इंडिया में हैं जो कि एंडेमिक कैटेगरी में हैं? 75, 76, 77, 78 या फिर 79? वेल, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर 4, दैट इज 78 ऐसी बर्ड्स हैं जो एंडेमिक कैटेगरी में दोस्तों आपकी जो हैं वो आती हैं, तो इसका जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर 4, दैट इज 78। नेक्स्ट पे आते हैं। इंडियन पोएट डिप्लोमैट अभय के और जो डेप्यूटी डायरेक्टर जनरल हैं of the Indian Council for Culture Relations, उन्होंने हाल ही में एक नई बुक लॉन्च की है, उसका नाम क्या है? उसका नाम दोस्तों है आपका मॉनसून। बाकी बुक्स की बात करें तो पिच साइड को लॉन्च किया है, ऑथर किया अमृत माथुर ने, ये एक क्रिकेटिंग बुक है।
The life vision and songs of Kabir को लिखा है विपुल रिखी ने, हाउ पीएम डिसाइड्स को लिखा है नीरजा चौधरी ने, वेस्टर्न लेन को लिखा है चेतना मारू ने। और ये बुक इंपॉर्टेंट ज़्यादा है इन सबसे बिकॉज ये बुक को अभी हाल ही में जो लॉन्ग लिस्ट है बुकर प्राइज़ का, उसके लिए इस बुक को चूज़ किया गया है। उसके मद्देनज़र ये जो बुक है ना वो रेलेवेंट हो जाती है, इसीलिए इसको यहाँ पर इम्पोर्टेंस जो है वो दोस्तों दिया गया है। तो आंसर है उसका, हाँ आंसर फाइव है इसका, मानसून बुक का नाम है। बाकी फोर्थ बुक ज़रूर याद रखिएगा। मेरी गट फीलिंग है इस बुक पे सवाल आरआरबी के पेपर में, IBPS rrb में आएगा। वर्ल्ड बायोफ्यूल डे इनमें से किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? ये हर साल दोस्तों टेंथ अगस्त को होता है। टेंथ अगस्त को हम वर्ल्ड लायन डे भी मनाते हैं। बाकी ऑप्शंस की बात करें तो ट्वेंटी मार्च को नेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस है और स्पैरो डे भी है। इंडिया की रैंक 126 है आउट ऑफ 136 कंट्रीज, बेहद ही ख़राब परफॉर्मेंस है और उसमें फिनलैंड लगातार नंबर वन पे बना हुआ है। एटीन अप्रैल को वर्ल्ड हेरिटेज डे है, फोर्थ मई को कोल माइनर्स डे है और फोर्टीन जून को वर्ल्ड ब्लड डोनर डे के तौर पे ऑब्जर्व किया जाता है। एक बार रिवाइज कर लेते हैं, अगस्त की बात कर रहे हैं तो फर्स्ट अगस्त को चार दिन मैंने आपको यहाँ बता दिए हैं, world lung cancer day, world fintech day, Muslim women rights day और वर्ल्ड वाइड वेब डे। फिर सेकेंड अगस्त को अर्थ का अर्थ ओवरशूट डे है। बाकी जो डिस्कस मैंने अभी किया लायन डे, ये टेंथ अगस्त को है, आगे डिस्कस करेंगे। नेशनल यूथ डे है जो ट्वेल्थ अगस्त को है और फिर वर्ल्ड फोटोग्राफी डे नाइनटीन्थ अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। देखिए दोस्त, एक बहुत ही सिंपल सा मेरा लॉजिक है आपको इन क्वेश्चन को कराने का। उसके पीछे एक साइंस साइंस ये है कि शुरुआत करो पहले कम क्वेश्चन से, फिर आगे बढ़ाते जाओ। उसका रीज़न क्या है कि जैसे जैसे हम सेट फोर फाइव सिक्स में पहुंचेंगे, जो पुराना आपने ऑलरेडी पढ़ लिया होगा, तो जब मैं आपसे क्रॉस क्वेश्चन करूंगा और आप वीडियो के रिकॉर्डिंग के बाद कमेंट में खुद कमेंट करोगे और खुद बोलोगे कि नहीं सर समझ में आ रहा सब कुछ अब तो। इसीलिए start with small steps and then in the end आखिरी में मैराथन सेशंस भी प्लान कर लेंगे, लेकिन सब रिकॉर्डेड जाएगा। उसका रीज़न बहुत बेसिक सा है, हमें कंटेंट देना है, हमें लाइक शेयर या फिर हमें व्यूअरशिप नहीं देखनी है, बिकॉज अगर वो मैं देखूंगा तो पढ़ाना भूल जाऊंगा। ठीक है, चलो आगे बढ़े। जस्टिस सुभाशीष तालापात्रा अपॉइंट किए गए हैं thirty third chief justice of which of the following state high court. कौन सा वो स्टेट हाई कोर्ट है? वेल आंसर उसका ऑप्शन वन उड़ीसा है। उड़ीसा के ये तैंतीसवें मुख्य न्यायाधीश वहाँ के हाई कोर्ट के बनाए गए हैं। महाराष्ट्र में कौन सा स्टेशन है जो महाराष्ट्र का इनफैक्ट सेंट्रल रेलवेज का तीसरा पिंक स्टेशन है? यहाँ पर पिंक स्टेशन का मतलब है कि वो स्टेशन को कंप्लीटली विमेन स्टाफ जो है वो उस स्टेशन को मैनेज करती है। तो उसके लिए आंसर यहाँ रहेगा ऑप्शन नंबर फोर अमरावती। तो पहला आपका, हाँ अमरावती थर्ड है। पहला स्टेशन आपका मटुंगा सबर्बन था, सेकंड अजनी था और थर्ड अब आपका अमरावती स्टेशन है। और ये और सेंट्रल रेलवेज ही इकलौता ऐसा आपका जोन है जहां पर पिंक स्टेशन कंसेप्ट को पहली बार लॉन्च किया गया था।
सिन सूचना एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है इनमें से किसने on the occasion of World Lion Day, मैंने बताया आपको। और ये जो एप्लीकेशन है वो हेल्प करेगा in tracking of the lion movement और अवॉइड कर सकें हम ह्यूमन लायन का एक्सीडेंट या उनका एक, उनका एक इंटेंशनल या फिर अगर गलती से उनका एक, मतलब ऐसा कुछ करें जिससे कि उनके बीच कोई इंसिडेंट्स ना क्रिएट हो, एक प्रोटेक्ट, एक प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट वो भी रहें और ह्यूमंस को भी उससे हम बचा सकें। वेल, इसको लॉन्च किया है वहाँ के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने। उसी मौके पे दो बुक्स को लॉन्च किया गया। एक बुक लॉन्च की सकीरा बेगम ने, the king of the jungle Asiatic lions of Gir, और अरविंद गोस्वामी हु गिर ना सवच। इस दोनों किताबों को एक को लिखा सकीरा बेगम ने और एक को अरविंद गोस्वामी ने। अभी हाल ही में अमित शाह जी भी न्यूज़ पे थे बिकॉज जो वेस्ट जोनल काउंसिल की मीटिंग है उसको हमारे होम मिनिस्टर जी ने अभी लीड किया था, उसको उन्होंने हेड किया था। The facility under which RBI will accept surplus money from the bank without any exchange of government securities is called as. थोड़ा सा लेवल मैंने बढ़ा दिया है। अगर ये सवाल ऐसा आया आपके आरआरबी के पेपर में तो पेपर अच्छा बना है बॉस। पेपर में ये सवाल अगर आपको पता है तो ही करिएगा। इसका आंसर है option number four, SDF, that stands for standing deposit facility. ये एसडीएफ का फुल फॉर्म है, ठीक है। हाँ, अगर यहाँ पर विथ होता तो उसका आंसर होता आपका रिवर्स रेपो रेट, ठीक है, उसका आंसर होता आपका रिवर्स रेपो रेट ये, ठीक है जी, समझ में आ रहे हैं। बाकी अभी करंट रेट्स की बात करें तो स्क्रीन पे आप देख सकते हैं रेपो रेट 6.5% का है, रिवर्स रेपो रेट 3.35% का है, एसडीएफ 6.25% का है, एमएसएफ 6.75% का है, बैंक रेट 6.75% का है, सीआरआर 4.5% का है और एसएलआर जो है वो आपका 18% का है, तो उसको ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। हाँ, सिमिलरली बेसिक समझा दूं आपको, रेपो रेट क्या होता है, जब आरबीआई एक्सेप्ट करता है सरप्लस फंड्स बैंक से in exchange of government securities, जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे एक्सेप्ट करता है, जो वो पे करेगा उसको, जो सॉरी जो बैंक्स पे करेंगे आरबीआई को, वो रेपो रेट होगा। फिक्स रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, जब आरबीआई प्रोवाइड करता है, जब आरबीआई एक्सेप्ट करता है deposits, surplus deposits from the bank in exchange of government securities, जहां पर अब आरबीआई रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करेगा बैंक्स को बिकॉज उसने एक्सेप्ट किया डिपॉजिट्स को, तो वो एफ रिवर्स रेपो रेट होता है। एसडीएफ ऑलरेडी बता दिया मैंने आपको। एमएसएफ क्या होता है, जब एक दिन के लिए आरबीआई सरप्लस पैसा लेंड करता है up to 2% of the Net bank balance of the bank, उस, उस अमाउंट को देखकर उसके 2% तक का लोन वो देता है विदाउट एनी गवर्नमेंट सिक्योरिटी, तो एमएसएफ होता है। बैंक रेट होता है लॉन्ग टर्म लेंडिंग रेट, जब उसे लॉन्ग टर्म लेंडिंग करना होता है विदाउट एनी सिक्योरिटी, जहाँ पर जब उसने कोई सिक्योरिटी जारी की होगी, उसने कोई अपना, उसने कोई गवर्नमेंट का बिल ऑफ एक्सचेंज जारी किया होगा, उसकी रीडिस्काउंटिंग करनी होगी, मतलब उस पर डिस्काउंट देना होगा ताकि उसको परचेज करे या सेल करे, तो बैंक रेट यूज़ होगा। सीआरआर क्या होता है? हर बैंक के पास हर दिन के एंड में जो पैसा बचता है, जिसे हम कहते हैं NDTL, net demand time liabilities, उसका एक हिस्सा मेंटेन करना होता है in cash with the RBI, और उसका एक हिस्सा कैश, गवर्नमेंट सिक्योरिटी या फिर गोल्ड में बैंक अपने साथ मेंटेन करता है। दोनों को मेंटेन करने का रीज़न क्या है? ताकि कभी कल को हमें मैनेज करना हो या कल को फंड्स की कमी आए तो उसका यूज़ कर सके। फॉर एग्जांपल सीआरआर होता है जब कैश आप रिजर्व, जब कैश एक बैंक रिजर्व रखता है विद द आरबीआई, और एसएलआर क्या होता है जब एक बैंक अपने साथ cash, gold, government security reserve रखता है, वो होता है एसएलआर। इन सबका ही मेन, सबका मेन फंक्शन होता है मनी के सप्लाई को मैनेज करना, और ये सारे फंक्शन जो हैं वो मॉनेटरी पॉलिसी के अंडर आते हैं। ठीक है, चलो next. SEBI has reduced the timeline to listing of companies through the IPO route to how many days? 3, 4, 5, 6 या फिर 7। तो जो डेज हैं आपके वो आपके रहेंगे ऑप्शन नंबर 1, दैट इज तीन। तीन दिनों का हुआ है। पहले ये आपका टी प्लस सिक्स, टी मतलब ट्रेडिंग डे, वो आपका 6 था जिसको अब कम करके 3 कर दिया गया है। इससे जल्द से जल्द लोग इन्वेस्ट भी कर पाएंगे और जल्द से जल्द उन्हें शेयर्स अलॉट हो पाएंगे और कंपनी भी आपका लिस्ट हो पाएगी। पहले आपका टी प्लस सिक्स था, सिक्स था पहले, और अब आपका ये 3 हो चुका है। अगर एक दिन में लिस्टिंग करनी है तो उसके लिए ऑलरेडी एक मैकेनिज्म है जिसका नाम है OFS, जिसका फुल फॉर्म है ऑफर फॉर सेल। वो उस कंसेप्ट का दोस्तों आपका नाम दिया गया, that is offer for sale. IRDAI जो कि रेगुलेटर है इंश्योरेंस सेक्टर का, उसने अप्रूव किया है the appointment of Amit Jhingran as the MD CEO of which of the following insurance companies. उस कंपनी का नाम दोस्तों है option number 4, that is SBI life. इनके एमडी सीईओ के तौर पर अमित झिंगरन साहब जो हैं उनकी नियुक्ति को अभी हाल ही में अप्रूवल दिया गया है। इनमें से क्या नाम है उस पोर्टल का जिसे लॉन्च किया है भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने, जिससे कि ई पासेस मिलना सुप्रीम कोर्ट के हियरिंग्स के लिए आसान हो जाएगा? वेल, उसका आंसर सुस्वागतम है, that is option number 2।
चंद्रयान थ्री से एक दिन पहले जो रॉसकॉस्मॉस है, that is the space agency of Russia, उन्होंने कोशिश की थी मून पर लैंड करने की। उस मिशन का नाम क्या है? बिकॉज वो उनका पहला लूनर मिशन था इन द पास्ट 47 इयर्स। पिछले सैंतालीस सालों में ये पहली बार ऐसा मिशन उन्होंने लॉन्च किया था। वेल, उसका आंसर है लूना 25। ठीक है, लूना 25 is absolutely the correct answer, जो कि हम अब, अब जो कि अब हम जानते हैं कि लूना 25 जो है वो आपका लैंड नहीं कर पाया था, it crashed and because of that reason वो जो है आपका न्यूज़ में बना था। डिफेंस मिनिस्ट्री ने रिप्लेस किया है, रिप्लेस करेगा in fact Microsoft Windows operating system को with its very own dash operating system with चक्रव्यूह। चक्रव्यूह एक, एक, एक तरह से उसका फायरवॉल होगा, एक तरह से उसका प्रोटेक्शन करेगा, वो एक प्रोटेक्शन सॉफ्टवेयर है। तो उसका नाम है दोस्तों माया, माया ओ है, जिसको एन आई सी डी आर डी ओ ने मिलकर बनाया है, जिस, जिसको नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर और डी आर डी ओ ने मिलकर बनाया है। तो आंसर उसका ऑप्शन थ्री रहेगा। यूएन स्टीप्लान डे इनमें से किस दिन ऑब्जर्व होता है और पहली बार इस साल इसे ऑब्जर्व किया गया है यूएन ने? तो उसका डेट जो है वो आपका है option number one, that is the eleventh of August. इस दिन स्टीप्लान डे जो है उसको मनाया जाता है। ये आपके सामने देखिए दोस्तों, स्टीप्लान दिया गया है। बेसिकली ये जो एक आपका इंस्ट्रूमेंट है ये काफ़ी पॉपुलर है। इनफैक्ट इसकी शुरुआत हुई थी त्रिनिदाद टोबैगो से और ये एक कल्चरल हेरिटेज भी है त्रिनिदाद टोबैगो का, और पहली बार इस डे को आपका इलेवेंथ अगस्त को इस साल मनाया जा रहा है। बाकी ट्वेंटी अगस्त को सद्भावना दिवस होता है, इलेवन जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे होता है। इंडिया अब दुनिया की सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है। ट्वेंटी सेवन जून को डायबिटीज़ डे है और ट्वेंटी, ट्वेंटी जून को आपका रेफ्यूजी डे के तौर पे जो है हम दोस्तों वो ऑब्जर्व करते हैं। Indira Gandhi smartphone scheme and digital Sakhi book, इनको किस राज्य ने अभी लॉन्च किया है? बहुत ही कॉमन सेंसिकल क्वेश्चन है। ऐसी स्कीम अब लॉन्च कहाँ पर होगी? जहाँ पर कांग्रेस सरकार होगी। तो आंसर इसका ऑप्शन फोर रहेगा। वैसे फाइव भी आप लोग तुक्का मार सकते थे, लेकिन आंसर यहाँ पर जो है वो ऑप्शन फोर रहेगा। राजस्थान में इसको जो है वो लॉन्च किया गया है। कर्नाटका में क्या लॉन्च हुआ है अभी? गृह लक्ष्मी स्कीम को अभी लॉन्च किया गया है, जहां पर दो हज़ार रुपये पर मंथ विमेन बेनिफिशरीज जो हैं उनको दिया जाएगा। इंडिया ने अभी हाल ही में पार्टिसिपेट किया है एक बायलैटरल एक्सरसाइज जायद तलवार में, वो इनमें से किस कंट्री से के साथ किया है? पहले उस कंट्री का नाम है आपका option number three, that is the UAE, United Arab Emirate जो है उनके साथ जायद तलवार जो है उसको स्टार्ट किया गया है और इंडिया ने ये कोलैबोरेशन उनके साथ दोस्तों जो है वो किया है। इस एक्सरसाइज का नाम है जायद अल तलवार।
चक्र इनोवेशन ने को 18 करोड़ का फंडिंग मिला है अंडर दी उभरते सितारे प्रोग्राम, और इससे वो डेवलप करेंगे environmental stability technology sector in India. ये प्रोग्राम इनमें से किस संगठन द्वारा शुरू किया गया है? उसका आंसर है option number 3, that is export import bank of India. Amul ने अभी हाल ही में कोलैबोरेट किया है कौन से बैंक के साथ, जिनके साथ वो फाइनेंस प्रोवाइड जिन, जिन, जिनके साथ वो फाइनेंस प्रोवाइड करेगा एमएसएमईज को या छोटी कंपनीज को जो उनके मिल्क पार्लर्स को चलाती हैं। आप अपने शहर में देखते होंगे अमूल के अलग-अलग छोटे सेंटर्स हैं, तो उनको कैसे मुद्रा स्कीम के अंडर लोन दिया जाएगा। तो किसके साथ कोलैबोरेशन हुआ है अमूल का? वेल, उस बैंक का नाम है option 2, that is the P, P N B. अभी हाल ही में अगर आपको याद होगा तो मैंने बताया था आपको, एक अभी हाल ही में जीएसटी सहाय एप्लीकेशन जो है उसको लॉन्च किया है, जहां पर जो एमएसएमईज हैं अपने जीएसटी इनवॉइस को दिखाकर इंस्टेंट लोन पा सकती हैं, और ऐसा करने वाला इंडिया का पीएनबी जो है वो पहला बैंक है। वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे इनमें से किस दिन होता है? ये डे आपका पड़ता है ऑप्शन नंबर 4, थर्टीन अगस्त को। बाकी डेज की बात करें, 6 जुलाई को होता है वर्ल्ड जूनोसिस डे, फिर होता है आपका 3 जून वर्ल्ड बाइसाइकिल डे, 31 में एंटी टोबैको डे और 17 अप्रैल आपका होता है द वर्ल्ड हीमोफीलिया डे। कौन सा स्टेट गवर्नमेंट है जिसने लॉन्च किया है इंडिया का पहला agriculture data exchange platform and agriculture data management framework? इसको दोस्तों लॉन्च किया है option number 5, that is Telangana ने। तेलंगाना जो है उसने दोस्तों इसको जो है वो आपका लॉन्च किया है, तो उसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर 5, हैदराबाद में ये जो है वो आपका लॉन्च हुआ है। नाफिस of NCRB gets the Department of Administration Reforms and Public Governance, जिसका छोटा नाम है DARPG, डार्प का, का gold award for excellence in category 1। नाफिस में F का फुल फॉर्म क्या है? देखिए F का फुल फॉर्म है आपका फिंगरप्रिंट, ठीक है। तो जिसका फिंगरप्रिंट डिवीजन है एनसीआरबी का, उसको ये खिताब जो है वो दिया गया है गोल्ड मेडल। डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक बहुत पॉपुलर फिगर है इंडिया में, अब्रॉड में भी, उनका देहांत हुआ है। वो इनमें से किस एनजीओ के, किस संगठन के फाउंडर थे? उनके फाउंड संगठन का नाम है सुलभ इंटरनेशनल। अगर आपको पता होगा तो आपके शहर में भी, हर शहर में भी, खासतौर पर इंडिया में सुलभ शौचालय नाम से आपने देखा होगा, तो वहाँ पर सुलभ इंटरनेशनल ही उसे बनाता है। और ये एक बहुत ही आ, आ, बहुत ही परोपकारी काम था और ये करना इनकी इनकी ही इस ऑर्गेनाइजेशन ने किया था। तो इनकी डेथ दोस्तों अभी हो चुकी है। पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे, मैंने आपको बताया था वीडियो के बीच में कि ये डे आएगा। ये डे किस दिन होता है? ये डे आपका होता है फोर्टीन अगस्त को। थर्टीन अगस्त डिस्कस कर चुके हैं, 15 अगस्त पता होगा आपको, तो आंसर यहाँ पर है आपका ऑप्शन नंबर 2।
कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिसने लॉन्च किया है ग्रामीण मित्र योजना, जो कि दिल्ली की तरह, कर्नाटक की तरह कई राज्यों में चल रही है। एक डोर स्टेप डिलीवरी स्कीम है फॉर रूरल एरियाज। उसका आंसर इनमें से क्या रहेगा? तो इसका आंसर दोस्तों जो है that is option number three, that is Goa. Goa is absolutely the correct answer. Union government ने इंक्रीज किया है the budget outlay of digital India project, वो कितने अमाउंट का हुआ है, मतलब ये एक्सटेंशन किया गया इस प्रोजेक्ट का, तो उसका आंसर है 14,903 करोड़ का। पीएम ई बस सेवा को अभी हाल ही में लॉन्च किया जाएगा, जो कि जो भारत में सिटी बसेस ऑपरेशंस हैं उनमें कितने बसेस को, कितने ई बसेस को उसमें लॉन्च किया जाएगा जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होंगी। आंसर है टेन थाउजेंड। इंडिया का पहला common testing centre for unmanned aerial system under defence testing infrastructure scheme इनमें से किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो उस राज्य का नाम है तमिलनाडु में। तमिलनाडु में इस जो आपका एक इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम के अंतर्गत जो टेस्टिंग सेंटर है उसको यहाँ पर कांचीपुरम में जो है तमिलनाडु में लॉन्च किया गया है। भारत के फिशरीज, एनिमल हस्बेंड्री और डेयरिंग के मिनिस्टर पुरुषोत्तम कुमार रूपाला, उन्होंने कौन सा प्रोग्राम लॉन्च किया है जिसका मेन मकसद है विमेन को एम्पावर करना ताकि वो पार्टिसिपेट कर सकें एज स्किल्ड एजेंट्स, ताकि वो कंट्रीब्यूट कर सके सिग्निफिकेंट तरीके से in controlling diseases, artificial insemination as a part of the Rashtriya Gokul mission. Well, इस प्रोग्राम का नाम है ए हेल्प, फुल फॉर्म है accredited agent for health and extension of livestock programme. इस प्रोग्राम को महिलाओं को राष्ट्रीय गोकुल मिशन में पार्टिसिपेट करने के लिए लॉन्च किया गया है। Ministry of electronics IT secretary A K Sharma ने लॉन्च किया है graphene aurora programme to bridge the gap between research and development and its commercialization with a budget of 94.85 crore. ये जो आपका एक प्रोग्राम है ये इनमें से किस शहर में लॉन्च किया गया? उस शहर का नाम है कोच्चि, केरला, जहां पर ये प्रोग्राम को लॉन्च किया गया। इनमें से कौन बना है भारत का पहला स्टेट जो आईवीएफ फ्री, जो इनविट्रो फर्टिलाइजेशन होता है, उसको प्रोवाइड करेगा free of cost at government hospitals? इसका स्टेट का नाम है आपका दोस्तों गोवा। इसी के साथ दोस्तों आपसे विदा लेते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। आज हमने कराए हैं करीब 55 क्वेश्चंस, कल क्वेश्चंस बढ़ेंगे, साइमल्टेनियसली बढ़ते रहेंगे लगातार, तो इस बात को ज़रूर याद रखिएगा कि सेशंस को देख लीजिएगा। अगर मैं गिनूँ अपने हाथों पे तो कल आपका सेकंड था, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh और एट्थ, करीब सात सेशंस आपके आएंगे और सात में से आखिरी में हम सेशंस को मैराथन कर देंगे, लेकिन इन सात सेट्स को पढ़ लीजिएगा और ये मत सोचिएगा कि आज सेट आ गया, आज नहीं पढ़ो कल पढ़ूंगी, नहीं, हाँ कल पढ़ूंगा। आप जिस दिन सेट आए उस दिन रात में पढ़ लीजिए ताकि नेक्स्ट डे आप सेकंड थर्ड सेट के लिए या आने वाले सेट्स के लिए तैयार रहें, ठीक है। बाकी अगर हमारा कंटेंट आपको अच्छा लग रहा है, वीडियो अच्छा लग रहा है आपको, तो इस चैनल को जो कि अभी बना है कुछ छः दिन पहले, इस चैनल को आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अब कर सकते हैं बिकॉज अब आपने पूरा वीडियो जो है वो देख लिया है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much everyone and take care. Thank you so much guys. Hello and welcome guys, very very warm welcome everyone. आप सबका स्वागत है हमारे आज के सेशन में। दोस्तों आज हम बात करेंगे तीसरे सेट की और यहाँ पर कराएंगे करीब आपको 50 टू 60 questions from the month of August. आज ऑफिशियली अगस्त ख़त्म हो जाएगा और आने वाले तीन दिनों में हम बाकी तीन चार महीने को भी ख़त्म कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और इस नए चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों जो है वो आप मत भूलिएगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं, आते हैं हमारे आज के क्वेश्चन नंबर वन पे। The sixth guided stealth frigate Vindhyagiri को लॉन्च किया गया है इनमें से किस स्टेट में? उस स्टेट का आंसर है option two, that is West Bengal. वहाँ पर इसको जो है वो आपका लॉन्च किया गया है। वहाँ पर कोलकाता में इसको जो है वो लॉन्च किया गया और ये सिक्स्थ है। सेवन जो है दैट इज़ महेंद्रगिरी, उसको मुंबई महाराष्ट्र में दोस्तों जो है वो लॉन्च किया गया था। तो दो अलग अलग चीज़ें हैं, ये सेवेंथ है और लास्ट फ्रिगेट है प्रोजेक्ट सेवनटीन ए का, जिसे बनाया है माजागांव डॉक्स शिपयार्ड लिमिटेड ने, जबकि विंध्यागिरी जो है उसको बनाया है आपके Garden Reach and Ship Builders Limited ने कोलकाता में। इंडिया ने एमओयू साइन किया है इनमें से किस कंट्री के साथ for sharing of India stack? तो उसका आंसर है option number four, Trinidad Tobago. अगर हम इंडिया स्टैक की बात करें तो India stack basically is a mixture of all the digital products that India has, चाहे वो कोविन प्लेटफॉर्म हो, चाहे वो आपका भारत बिल पेमेंट सिस्टम हो या फिर यूपीआई हो, उनका जो एक पूरा बुके है उन सर्विसेज का, उन्हें हम इंडिया स्टैक करते हैं। तो इंडिया जो है वो इंडिया स्टैक को ऑफर करेगा to countries like Trinidad and Tobago, जो कि एक करीबियन देश है। आरबीआई ने कंप्लीट किया है, ने चूज़ किया है मैकिन्से और इनमें से किस कंपनी को for using AIML in in better governance and supervision. RBI अपने बैंक्स को, अपने एनबीएफसीज को बेटर सुपरवाइज कर सके, बेटर गवर्न कर सके, उसके लिए इनमें से आरबीआई ने किसके साथ हाथ मिलाया है अपार्ट फ्रॉम मैकिन्से, कौन सी वो कंपनी है, इसका जवाब आपको देना है। उसका आंसर है option number three, that is Accenture. RBI governor Shaktikanta Das ने लॉन्च किया है एक centralised web portal for managing unclaimed deposits. What is the name of that portal? Unclaimed deposits क्या होता है? जब कोई भी डिपॉजिट 10 साल से ज़्यादा अनक्लेम्ड है, उस डिपॉजिट का जो ओनर है उसने पैसे निकाले नहीं, in fact there is no activity in that account for ten plus years, then उस अकाउंट को हम अनक्लेम्ड डिपॉजिट्स में काउंट करते हैं। और इंडिया में इसके लिए अलग से एक फंड बना है जिस फंड का नाम है आपका डेफ, डिपॉजिटर एजुकेशन अवेयरनेस फंड, ये जो आपका फंड है, ये फंड इसी चीज़ पे फोकस करता है कि अगर ऐसे डिपॉजिट्स हैं तो उनका पैसा वहाँ से ट्रांसफ़र होकर इस पर्टिकुलर फंड में आ जाता है और वहाँ पर फिर आरबीआई उस फंड्स का यूज़ करता है ऐसी एक्टिविटी को रोकने में, ताकि वो अवेयरनेस फैला सके कि कोई भी अपने डिपॉजिट्स का यूज़ करता रहे, वो अनक्लेम ना हो जाए दस साल के बाद। उद्गम नाम है इस पोर्टल का जिसको लॉन्च किया गया। उद्गम का फुल फॉर्म है अनक्लेम, यू से, डी से डिपॉजिट्स, जी से गेटवे, टू ए से एक्सेस इंफॉर्मेशन, ठीक है, आ, ये आपका है और ये लॉन्च किया है सरकार ने अभी हाल ही में। Which public sector bank has topped the list in terms of the percentage growth of loans and deposits in quarter one of the current financial year? वर्तमान वित्तीय वर्ष में वो, वो कौन सा बैंक है जिसने परसेंटेज ग्रोथ में अगर हम डिपॉजिट्स की बात करें, लोन्स की बात करें, तो उसमें टॉप किया है? Bank of Maharashtra, UCO bank, bank of Baroda, Indian Overseas Bank या फिर एसबीआई। उसका आंसर है option number one, that is Bank of Maharashtra. Axis Bank ने इनमें से कौन सी वो आरबीआई की सब्सिडरी है जिसके साथ टाई अप किया है और मिलकर लॉन्च किया है केसीसी और एमएसएमई लोन्स को, जिन्हें पावर किया है आपका पीटीपीएफसी ने। यहाँ पर समझिएगा ध्यान से, कोशिश ये की गई है कि जो एक पार्टनरशिप हो उसमें केसीसी और एमएसएमईज को लेकर जो प्रोडक्ट्स हैं उनको ऑफर किया जाए। तो ये टाई अप किया है एक्सिस बैंक ने आरबीआईएच के साथ, जहां पर आरबीआईएच का फुल फॉर्म है रिजर्व बैंक इनोवेशन हब, उसके साथ ये टाई अप आपका दोस्तों किया है। वहीं पीटीपीएफसी का फुल फॉर्म है public tech platform for frictionless credit, उसके उसको उसके साथ एक कोलैबोरेशन जो एक्सिस बैंक ने अभी हाल ही में किया है। इनमें से दोस्तों वो कौन सा बैंक है जिसने टाई अप किया है कतर एयरवेज और ब्रिटिश एयरवेज के साथ और उनके साथ मिलकर एक मल्टी ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड को जारी किया जाएगा? वेल, ये कोलैबोरेशन इंडसइंड बैंक ने किया इनके साथ, उनके साथ मिलकर ये एक मल्टी ब्रांड क्रेडिट कार्ड जो है इन बैंक्स के साथ, इन एयरवेज के साथ मिलकर इंडसइंड बैंक जो है वो लॉन्च करेगा। कोटक महिंद्रा बैंक न्यूज़ में है बिकॉज इसके जो एम डी सी ई ओ थे उदय कोटक, उन्होंने रिज़ाइन किया है, ही हैज़ रिटायर्ड नाउ, और करीब इस साल एंड तक रिटायर उनको होना था, लेकिन ऑफिशियली अब उन्होंने अगस्त में ही रिटायर हो गए, सितंबर वन से अब वहाँ पर नया M D C E O Kotak Mahindra bank का बनेगा। अग्निकुल कॉस्मो जो कि एक प्राइवेट एरोस्पेस इंडियन कंपनी है, उसने कमेंस किया है प्रोसेस ऑफ इंटीग्रेशन उसका पहला state of the art launch vehicle Agnibaan sorted का, और इसको उसकी जो एक की खुद की प्राइवेट एरोस्पेस फैसिलिटी है श्रीहरिकोटा में, वहाँ पर एक कमेंसमेंट हो रहा है। सॉर्टेड में एस में ओ का मतलब क्या होता है? तो सॉर्टेड में ओ का मतलब होता है आपका ऑर्बिटल, ठीक है, सब ऑर्बिटल ये है आपका, और ऑर्बिटल होता है ओ का मतलब इन सॉर्टेड।
National Institute of Industrial Engineering जो है it has been given the status of India's twenty first I I M. Bharat का ये इक्कीसवां इंस्टीट्यूट ऑफ इंडियन मैनेजमेंट है। क्वेश्चन आपसे ये है कि ये इनमें से किस पर्टिकुलर सिटी में ये सेटअप है। वेल, इस सिटी का नाम है आपका मुंबई। ये भारत का इक्कीसवां आई I am है और ये मुंबई में आपका बेस्ड है। अभी हाल ही में जो last one of the last meetings था जी ट्वेंटी का कल्चर मीटिंग, वो आपका हुआ था वाराणसी में, जहां पर एक ट्रिब्यूट दिया जी ट्वेंटी कंट्रीज़ के म्यूज़िक आर्टिस्ट ने, और वो वाराणसी में ही आपका जो ट्रिब्यूट है उसे दिया गया था। इनमें से वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने क्रिएट किया है एक नेशनल कार्बन डेटा रजिस्ट्री जो कि असिस्ट करता है नेशंस को इन अचीविंग क्लाइमेट टारगेट्स। ये सवाल नोट कर लीजिए, ये सवाल इस साल किसी ना किसी पेपर में हंड्रेड टेन परसेंट आएगा, बिकॉज ऐसे सवाल ना आते हैं। यहाँ पर सवाल या तो ऐसे आएगा या फिर सवाल आएगा आपके कि what is the meaning of carbon credit. ठीक, कार्बन क्रेडिट वो एक वैल्यू है जो, जो आपको, वो एक सर्टिफिकेट है जो आपको मिलता है एक टन सी ओ टू यूज़ करने का। जब आप कुछ, जब आप उसके अगेंस्ट एनवायरनमेंट में कुछ अच्छा करते हैं तो वो कितने क्रेडिट आपके पास हैं, जिसका मतलब कितना आपके पास ऑप्शन है कि आप सी ओ टू का यूज़ कर सकें या सी ओ टू एमिशंस को अलाउ कर सकें। उसके लिए you have to work on, you have to work और रिगार्डिंग इट. और वर्क ये मतलब कि आपको उसके अगेंस्ट काम करना होता है ताकि आपके पास एक लीवे हो, आपके पास एक, एक ऑप्शन हो कि आप सी ओ टू एमिशंस कर सकते हैं। तो जो, और ये जो एक रजिस्ट्री होगा ये इस बात को बताएगा कि कौन सा देश कार्बन एमिशंस को कम कर रहा है और अपने टारगेट्स को कैसे वो मीट कर रहा है या कैसे वो चेंज कर रहा है। तो उसके मद्देनज़र सवाल यहाँ पर आपसे यही है कि किस ऑर्गेनाइजेशन ने कार्बन रजिस्ट्री जो है उसको लेकर एक डेटाबेस, एक रजिस्ट्री तैयार की है और इससे नेशन जो होगा उन्हें जो उनके क्लाइमेट टारगेट्स हैं उन्हें अचीव करने में आसानी होगी। पहले इसका आंसर है यू एन डी पी, जैसे मैंने पहले बताया। अ कार्बन क्रेडिट एक ट्रेडेबल परमिट या सर्टिफिकेट है जो कि प्रोवाइड करता है सर्टिफिकेट के होल्डर को credit the right to emit one ton of carbon dioxide और equivalent of another green house gas. अगर ये है तो इसके एवज में वो एक टन सी ओ टू एमिशन कर सकता है। जैसे मैंने आपको, जैसे आप जानते भी होंगे, C O two emission is not good for the environment और सरकारें कोशिश कर रही हैं कैसे वो ऑल्टरनेटिव फ्यूल पे जाएं। फॉर एग्जांपल इंडिया में अभी सितंबर, अगस्त सितंबर में जो पहला hundred percent ethanol based flex fuel car है वो बनाई गई थी, टोयोटा की जो हाई क्रॉस है। तो ऐसी कोशिश हर देश कर रहा है कि अपने देश में ईवी या फिर ऑल्टरनेटिव फ्यूल्स की कार को, ऑल्टरनेटिव फ्यूल्स का इस्तेमाल शुरू करें। इनमें से वो कौन सा बैंक है जो भारत का पहला पब्लिक सेक्टर बैंक है जिसने एक online locker agreement facility launch की है through the digital document execution और the D D E of the national, national E S L.
Indian Overseas Bank, Indian Bank, Punjab National Bank, Punjab and Sind Bank या फिर आपका एसबीआई। तो इसका आंसर है option number two, that is Indian Bank ने ये सुविधा शुरू की है। ये पहला ऐसा इंडियन पब्लिक सेक्टर बैंक है जो आपको ऑनलाइन अवेल करेगा कि आप जाकर जो अपना लॉकर फैसिलिटी है उसको कर सकते हैं और अपना जो सेफ डिपॉजिट्स हैं, जो जो वैल्यूबल्स हैं उसको यहाँ पर जमा कर सकते हैं। आ, क्या नाम है भारत के पहले long range side swing revolver का जिसे मैन्युफैक्चर किया है Advanced Weapons and Equipment India Limited Kanpur ने? उसका नाम है दोस्तों आपका option three, that is Prabal. Maya तो ओएस है, ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि रिप्लेस करेगा माइक्रोसॉफ्ट ओएस को और ये डीआरडीओ के सिस्टम्स में रिप्लेस करेगा, तो उस वजह से माया वहाँ न्यूज़ में। बाकी आदित्य पता होगा आपको, आदित्य जो है अगेन ये भारत का जो पहला सोलर प्रोब है जो स्पेस ऑब्जर्वेटरी है for study of the sun वो है। बाकी दक्ष आरबीआई का एक सुपरविजन रेगुलेटरी मैकेनिज्म है, वो आपका दोस्तों दक्ष है। नेक्स्ट पे आए, आ, कौन सा भारत, कौन सा वो स्टेट या यूटी का फोरेंसिक साइंस लैब है आ, जो बना है भारत का पहला, जो जो बना है भारत का ऐसा पहला लैब देश के अंदर, किस प्रदेश का या किस यूटी का, जो कि यूटिलाइज करेगा ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को for a transparent and and tamper proof digital evidence recording. Well ये कारण, ये जो आपका एक लेबोरेटरी है ये दिल्ली की है, जहां पर एक ऐसी लैब बनी है जो इस इस ब्लॉकचेन का यूज़ करेगी ताकि बिना किसी प्रॉब्लम के ट्रांसपेरेंसी के मामले में और साथ ही साथ टैम्पर प्रूफ मतलब एविडेंस के साथ छेड़छाड़ ना हो, उसके लिए ये एक आपका लेबोरेटरी को सर्टिफिकेशन दिया गया है। यूनियन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान और निर्मला सीतारमन जी ने लॉन्च किया है दो बुक्स, एक कुवी भाषा पे और एक देसी लैंग्वेज भाषा पे, इनमें से किस स्टेट में, जिससे कि जो ट्राइबल एजुकेशन है उस स्टेट की उसमें मदद मिलेगी। अगर इन भाषाओं में वो पढ़ाई करेंगे तो जाहिर सी बात है वो इन भाषाओं में पढ़कर बेटर पढ़ाई कर पाएंगे। तो उस इनिशिएटिव को शुरू किया गया है in the Orissa state university. उसका आंसर ऑप्शन टू रहेगा, दैट इज द करेक्ट जवाब। बाकी ऑप्शंस की बात करें तो भारत का जो पहला एआई स्कूल है वो केरल में बनेगा। सिमिलरली तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में हम तेलुगु लैंग्वेज डे ऑब्जर्व कर रहे हैं और ये ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त को दोस्तों जो है वो हम ऑब्जर्व कर रहे हैं। और मैंने पहले बताया यूसीसी यूनिवर्सल सिविल कोड जो है वो आपका उत्तराखंड में जो है वो उसे लागू करने का प्लानिंग चल रहा है। मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन ने रिलीज़ किया है state of emergency school education rural India report और ये शुरू किया है in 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 association with DIU, Transforming Rural India Foundation and Sambodhi Research and Communications Private Limited. According to इस दिस सर्वे कितने परसेंटेज बॉयज़ हैं जो ड्रॉप आउट करते हैं स्कूल को after completing the basic primary education? Well उसका संख्या सेवेंटी फाइव परसेंट का है।
गर्ल्स की बात करें तो गर्ल्स 65% आपका स्कूल ड्रॉप आउट करती हैं, तो गर्ल्स कंपैरेटिवली बेटर है in terms of not dropping out from schools after the primary education as per the rural education survey जो कि अभी हाल ही में पेश किया गया था। The first ever WHO traditional medicine global summit इनमें से किस स्टेट में आपका ऑर्गेनाइज हुआ था, जिसका थीम था towards health and wellbeing for all. ये समिट आपका जो है इसको ऑर्गेनाइज किया गया था गुजरात में। इनफैक्ट गुजरात में गांधीनगर में समिट हुआ था। गुजरात में ही जामनगर में जो एक global trans medicine global traditional medicine centre जो है उसको जामनगर में ही बनाया गया है। तो दो सिटीज़ हैं, एक तो गांधीनगर में इवेंट हुआ था, दूसरा जामनगर में जो पहला डब्ल्यू एच ओ का सेंटर है वो जामनगर में सेटअप किया गया है। स्पेन ने जीता है फीफा का women's football world cup by defeating Australia 1-0 in Sydney Australia. Sweden third rank पे फिनिश की है। स्पेन की जो आइताना बोनमाटी हैं उन्हें मिला है गोल्डन बॉल अवार्ड। सवाल है कि जो स्पेन की फुटबॉल टीम है इसको, इसका निकनेम क्या है, इसको हम किस और नाम से जानते हैं? तो उसका आंसर दोस्तों है option number four, that is La Roja. Red Devils आप कह सकते हो बेल्जियम को, या फिर अगर हम बात करें ईपीएल में, इंग्लिश प्रीमियर लीग में, तो हम कह सकते हैं मैनचेस्टर यूनाइटेड को। लेस ब्लूज जो हैं ये क्या होगा आपका, ये जवाब दीजिएगा। अजूरी जो है वो आपका इटली है, ठीक है। और टाइगर्स बेसिकली क्रिकेट का टर्म है, यहाँ पर बांग्लादेश की जो टीम है उसे हम टाइगर्स के निकनेम से भी जानते हैं। आपको बताना है लेस ब्लूज किस कौन सी टीम है, जर्मनी है, फ्रांस है, कौन सी टीम है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें। वर्ल्ड मस्कीटो डे हर साल ट्वेंटी अगस्त को ऑब्जर्व होता है और ये उस दिन इसलिए ऑब्जर्व करते हैं बिकॉज इसी दिन सर रोनाल्ड रॉस ने डिस्कवर किया था वो रिश्ता between mosquito and the transmission of malaria. पर ये किस साल उन्होंने इस थ्योरी को दिया था? वेल, ये 1897 में थ्योरी दी गई थी और 20 अगस्त उन्नीस सौ आठ, एटीन नाइन्टी सेवन में इस थ्योरी को प्रोपाउंड किया गया था। आ, क्या नाम है उस यूनिक वैरायटी ऑफ लोटस का जिसमें एक सौ आठ, हंड्रेड एट पेटल्स हैं, जिसको भारत के minister of science and tech Jitendra Singh ji ने लॉन्च किया है सी एस I R का जो एन बी आर आई लखनऊ की लैब है वहाँ पर। वेल, इस यूनिक लोटस का नाम दोस्तों जो है वो आपका नमो 108 है। बेसिकली इन्होंने इनॉग्रेट किया था यहाँ पर इसको। इसके अलावा उन्होंने एक अपैरल्स, कपड़ों का जो एक लाइन है फ्रोटस, उसको भी लॉन्च किया था, जिसमें आपका परफ्यूम का स्मेल भी है और लोटस से वो आपका दोस्तों जो है लोटस के स्मेल से वो, आ, वो बना हुआ है, लोटस के मटेरियल से वो बना हुआ है। The fourth G twenty digital economy working group and G twenty digital innovation alliance इनमें से किस शहर में आपका हुआ था? उस शहर का नाम दोस्तों जो है that is option number three, Bengaluru में वो इवेंट जो है उसे दोस्तों आपका किया गया था। तो उसका आंसर है option number three, that is Bengaluru. वहीं पर ये अलायंस जो है उसकी शुरुआत की गई थी, दोनों ही आपका, चाहे वो आपका डी ई डब्ल्यू जी हो या फिर D I, D I A हो, तो दोनों को ही बेंगलुरु में ही आपका शुरू किया गया था।
इनमें से वो कौन सी इंश्योरेंस कंपनी है जो भारत की पहली इंश्योरेंस कंपनी बनी है जिसने एक 24/7 इनबाउंड चैट सेंटर शुरू किया है, कॉन्टैक्ट सेंटर शुरू किया है with the toll free number one eight double zero two six seven nine zero nine zero. Well, इसको शुरू किया है आपके एस बी आई लाइफ ने। इनमें से वो कौन सी राज्य की सरकार, सुनिएगा ध्यान से, इनमें से वो कौन सी आपकी राज्य की सरकार है जिसने ऑनर किया है रतन टाटा, गौरी किर्लोस्कर को उद्योग रत्न, ये अवार्ड दिया है रतन टाटा को, और गौरी किर्लोस्कर को अवार्ड दिया उद्योगी रत्न अवार्ड, और साथ ही साथ सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सीईओ अदार पूनावाला को उद्योग मित्र का अवार्ड भी उसी स्टेट गवर्नमेंट ने दिया है। तो उसका आंसर है option number three, that is Maharashtra. Maharashtra सरकार ने ये चीज़ की है, उसने ही ये सम्मान इन तीनों लोगों को दोस्तों अभी हाल ही में दिया है। तो उसका आंसर ऑप्शन थ्री रहेगा, that is Maharashtra. Bharat petroleum corporation limited जो कि एक महारत्न कंपनी है, उसने इनमें से किस भारतीय खिलाड़ी को, किस इंडियन क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? वेल, उसका आंसर बहुत आसान है, option two, that is Rahul Dravid. Bernardo Arevalo, जिन्होंने अभी हाल ही में ग्वाटेमाला का चुनाव जीता है, प्रेसिडेंट चुनाव जीता है, वो इनमें से किस किस उनकी देश की करेंसी इनमें से क्या है? कैपिटल तो आसान है, कैपिटल यहाँ का है ग्वाटेमाला सिटी, लेकिन सवाल है कि करेंसी क्या है उस देश की, तो करेंसी आपकी जो है वो क्वेत्जाल है। बाकी ऑप्शंस की बात करें तो बीर करेंसी जो है वो आपकी इथियोपिया की है, लेव ऑलरेडी बता चुका हूँ रोमानिया की है, क्वेत्जाल करेंसी है ग्वाटेमाला सिटी की, रियल करेंसी जो है वो आपकी ब्राज़ील की है। और अगर हम यूरो को बात करें तो कई देश हैं यूरो में, आपके बहुत सारे देश आ जाएंगे, उसमें आपका इटली आ जाएगा, कई देश आ जाएंगे उसमें, स्पेन आ जाएगा, कई देश आ जाएंगे। तो यूरो तो ऑलरेडी कई देश की करेंसी है। वर्ल्ड सीनियर सिटीजन डे इनमें से किस दिन आपका दोस्तों जो है वो ऑब्जर्व किया जाता है? Twenty August, twenty first August, twenty second August, twenty third August या फिर ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त। तो ये जो डे है आपका इसे ऑब्जर्व किया जाता है ऑन ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त। अब बाकी दिनों की बात करें तो बाईस अगस्त याद करिएगा, is international day for commemorating the victims of acts of violence based on religion और बिलीफ आता है। बाकी तेईस अगस्त ऑलरेडी बता दिया हमारा नेशनल स्पेस डे है, और उनतीस अगस्त को तेलुगु लैंग्वेज डे है। बाकी इसी हफ्ते में बीस से चौबीस अगस्त होता है वर्ल्ड वाटर वीक, और इसका थीम है इस वाटर वीक का seeds of change innovative solutions for a water wise world. वो आपका इसी दौरान बीस से चौबीस अगस्त के दौरान किया जाता है। Ministry of road transport and development ने इंप्लीमेंट किया है नए कार असेसमेंट प्रोग्राम BNCAP को इनमें से किस डेट से? वेल, ये इंप्लीमेंट होंगे दोस्तों आपके फर्स्ट अक्टूबर से। तो ये जो भारत न्यू कार असेसमेंट का जो आपका प्रोग्राम है, जो कि रेट करेगा कार्स को, चेक करेगा उनके एक्सीडेंटल कैपेबिलिटी पे या उनके ओवरऑल सिक्योरिटी पर, तो BNCAP को इंडिया जो है वो फर्स्ट अक्टूबर से आपका दोस्तों लॉन्च करेगा।
The twentieth India ASEAN economic ministers meeting इनमें से सिमरांग में कहाँ पर की गई है? पहले मीटिंग इंडिया आसियान इंडिया की की गई है इन इंडोनेशिया, वहाँ पर इस मीटिंग को दोस्तों जो है वो किया गया है। इंडिया वैसे भी दोस्तों इन्वेस्टमेंट कर रहा है, इनफैक्ट इंडिया वैसे भी एक अमाउंट प्रोवाइड कर रहा है इंडोनेशिया को ताकि वहाँ पर जो मेडिकल ट्रीटमेंट का वेस्टेज है उससे कंट्रोल कर सके। तो उस उस लिहाज से ऑप्शन फोर इंडोनेशिया अपने आप इंपॉर्टेंट हो जाता है। Ministry of science and technology Jitendra Singh ने अनवेल किया है C S I R Prima E T one one, जो कि इंडिया का पहला इंडिजिनस इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिक ट्रैक्टर है। इसे डेवलप किया है सी एस I R के सेंट्रल मैकेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट ने। कहाँ पर इंस्टीट्यूट आपका सिचुएटेड है? सिचुएटेड है आपका दोस्तों दुर्गापुर वेस्ट बंगाल में। उसी ने इसको जो है वो आपका अभी हाल ही में दोस्तों जो है वो डेवलप किया है। यहाँ पर दोस्तों याद रखिएगा कि ये ये नाम पढ़ पढ़ लीजिएगा, प्राइम ई टी वन वन, ये इंडिया का पहला खुद का बनाया हुआ इलेक्ट्रॉनिक ट्रैक्टर है जिसको सी एस I R Durgapur ने अभी हाल ही में सेटअप किया है। International day for the remembrance of slave trade and its abolition of abolition 2023 कब होता है? पहले ये आपका 23 अगस्त को होता है, ऑलरेडी हम जान चुके हैं। बाकी वर्ल्ड फूड डे कब होता है? वर्ल्ड फूड डे आपका जो होता है वो सिक्सटीन अक्टूबर का होता है। यूथ डे कब होता है आपका? यूथ डे आपका ट्वेल्थ अगस्त को होता है। इंडिया का पहला बायोडाइवर्सिटी विलेज एटलस ऑफ मायम इनमें से किस राज्य में आपका लॉन्च किया गया है? उस राज्य का नाम है option number one, that is Goa. Goa में इसको शुरू आपका अभी हाल ही में किया गया है। इनमें से वो कौन सा स्टेट है जो बना है भारत का पहला स्टेट जो लॉन्च किया गया, जिसे लॉन्च किया है, जहां पर लॉन्च हुआ है इंडिया का पहला आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन का माइक्रोसाइट। पहले माइक्रोसाइट आपका एजॉल में, मिजोरम में ये माइक्रोसाइट जो है वो बनाई गई है। तो उसका आंसर है option number one, that is Mizoram. Professor K Vijay Raghavan को अपॉइंट किया गया है the head of a nine member committee to redefine which organisation, कैसे उस ऑर्गेनाइजेशन को बेटर कर सकें, इंप्रूव कर सकें। वेल, इसका आंसर है option two, that is DRDO. DRDO ये कारनामा जो है वो करेगी। तो इसका आंसर है option number two, that is defence research development organisation, उसको रीडेवलप करने, रिडिफाइन करने के लिए ये नाइन मेंबर कमेटी जो है वो बनाई गई है। इसरो के बारे में प्लीज़ पढ़ लीजिएगा। सिंगापुर के जो सैटेलाइट है उनको लॉन्च किया है, आदित्य एल वन पढ़ लीजिएगा, चंद्रयान थ्री पढ़ लीजिएगा। इसके अलावा लीगो करके एक ऑब्जर्वेटरी है, उसके उसके मद्देनज़र भी इसरो अपने आप इंपॉर्टेंट हो जाता है, उसको भी प्लीज़ आप लोग ज़रा पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलो अब आते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पर। मैरिड इंटरनेशनल ने इनमें से किस बैंक के साथ टाई अप किया है for launching India's first ever co branded credit hotel credit card? Well, ये एच डी एफ सी बैंक के साथ इनके कोलैबोरेशन में इसको लॉन्च किया गया है। According to the S B I Ecowrap report, India का जो पर कैपिटा इनकम है वो इंक्रीज करेगा कितने लाख तक in 2047 from 2 lakh rupees in financial year 23। Well, ये अमाउंट रहेगा आपका at option 3, that is 14.9 lakh rupees आपका पर कैपिटा इनकम जो है वो रहने वाला है। उलिया Eric Morelli, the CEO of Miss World, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उन्होंने बताया कि इंडिया में इस स्टेट में ये मिस वर्ल्ड 75 एडिशन जो है वो आपका होने वाला है। तो सवाल है कौन से स्टेट में या कौन से यूटी में ये इवेंट आपका होगा, तो उसका आंसर दोस्तों जो है वो आंसर है option number 2, that is Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir में ये इवेंट को दोस्तों जो है वो आपका होस्ट कराया जाएगा। चोकुआ राइस जो है, जो कि एक मैजिक राइस है इनमें से किस स्टेट की, जिसे वहाँ आपका कहा लोकल राइस है, जिसे अभी हाल ही में जीआई टैग दिया गया है, तो उस राइस का नाम है दोस्तों आपका असम में वो राइस है, that is the Chokua rice. India ने अभी हाल ही में इनमें से किस पर्टिकुलर स्टेट के, किस पर्टिकुलर कंट्री के साथ एमओयू साइन किया है फॉर सिविल एविएशन? पहले एमओयू जो है वो न्यूजीलैंड के साथ अभी हाल ही में इंडिया ने साइन किया है। uh, इनमें से वो कौन सा एयरक्राफ्ट है which is a result of Israel's defence ministry's ground breaking progress, जो कि एडवांसमेंट है उनकी कैपेबिलिटी मिलिट्री के तौर पर। uh, ये एक इंटेलिजेंस गैदरिंग एयरक्राफ्ट है जो कि रेवोल्यूशनाइज करेगा इसराइल की डिफेंस स्ट्रैटेजी को with cutting edge technology and capabilities. Well, उसका नाम है आपका O R O N, that is Oron. Similarly दोस्तों इनिकियोस की बात करेंगे तो ग्रीस में एक्सरसाइज हुई है आपकी मिलिट्री एक्सरसाइज, और इसमें इंडिया ने भी आप पार्टिसिपेट किया। बाकी आर्टेमिस यूएस का नासा का स्पेस मिशन है, मून स्पेस मिशन है एंड बियॉन्ड, और इसमें इंडिया को भी ऐड करने की बात की गई है। बाकी दोस्तों अरियाना करके आपका फ्रेंच कोरू में एक आपका स्पेस स्टेशन है जहां से आदित्य एल वन के जो रीडिंग्स हैं उसको मॉनिटर किया जा रहा है, तो उस वजह से अरियाना भी आपका न्यूज़ में है। International day for people of African descent इनमें से कब होता है? तो ये डे आपका दोस्तों जो होता है वो थर्टी फर्स्ट अगस्त के दिन हम इसको जो है वो ऑब्जर्व करते हैं। तो उसका आंसर है option number 1, thirty first of August. President Draupadi Murmu ने अभी हाल ही में एक पोस्टल स्टैम्प रिलीज किया है इन द मेमोरी ऑफ दादी प्रकाशमणि। ये इनमें से किस संगठन की आपकी अध्यक्षा थी? संगठन का नाम है, दुनिया की सबसे बड़ी संगठन है फॉर वुमेन लेड एनजीओ, जो कि है आपका ब्रह्मा कुमारीज, माउंट आबू राजस्थान में इसके हेडक्वार्टर्स हैं। इंटरनेशनल व्हेल शार्क डे इनमें से कब होता है? ये डे आपका दोस्तों हर साल 30 अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। इनमें से कौन सा बैंक है जिसने लॉन्च किया है इंडिया में पहली बार Aadhaar based enrolment for social security scheme, जहां पर आप आधार के बेस पर आप अलग-अलग योजनाएं हैं, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना या फिर सुरक्षा बीमा योजना या फिर अटल पेंशन योजना, उसको आप अवेल कर सकते हैं इनके कस्टमर सर्विस पॉइंट से, और उस बैंक का नाम एसबीआई है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में एक पैनल बनाया है अंडर फॉर्मर प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद। ये पैनल के में वन, वन नेशन वन इलेक्शन की बात डिस्कस की जाएगी। नाइन मेंबर्स का, ये सॉरी एट मेंबर्स का पैनल है। पहली बार ये प्रपोजल इलेक्शन कमीशन ने कब दिया था? ये प्रपोजल दिया था 1983 में।
एनसीईआरटी को डेजिग्नेट किया गया है as a deemed to be university और ये अनाउंस किया गया सिक्सटी थर्ड फाउंडेशन डे पर। इसी दिन एक AI based play based teaching model को जारी किया गया है for class from age three to eight, जिसका इस्तेमाल आंगनबाड़ी में किया जाएगा फॉर बेटर टीचिंग। उस पर्टिकुलर मॉडल का नाम क्या है? उसका नाम है आपका जादुई पिटारा। रशिया ने अभी हाल ही में इस्लामिक Banking को शुरू किया है ताकि नए कस्टमर्स को Banking सिस्टम के अंदर ला सकें। इस्लामिक Banking बेसिकली बेस्ड है ऑन द शरिया लॉ। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है with respect to Islamic banking? आपके सामने पांच ऑप्शंस हैं। देखिए, इनकरेक्ट पहला स्टेटमेंट ही है बिकॉज इंटरेस्ट रेट जैसी कोई चीज़ होती नहीं है इस्लामिक Banking में, उसे गलत माना गया है इस्लामिक Banking में, इसीलिए बाकी सारे स्टेटमेंट सही हैं, लेकिन ये स्टेटमेंट आपका गलत है। अभी हाल ही में यूजीनियो लेमोस को दिया गया है Ramon Magsaysay award for his contributions. कैसे उन्होंने यंग टिमोरीज व्यूज, नेचर और सराउंडिंग्स को लेकर उन्होंने कैसे uh, बदलाव किए हैं। सवाल है टिमोर लेस्ते का करेंसी क्या है? करेंसी दोस्तों है आपकी यूएस डॉलर। इनमें से वो कौन सा बैंक है जो भारत का पहला पब्लिक सेक्टर बैंक है जिसने एनेबल किया MSME loans, MSME to get instant loans using GST invoices? उस ऐप का नाम है जीएसटी सहाय और पीएनबी ने उस चीज़ को आपका अभी हाल ही में दोस्तों जो है वो लॉन्च किया है। आ, इनमें से वो कौन सी कंट्री है जो बना है भारत दुनिया की पहली कंट्री जिसने एक सेवन मिनट का कैंसर ट्रीटमेंट जैब बनाया है? वेल, उस कंट्री का नाम है आपका इंग्लैंड। वहाँ पर थर्टी मिनट लगते थे कैंसर ट्रीटमेंट का ड्रिप चढ़ने में, अब वो सात मिनट में हो जाएगा। तो बहुत कमी आ गई है एक तरह से इन टर्म्स ऑफ कम टाइम स्पेंड करना पड़ेगा कीमोथेरेपी में, स्पेसिफिकली इंग्लैंड के अंदर कैंसर पेशेंट्स को। इनमें से कौन सा देश है जो होस्ट करेगा, इनमें से कौन सा देश है जो होस्ट करेगा पहला ग्लोबल इंडिया एआई 2023 एडिशन को अक्टूबर में? वेल, उस देश का नाम इंडिया है। आ, इनमें से वो क्या नाम है फाइनल प्रोजेक्ट 17A स्टेल्थ फ्रिगेट का जिससे लॉन्च किया जाएगा at Mazagon docks in Mumbai in on September one? Well, उसका नाम दोस्तों है आपका महेंद्र गिरी। भदरवाह राजमा को अभी हाल ही में जीआई टैग दिया गया है इनमें से किस स्टेट के लिए? उस स्टेट का नाम आपका जम्मू एंड कश्मीर है। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने अभी हाल ही में टाई अप किया है इनमें से किस कंट्री के शिपयार्ड के साथ, और उनके साथ मिलकर कैपेसिटी बिल्डिंग की जाएगी और कंस्ट्रक्शन किया जाएगा शिप्स का उस देश के लिए। वेल, कीनिया शिपयार्ड लिमिटेड के साथ ये कोलैबोरेशन अभी हाल ही में दोस्तों आपका किया गया है। तो दोस्तों इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी के साथ हमने अगस्त और सितंबर का जो भी चार दिन है वो ख़त्म कर दिया है। बाकी कल आ, कल फाइव है तो फाइव से लेकर एट में जो पिछले तीन से चार महीने उनको भी हम कवर कर देंगे। जाहिर सी बात है क्वेश्चंस के नंबर बढ़ जाएंगे और आपको और समय देना पड़ेगा उनको प्रिपेयर करने के, लेकिन अगस्त पूरा पढ़ लीजिएगा। मैंने करीब अगस्त में कराए हैं आपको सौ क्वेश्चन से ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट लगे मुझे। बाकी हम हर एक स्टेट को हर एक हर हर एक जो, जो आपका मंथ है उसको और क्वेश्चंस को लेकर आपके सामने आएंगे। Thank you so much everyone and take care. मुलाकात करते हैं अब आपसे हम कल। Bye bye guys, thank you so much. देखते रहिए explain by Kush Pandey and thank you so much guys, bye bye. दोस्तों आप सबका स्वागत है हमारे आज के सेट फोर में, और आज हम कराएंगे hundred questions from the month of July. July पूरा आज हम काफ़ी हद तक कवर कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आपको सेशंस पसंद आ रहे हैं तो सेशंस को लाइक कीजिएगा और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं, क्वेश्चन वन पे आते हैं। एक बड़ा बदलाव आया है जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट और एडीबी जो है उन्होंने एक लोन एग्रीमेंट साइन किया है 200 मिलियन डॉलर्स का, और ये फाइनेंसिंग दी जाएगी इनमें से किस स्टेट के सेकेंडरी टाउन्स के डेवलपमेंट सेक्टर के लिए। वेल, ये अग्रीमेंट है 200 मिलियन डॉलर्स का और ये किया जाएगा in option number one Rajasthan. Rajasthan में ये पैसा निवेश किया जाएगा ताकि जो उसके सेकेंडरी टाउन्स है apart from the tier one towns वहाँ पर इस पैसे का इस्तेमाल किया जाएगा। तो उसका आंसर ऑप्शन नंबर वन रहेगा। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट एक बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है in fostering economic growth and improving the overall wellbeing of communities, ये यहाँ कहा गया है। इसीलिए द इंडियन गवर्नमेंट ने इनमें से किसके साथ पार्टनरशिप में एक ट्रांसफॉर्मेटिव प्रोजेक्ट लॉन्च किया है बिहार में, जहां पर उस प्रोजेक्ट का नाम है द बिहार रोड प्रोजेक्ट, जिस जिसके थ्रू जिसके तहत 265 किलोमीटर्स जो स्टेट के हाईवेज हैं उनको अपग्रेड किया जाएगा और साथ ही में उनको क्लाइमेट डिजास्टर रेजिलिएंट डिज़ाइंस के तौर पर रोड सेफ्टी एलिमेंट्स के, के को फोकस करके उन्हें बनाया भी जाएगा। तो वो कौन सा संगठन जिसके साथ ये काम हुआ है? कई लोगों का कल सवाल आया सर इसको हिंदी में कराइए, बिल्कुल करा दूंगा, बस आप सेशन देखते रहिए। दूसरी बात, इतने ऐसे ही क्वेश्चंस आपके आते हैं इतने स्टेटमेंट टाइप के। आंसर इसका है ऑप्शन टू आईएडीबी। पहला आंसर भी आपका राजस्थान था, वहां भी एडीबी था, और बिहार स्टेट गवर्नमेंट ने भी स्टेट हाईवेज के लिए एडीबी के साथ ही टाई अप आपका किया है। स्पेसएक्स जो कि एक विजनरी एंटरप्रेन्योर एलॉन मस्क की संस्था है, उसने इतिहास रचा है जब उसने दुनिया का सबसे बड़ा प्राइवेट सैटेलाइट टू स्पेस भेजा है जुलाई सत्ताईस को। ये सैटेलाइट्स का नाम क्या है जिसे डेवलप किया है मैक्सर टेक्नोलॉजीज ने, और ये एक ब्रेक थ्रू है in terms of communication satellites, और ये एक इंप्रेसिव साइज का है, साथ ही साथ इसकी टेक्नोलॉजी भी और उसे काफ़ी बेहतर है। तो उस सैटेलाइट का दोस्तों नाम क्या है? उसका नाम है आपका जुपिटर थ्री। सत्ताईस जुलाई को ही भारत के minister and minister of cooperation, home minister and minister cooperation Amit Shah ji, उन्होंने एक इनिशिएटिव की शुरुआत की है। जो इनिशिएटिव का मेन मकसद है इंडिया के जो साढ़े छः लाख जो विलेज हैं across nine state and seven territories, उनके लिए उनका उनको एम उनको कल्चरली मैप करना। तो वो कौन सा इनिशिएटिव है जिसको अमित शाह जी ने लॉन्च किया है? उस इनिशिएटिव का दोस्तों नाम है मेरा गांव मेरी धरोहर। तो जो हमारा टूरिज्म कल्चर का मंत्रालय है वो कोशिश करेगा इन सारे गांवों को कल्चरली मैप करना, ताकि एक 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 पूरी तरीके से हमें आइडिया लगे in terms of the of the diverse culture जो इंडिया के अंदर पाया जाता है।
आरबीआई ने मैकिन्से और इनमें से किसको चूज किया है फॉर यूजिंग एआईएमएल? ये मैंने कल सवाल आपसे पूछा था। इसका आंसर है आपका ऑप्शन, इसका आंसर ऑलरेडी आपने बता दिया था मुझे, that is option 3, that is Accenture. तो जो सुपरविजन है, रेगुलेशन है बैंक्स एंड बीएफसीज का, उसके लिए जो एआईएमएल, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग का जो एक समागम है, उसे करने के लिए आरबीआई ने मैकिन्से और एक्सेंचर के साथ टाइप किया है। अभी हाल ही में जो गोवा बेंच है बॉम्बे हाई कोर्ट की, उसने गोवा गवर्नमेंट को कहा है इनमें से किस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को और उसके रीजन्स को mention in the NTCA act कि उन्हें अब आप एक टाइगर रिजर्व के तौर पर उन्हें एक वर्क करें और उनकी प्रिपरेशन कराएं, तो कितने और 3 महीनों के अंदर ये सारा काम आपका हो जाए। वेल, उसका आंसर है मादेई। देखिए बाकी सब में सलीम अली तो ठीक है, Salim Ali bird sanctuary national park तो ऑब्वियसली बात है, एक आपका है जम्मू कश्मीर में, एक आपका गोवा में है, लेकिन आंसर यहाँ पर रहेगा मादेई का जो आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसे ये चेंज करना चाहते हैं और they want to convert it into a tiger reserve. अभी इंडिया में इस समय 54 टाइगर रिजर्व्स पाए जाते हैं। यूएस के साथ इनमें से कौन सा देश है जिसे इनवाइट किया गया है, जिसे इनिशिएट किया है दी तालिस्मान सेबर जॉइंट एक्सरसाइज, जो कि एक बहुत ही बड़ा लार्ज स्केल का एक शो है ऑफ यूनिटी एंड फोर्स, जिसमें 30,000 ट्रूप से ज़्यादा पार्टिसिपेट करेंगे और इन दो देशों के अलावा 11 कंट्रीज और पार्टिसिपेट करेंगी और ये हर 2 साल पे कराया जाएगा। और इस साल कहा जा रहा है ये लार्जेस्ट एवर गैदरिंग है ऑफ मिलिट्री पर्सनल एवर। तो क्वेश्चन यहाँ पर आपसे बहुत बेसिक सा है कि कौन से वो दो देश हैं जिसने इनिशिएट किया है इस तालिस्मान सेबर एक्सरसाइज को। वेल, आंसर है इसका ऑस्ट्रेलिया एंड द यूएस। इन्होंने मिलकर ये जो है इनिशिएटिव वो लिया है, ठीक है। हाँ, इंडिया और यूएसए की बात करें तो टाइगर ट्रायम्फ आपको याद रखना है, वज्र प्रहार आपको याद रखना है, ठीक है। मालाबार में इंडिया भी पार्टिसिपेट करता है, जापान भी है, ऑस्ट्रेलिया भी है और यूएसए भी है, तो उसको भी आपको याद रखना है। तो सिमिलरली इंडिया यूके की बात करें तो अजय वॉरियर है, है ना, वो भी इंडिया यूके का एक बहुत ही पॉपुलर एक्सरसाइज है। Semicon India 2023 is all set to emerge as a prestigious platform, और ये इंडिया की जो सेमीकंडक्टर डोमेन की जो एक प्रावेश है उसको सेलिब्रेट करेगा। ये इंडिया में कहाँ पर हुआ जुलाई 28 को? आपके सामने 5 ऑप्शंस हैं। वेल, ये सेमिकॉन इंडिया समिट आपका गांधीनगर में हुआ। दोस्तों अभी गांधीनगर में ग्लोबल जो ट्रेडिशनल मेडिसिन का समिट है वो भी आपका गांधीनगर में हुआ, जिसको लेकर अभी कुछ दिन पहले गुजरात डिक्लेरेशन को भी जारी किया गया है, जो कि आउटकम है ऑफ द समिट, जो कि अभी अगस्त महीने में टेलीमेडिसिन का समिट जो गांधीनगर में कराया गया था, तो उस वजह से भी न्यूज़ में है। जामनगर आपका न्यूज़ में है बिकॉज जामनगर में जो ग्लोबल सेंटर है फॉर ट्रेडिशनल मेडिसिन वो जामनगर में ही सेटअप किया गया है।
The fifth helicopter and small aircraft summit जो शेड्यूल्ड है जुलाई 25 को शेड्यूल था, हुआ उस दिन, वो एक बड़ा इवेंट है भारत के सिविल एविएशन जर्नी में। और ये कौन सा ऐतिहासिक शहर में हुआ आपका और इसकी अनाउंसमेंट की थी by the ministry of civil aviation. Well, ये समिट आपका हुआ दोस्तों खजुराहो में, जो कि एमपी में है। खजुराहो अपने टेम्पल्स के लिए, एंशिएंट टेम्पल्स के लिए, अपने केव्स के लिए काफ़ी फेमस है। तो उसका आंसर है option number two, that is Khajuraho. मैं यहाँ पर एलोरा अजंता की बात नहीं कर रहा, खजुराहो की बात कर रहा हूँ जो कि एमपी में आपका मौजूद है। इनमें से कौन सी स्टेट की कैबिनेट है जिसने एक रिसेंटली एक सिग्निफिकेंट डिसीजन लिया है जिससे जो एग्रीकल्चर सेक्टर है उसको इम्प्रूव करने के लिए 5700 करोड़ रुपीस का यूज़ किया जाएगा, जिसके अंडर वो एक इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम को लॉन्च करेगा या सब्सिडी स्कीम को लॉन्च करेगा, जिससे जो फाइनेंशियल सपोर्ट फार्मर्स को है वो दिया जाएगा। सब्सिडी मतलब होता है जब हम कम पैसे लेते हैं या छूट देते हैं, और सबवेंशन मतलब होता है कि गवर्नमेंट सपोर्ट। जैसे कि मान लेते हैं सेवन परसेंट का इंटरेस्ट रेट एक फार्मर को देना है तो दो परसेंट सरकार देगी, पाँच परसेंट ही उस फार्मर को उस लोन पर देना पड़ेगा। तो उसको सबवेंशन मिल गया उस लोन पर, जिससे कि उसके लिए लोन रीपे करना या फिर लोन लेना बहुत आसान हो जाएगा। तो वो स्टेट का नाम है option two, that is Orissa. Orissa में इस प्रक्रिया को, इस इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम को जो है वो स्टार्ट आपका किया गया है। ये खास तौर पे फार्मर्स के लिए स्कीम जो है उसे बनाया गया है। इनमें से कौन से स्टेट में एक सिग्निफिकेंट स्टेप लिया गया है जिससे कि जो गिग वर्कर्स हैं उनके वेलफेयर की बात की जाएगी, जिसके लिए एक platform based gig workers bill 2023 को टेबल किया गया है वहां की विधानसभा में। वेल, इसका आंसर राजस्थान रहेगा। दोस्तों गिग वर्कर्स क्या होते हैं, अगर मैं आसान भाषा में बताऊं तो आप जोमैटो, ब्लिंकिट यूज़ करते होंगे या फिर अमेजन यूज़ करते होंगे। तो जो लोग टेम्प्रेरी काम करते हैं, इनफैक्ट छोटे मोटे काम करते हैं, जो कॉन्ट्रैक्चुअल काम होते हैं जिसमें पैसा काफ़ी कम होता है, उन्हें हम गिग वर्कर्स कहते हैं। राजस्थान में भी और कई एरियाज़ में ऐसा देखा गया कि उनका वेलफेयर पर काम नहीं होता। इनफैक्ट क्योंकि वो ऑर्गेनाइज्ड लेबर में नहीं आते हैं, in fact they are on the margins of unorganised and organised labour, इसलिए उनको लेकर राजस्थान में ये बिल जो है उसे जुलाई में टेबल किया गया। इनमें से कौन से शहर का एक डायमंड बोर है, बोर्स है, बोर्स क्या होता है, बोर्स हम कह सकते हैं एक्सचेंज, ठीक है। बोर्स बेसिकली लिया गया है फ्रॉम बोर्जुआजी, बोर्जुआजी मतलब होता है कॉमन मैन, ठीक है। और बोर्स क्या होते हैं, जहां पर लोग एक्सचेंज कर सकते हैं। तो कौन सा वो डायमंड एक्सचेंज है जो दुनिया का सबसे बड़ा ऑफिस स्पेस है एक सिंगल प्रोजेक्ट में, जो कि इतिहास रचेगा और भारत के प्राइम मिनिस्टर जो है वो इसको इनॉग्रेट करेंगे इस साल नवंबर 21 को। और ये प्रोजेक्ट एक टेस्टामेंट है भारत के एंटरप्रेन्योरियल स्पिरिट का। और साथ ही साथ देखिए ऑप्शन में आपके सूरत के डायमंड इंडस्ट्री का, तो जाहिर सी बात है ये आपके सूरत में है। खैर डायमंड की जब हम बात करेंगे तो एक ही नाम आना भी चाहिए जो कि इंडिया की डायमंड सिटी भी है, और वो आंसर आपका रहेगा option number two, that is Surat.
इनमें से वो कौन सा स्टेट है जो अपने रिच मिनरल्स के लिए जाना जाता है और उसका एक सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन है इंडिया के इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में, वो अब गियर अप कर रहा है for a transition towards sustainability and a low carbon economy. State department जो फॉरेस्ट एनवायरनमेंट क्लाइमेट चेंज का है उसने रिलीज किया है एक डॉक्यूमेंट जहां पर 2070 तक वो स्टेट जो है वो कार्बन न्यूट्रल हो जाएगा। जैसे कि इंडिया का भी वर्जन 2070 का है और उस स्टेट के इंडिया के अंदर भी कहा है कि 2070 तक वो अपने आप को कार्बन न्यूट्रल कर देगा। तो वो कौन सा आपका स्टेट है? उस स्टेट का नाम है option number 2, that is Jharkhand. जब हम मिनरल्स की बात करेंगे तो झारखंड को ही जनरली हम टिक करेंगे। इनमें से कौन सा वो स्टेट गवर्नमेंट है जिसने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को अडॉप्ट करने के लिए एक नई पहल शुरू की है, जहां पर वो कस्टमर्स को कहेगा कि अगर वो ई व्हीकल्स परचेज करते हैं अक्टूबर 14 से आफ्टर अक्टूबर 14 2022, जो जिन्होंने परचेज किए हैं उनको फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जाएगा फॉर द एनवायरमेंटल चॉइस। तो जो जो लोग इस तारीख के बाद जिन्होंने परचेज किया होगा उनको फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जाएगा। वेल, उस स्टेट का नाम मेरा स्टेट है, वो स्टेट है आपका option 2, that is Uttar Pradesh, वहां पर ही होगा। अ, वैसे दिल्ली सरकार ने भी कहा था, लेकिन अगर ये पर्टिकुलर डेट आएगी और इस समय एक ही स्टेट ने ऐलान किया था तो वो आंसर उसका ऑप्शन 2 रहेगा, that is Uttar Pradesh. Director General Rakesh Pal has assumed the position of the 25th DG of which of the following, और uh, कौन सी वो आपका अर्धसैनिक बल है? वेल, उसका आंसर है आईसीजी, इंडियन कोस्ट गार्ड के वो डीजी के तौर पर उन्होंने अपना पदभार संभाला है। इनमें से वो कौन सी पॉलिसी थिंक टैंक है भारतीय सरकार की जिसने अभी हाल ही में एक नया फ्रेमवर्क जिसका नाम है TCRM matrix, techno commercial readiness and market maturity matrix, उसको लॉन्च किया है। ये मैट्रिक्स जो है ये एक पैरामीटर है, एक एनालिसिस है ऑफ टेक्नोलॉजी कमर्शियल रेडीनेस की क्या हमारा मार्केट जो है वो इतना रेडी है टेक्नोलॉजी और मार्केट को बैलेंस बनाने में और उसको कमर्शलाइज करने में। तो उसको लेकर जो थिंक टैंक है उसका नाम नीति आयोग है। मध्य प्रदेश सरकार ने अभी हाल ही में जो शिक्षा की क्वालिटी है, गुणवत्ता है, उसको इम्प्रूव करने के लिए एक एजुकेशन इनिशिएटिव को लॉन्च किया जिसका नाम है सीएम राइज स्कूल्स। ठीक है, इसकी जानकारी दी है वहां के मुख्यमंत्री ने सब, और ये शुरू हुआ आपका शाजापुर डिस्ट्रिक्ट में। इस मुहिम के तहत हाउ मेनी स्कूल्स और how many CM rise schools आपके बनाए जाएंगे। अगर आपको याद रखना है तो पीएम राइज करके भी था, यहाँ पर स्कूल्स फॉर राइजिंग इंडिया करके था, पीएम श्री सॉरी, और यहाँ पर सीएम राइज नाम दिया हुआ है। तो टोटल में 9000 ऐसे स्कूल्स को जो कि आदर्श होंगे मध्य प्रदेश के अलग अलग स्कूल्स के लिए, उनको यहाँ पर जो है वो सेटअप आपका किया जाएगा।
दी चाचिन ग्रेजिंग फेस्टिवल अभी हाल ही में न्यूज़ में था और ये फेस्टिवल तवांग रीजन में किया गया। ये दो दो दिन का फेस्टिवल था जहां पर ग्रेजियर्स पूरे रीजन से आए थे और अपना जो उनका ऑक्यूपेशन है उसको यहाँ सेलिब्रेट किया। ये जो फेस्टिवल है आपका चाचिन ग्राजिंग, ये फेस्टिवल इनमें से कहाँ होता है? ये फेस्टिवल दोस्तों आपका होता है option number two, that is Arunachal Pradesh में ये फेस्टिवल आपका जो है वो ऑब्जर्व किया जाता है। इंडिया और इनमें से वो कौन सा कंट्री है जिन्होंने एक एमओयू साइन किया है और इनका एम है ऑफ एस्टैब्लिशिंग अ फ्रेमवर्क, एक ढांचा, एक, एक मैकेनिज्म ट्रेड सेटलमेंट का अपने अपने करेंसीज में और अपनी करेंसीज को एक और अपने ट्रांजैक्शंस को एक फास्ट पेमेंट सिस्टम से लिंक करना। तो इंडिया ने अग्रीमेंट किन के साथ किया है जहां पर एक दूसरे करेंसी में फास्टर ट्रेड आपका हो सकेगा? आंसर इसका ऑप्शन टू रहेगा, दैट इज यूएई। बहुत ही कॉमन है। इनफैक्ट सीबीडीसी को लेकर भी बात हुई है कि कैसे जो डिजिटल करेंसी इंडिया की है और जो यहाँ करेंसी है आपकी सेंट्रल बैंक यूएई करेंसी, कैसे उनको भी हम इंटरलिंक कर सकते हैं। इंडिया और इनमें से कौन सा वो कंट्री है जिसने कोलैबोरेशन किया है एरोनॉटिकल टेक्नोलॉजीज में और ये एक जॉइंट डेवलपमेंट है दोनों के बीच, ताकि दोनों लोग जो एयरक्राफ्ट इंजन हैं जो कंबैट में यूज होते हैं उनमें और engines for the Indian multi role helicopter M I M R H में उन, उनको और इम्प्रूव कर सके, उसके लिए अग्रीमेंट हुआ है। ये इंडिया दोस्तों, इंडिया और फ्रांस ने अग्रीमेंट जो है वो अभी हाल ही में आपका दोस्तों किया है। वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे के दौरान उस मौके पर भारत के minister of state for skill development and entrepreneurship Rajeev Chandrasekhar ji, उन्होंने पहला बैच इनमें से किसका आर्ट प्रोडक्ट्स का एक्सपोर्ट के लिए जारी किया है। इनिशिएटिव पार्ट है of the Namda project implemented under the Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana. तो यहाँ पर भी नाम और क्वेश्चन में ही आ गया आपका। ये नमदा जो क्राफ्ट है, जो भारत का एक कल्चर हेरिटेज है, और उस क्राफ्ट को लेकर उसके एक्सपोर्ट का जो पहला बैच है उसको एक्सपोर्ट के लिए फ्लैग ऑफ किया है भारत के मिनिस्टर ऑफ स्टेट ने। अभी हाल ही में एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स रिपोर्ट 2022 को नीति आयोग ने इशू किया है। यहाँ पर एक तो सवाल ये बन गया कि which is that particular organisation जिसने एक्सपोर्ट प्रिपेयर्ड इंडेक्स को जारी किया है, तो उसका आंसर क्या रहेगा? नीति आयोग, ठीक है। आ, और उस रिपोर्ट में टॉप पे नंबर वन स्टेट कौन सा है, बिकॉज बाकी स्टेट्स आपके महाराष्ट्र, कर्नाटका और गुजरात हैं। नंबर वन स्टेट रैंक पे स्टेट जो है वो आपका तमिलनाडु है। uh, इनमें से वो कौन सा शहर है जहां पर global food regulator summit organise किया जाएगा और ये पहली बार ये समिट जो है उसे इंडिया में, इंडियन कैपिटल में, इंडिया में इनफैक्ट ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। फसाई जो है वो इस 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 फेस्ट इस समिट को ऑर्गेनाइज कर रहा है और ये समिट आपका जुलाई बीस इक्कीस को किया गया। तो जाहिर सी बात है नेशनल कैपिटल पहली बार हो रहा है, तो कैपिटल क्या है हमारा, दिल्ली में इसको जो है वो आपका ऑर्गेनाइज किया गया। इनमें से वो कौन सा कंट्री है जिसने हाल ही में एक मिसाइल टेस्ट आपका किया है और अनवेल किया है लेटेस्ट वेपन्स जिसका नाम है वासोंग 18।
ये एक इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है जो कि सिग्निफिकेंस है बिकॉज ये उस देश की पहली मिसाइल है जो सॉलिड प्रोपेलेंट्स का यूज़ कर रही है। वेल, uh, बहुत बहुत मुद्दतों से इस मिसाइल को बनाया है और इसको बनाया है नॉर्थ कोरिया ने। तो अगर हवासोंग 18 की बात करेंगे तो हम यहाँ पर नॉर्थ कोरिया का मेंशन करेंगे। Ministry of skill development and entrepreneurship ने एक इनोवेटिव एआई ट्रेनिंग प्रोग्राम जिसका नाम एआई फॉर इंडिया 2.0 उसको आपका लॉन्च किया है। ये फ्री ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम है जिसका मेन एम है युवाओं को इक्विप करना एसेंशियल स्किल्स के साथ जो एआई में होते हैं। ये प्रोग्राम को वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे के दिन लॉन्च किया गया है। तो ये दिन आपका किस दिन पड़ता है? इतना लंबा सवाल पूछा, सवाल एक ही पूछा मैंने आपसे, world youth skills day, answer उसका 15 जुलाई है। Uh, मेरी आपसे टिप है जो लोग तैयारी कर रहे हैं आरआरबी पीओ क्लर्क की, बेटा सवाल जल्दी पढ़ने की कोशिश करो। आप जब मॉक टेस्ट दो ना, टाइम मुझे पता है टाइम कम बचा है, लेकिन कोशिश करो कि सवाल पढ़ के जल्दी कॉम्प्रिहेंड कर लो। अगर ये हैबिट अभी नहीं बनी है तो आने वाले पेपर से पहले हैबिट बना लो कि कितनी जल्दी आप सवाल कॉम्प्रिहेंड कर सकते हो, क्योंकि जीए में खासतौर पे कई सवाल बड़े लंबे चौड़े होते हैं, लेकिन सवाल आपसे बहुत ही सिंपल पूछता है। या फिर एक, एक बहुत ही वियर्ड सी चीज़ होती है कि जो मैंने पढ़ा होता है या आपने पढ़ा होता है वो सारा कुछ क्वेश्चन में होता है और उससे ही कुछ घुमा के कुछ डिफरेंट क्वेश्चन ही आपसे पूछते हैं। तो कुछ ऐसा ही ये सवाल मैंने यहाँ फ्रेम किया है जहाँ पर बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था इतना जानकारी देने के बाद, एंड दैट इज 15 जुलाई को ये वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे आपका होता है। अभी हाल ही में इंडिया और इनमें से किस देश ने एक इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल डायलॉग जो है उसको बनाया है, जो कि एक सिग्निफिकेंट स्टेप है towards strengthening cooperation and fostering a shared understanding on global issues जो कि दो देशों के बीच है। और ये अनवेल किया गया during the G twenty finance ministers and central bank governors meeting. ये प्लेटफॉर्म ऑफर करता है अपॉर्चुनिटी इंडिया और इंडोनेशिया को to collaborate on economic and financial terms. अगर आप सवाल पढ़े होते तो आंसर आ जाता। आंसर क्या है आपका? Option number 3, that is Indonesia. उनके बीच एक इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल डायलॉग जो है उसको इंडिया और इंडोनेशिया ने लॉन्च किया है। भारतीय आर्मी का एक कंटिंजेंट जो है वो एक जर्नी पे गया है इनमें से किस देश में, जहां पर जो 15 एडिशन है ऑफ नोमैडिक एलिफेंट 2023 उसमें पार्टिसिपेट करेगा। तो ये इंडिया गया है कहां पर? मंगोलिया, वहां पर वो गया है और वहां पर दोस्तों जो है वो पार्टिसिपेट करेगा। भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इतिहास रचा है जब वो भारत के पहले प्रधानमंत्री बने हैं जिन्हें दिया गया है the grand cross of the legion of honour. ये इनमें से किस देश का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है? पहले उस देश का नाम है option number 3, that is France. France का ये सर्वोच्च सम्मान है जो उनकी विजिट पर मोदी जी को दिया गया। अभी हाल ही में इनमें से किस देश ने एक major supplier of crude oil India में जगह बनाई है, जहां पर दोनों देशों के बीच रिश्ते बेटर हुए। इनफैक्ट भारत की जो ओएनजीसी विदेश लिमिटेड है, जो अभी हाल ही में दोस्तों एक नवरत्न कंपनी बनी है, आ, वो कंसिडर कर रही है resumptions of operations in its hydrogen exploration block in this in this country, और जो कि फोर्स में जो, जो कि आपका आ, मतलब अभी तक उस पर कोई काम नहीं हुआ है 2003 के बाद से, उसको लेकर अभी पूरी जानकारी अभी तक उस पर चर्चा चल रही है। तो वो देश है आपका इराक। इराक के साथ ये जो एक आपका हाइड्रोजन का हाइड्रोजन हाइड्रोकार्बन माफ करिएगा हाइड्रोकार्बन एक्सप्लोरेशन जो है उसको रिज्यूम करने की बात की गई है। आईएनएस सुनैना जो कि एक इंडियन नेवल शिप है, उसने हाल ही में विजिट किया सेशेल्स और वो हिस्सा बनी of the multinational exercise that is that is operation south southern readiness 2023। Uh, ये विजिट uh, उसने इनमें से कौन से देश में की है जो उसने की जुलाई 10 से लेकर जुलाई 12 तक। तो ये विजिट आपकी हुई है दोस्तों टू सेशेल्स। रिसर्चर्स जो भारत के आईआईटी गुवाहाटी के हैं उन्होंने डेवलप किया, तो ऑलरेडी मैंने खैर नाम दे ही दिया, तो आईआईटी कौन सा गुवाहाटी है जिसने एक एआई बेस्ड फ्रेमवर्क ऑस्टियो एचआरनेट लॉन्च किया है और आईआईटी गुवाहाटी के लॉन्च किया है। बेसिकली ये जो फ्रेमवर्क है वो असेसमेंट जो है नी ऑस्टियो आर्थराइटिस का, घुटने में जो आर्थराइटिस होता है उसका, उसकी सिविरिटी जो है उसको एक्सरे इमेजेस के एनालिसिस से यहाँ पर इजीली हमें बता देगा। इनमें से कौन से देश का नवांशिया है और इंडिया का लार्सन टूब्रो है जिन्होंने एंटर किया है एक टीम एग्रीमेंट में इंडियन नेवी के P seventy five submarine programme के लिए। ये एग्रीमेंट आपका हुआ in the presence of CEO MD L N T and Augustine Alvarez Blanco जो naval construction vice president and member of the board at Navantia हैं। तो कौन से देश का ये कंपनी है जिसके साथ पी सेवेंटी फाइव के लिए अग्रीमेंट एल एन टी ने किया है? ये देश है आपका स्पेन। स्पेन की कंपनी है नवांशिया जिसके साथ ये अग्रीमेंट एल एन टी ने अभी हाल ही में आपका किया है। इंडिया ने अभी हाल ही में एक बेहद ही महत्वपूर्ण माइलस्टोन हासिल किया है गरीबी के रिडक्शन में, गरीबी के उन्मूलन में, जहां पर उसने जो नंबर ऑफ पीपल जो कि गरीबी से उबर चुके हैं विद इन जस्ट 15 इयर्स उसमें इंप्रूव हुआ है। ये जो लेटेस्ट अपडेट है that is the global multi dimensional poverty index, इसको किसने रिलीज किया है? Along with Oxford poverty and human development initiative. और इसमें यह भी कहा गया है कि पिछले 15 सालों में इंडिया के अंदर पॉवर्टी से 415, और ये नंबर पढ़ लीजिएगा, 415 मिलियन लोग जो हैं वो इंडियन इंडिया में पॉवर्टी से उबर चुके हैं पिछले 15 सालों में। तो कौन से मुख्य संगठन ने इस मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो है इसको रिलीज किया है? वो है आपका UNDP. So UNDP, Oxford poverty and human development initiative, इन्होंने एम, इन्होंने एमपीआई इंडेक्स जो है उसको अभी हाल ही में रिलीज किया है।
इनमें से कौन सा वो कंट्री है जिसने देश के अंदर इमरजेंसी डिक्लेयर की है in response to an increase in the Guillain Barre syndrome? GBS एक रेयर न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है जिससे जो इम्यून सिस्टम होता है वो मिस्टेकनली अटैक करता है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम को, जिससे कि पैरालिसिस भी उस इंसान को हो सकता है। तो ये जो इमरजेंसी है उसको डिक्लेयर किया है पेरू ने। पेरू ने कहा कि उनके देश में ये डिजीज़ है, इसकी तादाद काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। इंडियन नेवी और यूएस नेवी ने अग्री ने अपने फोर्सेस के साथ जो जॉइंट जो फोर्सेस हैं उन्होंने सातवां एडिशन जो है I N U S N salvage and explosive ordnance disposal, जिसका नाम है आपका सैल्वेक्स, उसमें पार्टिसिपेट किया है। ये जो एक्सरसाइज आपकी है ये हुई 26 जून से लेकर 6 जुलाई तक। ये एक्सरसाइज इंडिया के किस शहर में दोस्तों कराई गई है? जो आपका एक तो ईओडी पढ़ लेना, दूसरा जो सैल्वेक्स है ये कराया गया in the city of Kochi in Kerala. Sagarmala programme जो ministry of ports and shipping and waterways का है उसने डेवलपमेंट शुरू किया है of a national maritime heritage new complex इनमें से किस शहर में? ये वो जगह है जो अगर हम बात करें इंडस वैली सिविलाइजेशन में तो वहां पर भी इंडिया का बहुत ही मशहूर, बहुत ही पॉपुलर एक पोर्ट था। तो उसका आंसर रहेगा option number two, that is Lothal. Lothal में ये कॉम्प्लेक्स आपका बन रहा है। आरबीआई ने अभी हाल ही में अनाउंसमेंट किया जून 27 को, और उसने जो बैंक परमिट है महालक्ष्मी कोऑपरेटिव बैंक का उसको रिवोक किया है। ये बैंक के हेडक्वार्टर्स कहाँ पर थे? आंसर है इसका धारवाड़ इन कर्नाटका। दोस्तों याद रखें, जैसे मैंने पहले बताया था, इंडिया में चाहे अब आपका कमर्शियल बैंक हो या आपका कोऑपरेटिव बैंक हो, खास तौर पे जो आपके अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है, इनके लाइसेंस को कैंसिल करने का जिम्मा आरबीआई के पास है। इनफैक्ट बैंक्स तो थे ही, लेकिन कोऑपरेटिव बैंक भी अब सरफेसी एक्ट के अंडर आ चुके हैं। मतलब अगर इनमें इनके सिक्योर्ड लोन्स में एनपीए आता है तो उस एनपीए की रिकवरी करने का जो एक रेगुलेशन है वो सरफेसी के अंडर होगा और वहीं से वो रिकवर, उनकी लोन की रिकवरी जो है वो कराई जाएगी अगर वो एनपीए बन जाते हैं। नेशनल पोस्टल वर्कर डे कब होता है? तो दोस्तों ये डे होता है आपका फर्स्ट जुलाई को। भारत की जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की जो स्टेट यूनिट है उसने डिस्कवर किया है एक natural arch in the Kanika range of Sundargarh forest division. आप जो लोग इस डिवीजन को जानते हैं, सवाल यह है कि ये कौन से स्टेट में ये जो एक नेचुरल आर्क है कनिका रेंज ऑफ सुंदरगढ़ में वो पाया गया है। उस स्टेट का नाम है उड़ीसा। इनमें से कौन सा मंत्रालय रिस्पॉन्सिबल है development of the national maritime heritage complex? सवाल पहले पूछा था हमने कहां पर था, अब कौन सा मंत्रालय है? मिनिस्ट्री का नाम है ministry of port shipping and waterways. कौन है मंत्री इसके? सर्बानंद सोनोवाल। इंटरेस्ट रेट जो अभी अभी हाल ही में चेंज किए गए हैं specifically in the small saving scheme, उनमें से एक स्कीम है आपकी महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट। इसमें कितना परसेंटेज जो है वो ऑफर किया जा रहा है? तो ये परसेंटेज आपका है 5% का। कितना परसेंटेज है? 7.5%। दो साल का ये होता है और दो साल पे आपको 7.5% का महिलाओं को इंटरेस्ट रेट इस पर मिलेगा। एक और सवाल उसी से है कि कितनी लिमिट है महिला सम्मान बचत पत्र की, तो ये लिमिट आपकी है 2 लाख रुपए। इनफैक्ट इस साल के बजट में ही ये स्कीम को लॉन्च किया गया है। इनमें से किसने ग्रांट किया है एक्सटेंशन एज, किसको मिला है extension as the ambassador of the permanent representative of India to the World Trade Organization WTO में ये भारत के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं। इनका नाम है option number 2, that is Brajendra Navneet. Fiscal deficit का मतलब क्या होता है? देखिए, फिस्कल डेफिसिट मतलब होता है टोटल फाइनेंशियल बर्डन। आसान भाषा में कहूं, जब हमारी टोटल बोरोइंग, टोटल एक्सपेंडिचर ज़्यादा होता है then the total receipt, total income, तो उसे फिस्कल डेफिसिट कहते हैं। देखिए यहाँ दिया भी हुआ है difference between total expenditure and revenue, इसका नाम है आपका फिस्कल डेफिसिट। इसमें अगर आपको और डिटेल में जाना है तो जो डेट कैपिटल बोरोइंग्स होंगी उनको हम आ, उनको हम माइनस करेंगे बिकॉज उनको भी हमें रीपे करना होगा। तो मोटा मोटा यही रहेगा formula between total expenditure and revenue, इसे हम कहते हैं फिस्कल डेफिसिट। इंडिया को वैसे भी 25-26 तक 4.5% ऑफ जीडीपी जो है इस टारगेट को इंडिया को दोस्तों अचीव करना है, तो उसके मद्देनज़र भी ये अपने आप इंपॉर्टेंट हो जाता है। Okay, how many 700 megawatt pressurized heavy water reactors Nuclear Power Corporation of India plan कर रहा है to build across the country? कितना नंबर है उसका? टोटल नंबर है 16। 16 high pressure water nuclear plants को वो डेवलप कर रहा है। अभी हाल ही में जो काकरापार जो है वो न्यूज़ में था, Kakrapar nuclear power plant, because इसने अपनी 100% कैपेसिटी जो है उसको अचीव कर लिया है। इसका जो थर्ड यूनिट है, उसका जो फोर्थ यूनिट है, वो दोनों ही अब आपके एक्टिव हो गए। इस वजह से ये जो काकरापार न्यूक्लियर पावर प्लांट है ये अब 100% कैपेसिटी पे आपका वर्क कर रहा है। मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में कि ये जो काकरापार न्यूक्लियर पावर प्लांट है ये कौन से सिटी, कौन से स्टेट में है, इसका जवाब आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। इनमें से कौन सर्व करेंगे, क्या कौन सी जो ऑर्गेनाइजेशन सर्व करेगी रेगुलेटरी बॉडी के तौर पर of all trading activities with India's carbon market, जो भारत का कार्बन मार्केट है जहां पर इंडिया को कार्बन क्रेडिट दिए जाएंगे, कार्बन एमिशंस को कंट्रोल किया जाएगा, तो इनमें से कौन सा वो ऑर्गेनाइजेशन है जो इसको रेगुलेट करेगा? उसका नाम है सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन और CERC, ये इसको आपका मैनेज करेगी। अब कितने लोकल इंडिकेटर्स को इंक्लूड किया गया है in the Panchayat development index report? इसमें दो दोस्तों टोटल इंडिकेटर्स जो हैं वो आपके हैं 568।
International Day of Cooperative is commemorated every year in July 1st and is celebrated on the first Saturday of July. सवाल है इस बार इसका थीम क्या है? आपके सामने पांच ऑप्शंस हैं। इस बार इसका थीम है कोऑपरेटिव्स फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट। ये इसका थीम इस बार दोस्तों जो है वो दिया गया है। इनमें से किन्हें अपॉइंट किया गया है as the national cyber security coordinator by the government? आपके सामने पांच ऑप्शंस हैं। वेल, जो साइबर सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर हैं वो हैं आपके लेफ्टिनेंट जनरल एम यू नायर। इनको इस पद पे जो है वो अपॉइंट किया गया है। Uh, कितने टाउन्स एक्सपोर्ट एक्सीलेंस के हैं जिन्हें फॉरेन ट्रेड पॉलिसी में रखा गया है, जहां पर uh, जो ऐसे टाउन्स हैं जिनमें वहां पर एक्सपोर्ट्स को लेकर प्रोडक्शंस किए जाएंगे और वहां इंकरेज किया जाएगा एक्सपोर्ट्स uh, के प्रोडक्शन के तौर पर। टोटल आपके चार ऐसे शहर हैं, टाउन्स हैं, फरीदाबाद, मुरादाबाद, मिर्जापुर और वाराणसी। स्टार्टअप 20 शिखर समिट को ऑर्गेनाइज किया गया है by the startup 20 engagement group under the India G twenty presidency. सवाल है आपका ये इवेंट कहां पर हुआ था, जहां पर ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम के लिए बहुत ही बड़ा अचीवमेंट था जो ये समिट ऑर्गेनाइज हुआ उस शहर में। ये शहर का नाम है गुरुग्राम में ये समिट जो है उसको अभी हाल ही में किया गया है। इनमें से कौन इंप्लीमेंट करता है स्वर्णिमा, स्वर्णिमा स्कीम को? तो ये स्कीम को इंप्लीमेंट करती है for the vulnerable class the ministry of social justice and empowerment. इनमें से कौन सा कंट्री है जिसने विटनेस किया है double of doubling of its global commercial services exports, जो मात्र 2% थे आपके 2005 में, अब वो आपके बढ़कर हो गए हैं 4.4% in terms of global commercial services exports in 2022। इस देश का नाम ऑफ कोर्स इंडिया है। इनमें से कौन सा कंट्री है जो हाल ही में एससीओ का बना है मेंबर? उस कंट्री का नाम है आपका option number 2, that is Iran. Iran अब, अ, एससीओ का मेंबर है, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। अ, इनमें से कितना इंटरेस्ट रेट चार्ज किया जाएगा, अ, प्रोवाइड किया जाएगा लोन्स के लिए under the Swarnima scheme, specially for the vulnerable class? ये इंटरेस्ट रेट है आपका 5% का, जो कि इन जनरल काफी कम है in comparison to the other loans given by the banks. Bharat का पहला पुलिस ड्रोन यूनिट इनमें से कहां पर लॉन्च हुआ है? ये यूनिट आपका दोस्तों जो लॉन्च हुआ है वो चेन्नई में अभी हाल ही में इसको जो है वो आपका लॉन्च किया गया है। अ, क्या पर्पस है आरबीआई के सेंट्रलाइज्ड इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम का? आपके सामने पांच ऑप्शंस हैं। क्या ये बिग डेटा हैंडल करता है और फैसिलिटेट करता है डेटा एनालिसिस को? क्या ये फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को मैनेज करता है? क्या ये एनफोर्स करता है रेगुलेटरी कंप्लायंस को? क्या डिसेमिनेट करता है पब्लिक इंफॉर्मेशन को? या इनमें से कोई नहीं? तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर 1, ये हैंडल करता है बिग डेटा एंड फैसिलिटेट करता है डेटा एनालिसिस को। तो इसका आंसर रहेगा option number 1, that is to handle big data and facilitate data analysis.
भारत का जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उसने एक नई स्कीम को लॉन्च किया, उसका नाम है scheme for expansion and modernisation of fire services in the states. कितना कंट्रीब्यूशन स्टेट गवर्नमेंट्स को करना होगा फॉर प्रोजेक्ट्स और प्रपोजल जो कि इंप्लीमेंट किए जाएंगे उस स्टेट के अंदर अंडर द स्कीम, कितना परसेंट एक्सपेंडिचर स्टेट गवर्नमेंट करेगी। पहले परसेंटेज आपका दोस्तों जो है दैट इज 25%, 25% जो है उन्हें ये एक अमाउंट पे करना होगा, बाकी अमाउंट जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स खुद के बजट से पे करेगी। इनमें से वो कौन सा मिनिस्ट्री है जिसने अभी हाल ही में ऑर्गेनाइज किया है national conference on green hydrogen? ये कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज किया है of course ministry of non renewable energy, जिसके मिनिस्टर हैं मिस्टर आर के सिंह, जो लोकसभा एमपी हैं फ्रॉम आरा इन बिहार। इंडिया की रैंक क्या है ग्लोबल पीस इंडेक्स में? इंडिया इसमें इंडिया की रैंक दोस्तों जो है वो आपकी 126 है, दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट. यहाँ पर दोस्तों एक और बात याद रखिएगा, आइसलैंड लगातार काफ़ी सालों से इस, इस इंडेक्स में नंबर वन पोजीशन पर बना हुआ है। यूनियन गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में डिजिटल पर्सनल डेटा बिल जो है इसको अप्रूव किया है, इसके ड्राफ्ट को, और पार्लियामेंट में मानसून सेशन में लाया भी गया है। गवर्नमेंट का मानना है कि जो ministry of electronics and information technology है उसने रिसीव किए हैं और कंसीडर किए हैं two twenty one thousand six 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 suggestions इस ड्राफ्ट को बनाने में और इसको सर्कुलेट करने में फॉर कमेंट्स ऑन नवंबर 2022। सवाल है कि क्या पेनल्टी है जो कि डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड लेवी करेगा ऑन ऑर्गेनाइजेशन जो कि ब्रीच करेंगी इसके लॉस को, कितना आपका पेनल्टी हो सकता है अगर वो ब्रीच करेंगी इन लॉस को, तो तो अमाउंट रहेगा आपका अप टू 250, इतने तक का उन पर पेनल्टी जो है वो लग सकती है। इनमें से वो कौन सा स्टेट है जिसने सरपास किया है तमिलनाडु को in terms of micro lending borrowings, मतलब छोटे अमाउंट के लोन्स जो होते हैं उनमें जो total amount in terms of lending है वो कौन से स्टेट में अब ज़्यादा होती है इन कंपैरिजन टू तमिलनाडु। उस स्टेट का नाम है आपका बिहार, जहां पर माइक्रो लेंडिंग के तौर पे तमिलनाडु ज़्यादा माइक्रो लेंडिंग यहाँ पर होती है। ताइवान ने अभी हाल ही में अनाउंस किया है plan to open its third representative office in India, जो कि मुंबई में होगा, और ये एक सिग्निफिकेंट स्टेप है economic linkage between India and Taiwan. सवाल है कितना परसेंटेज वर्ल्ड के मोस्ट एडवांस्ड लॉजिक चिप्स और स्मार्टफोन चिपसेट्स ताइवान प्रोड्यूस करती है 2022, मतलब कितना परसेंटेज या कितना एक दबदबा है ताइवान का in terms of percentage of the advance logic chips and smartphone chipset जो कि ताइवान बनाती है। तो ये बहुत ही स्टैगरिंग नंबर है, 90% जो मोबाइल चिप्स हैं और जो लॉजिक चिप्स हैं उन्हें ताइवान बनाती है। तो इंडिया के लिए अच्छी खबर है और इंडिया इससे फ़ायदा उठा सकता है।
इंडिया ने अभी हाल ही में champions group of global crisis response group को ज्वाइन किया है, जीसीआरजी, और ये इनवाइट किया था यूएन सेक्रेटरी जनरल अंटोनियो गुटेरेस ने। ये जो आपका ग्रुपिंग है ये मार्च 2022 को इसको शुरू किया गया था ताकि जो ग्लोबल इश्यूज हैं फूड सिक्योरिटी में, एनर्जी में, फाइनेंस में, उनको लेकर एक ग्लोबल रिस्पॉन्स बना सकें। इसके लिए किसे शेरपा बनाया गया इंडिया की तरफ से, जो कि इंडिया को रिप्रेजेंट करेगा, पीएम को रिप्रेजेंट करेगा इस पूरे प्रोसेस में। तो उनका नाम दोस्तों जो है वो है संजय वर्मा। वो दोस्तों इस पोजीशन पर आए हैं और वो इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे इस पूरे प्रोसेस में। कौन कौन सी कंट्रीज हैं जो जीसीआरसी के मेंबरशिप पे आ चुकी हैं, तो उनमें आपके सामने पांच ऑप्शंस हैं और वो कंट्रीज जो हैं आपकी वो हैं Bangladesh, Barbados, Denmark, Germany, Indonesia, Senegal और अब इंडिया भी इसका मेंबर हो चुका है। किस रेट पर, विच रेट बेसिकली एक सेफ्टी वाल प्रोवाइड करता है बैंक्स को, ताकि अगर कोई अनफोर्सीन रिक्वायरमेंट है लिक्विडिटी की, कैश की, by borrowing funds from the RBI against the collateral of government securities, तो इसका आंसर रहेगा आपका, uh, आपका एमएसएफ। तो बेसिकली क्या है कि एमएसएफ में अगर आपके पास गवर्नमेंट सिक्योरिटीज नहीं है, ठीक है, अगर आपके पास गवर्नमेंट सिक्योरिटीज नहीं है, देखो यहां तो आंसर रहेगा आपका रेपो रेट, ठीक है, लेकिन अगर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के बिना आपको लोन चाहिए तो वहां पर एमएसएफ रहेगा, that is margin standard facility. MSF के लिए गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का यूज आप नहीं करोगे, वहां पर विदाउट कोलैटरल आपको लोन मिल जाएगा। तो यहां आंसर रेपो रेट रहेगा, बिकॉज रेपो रेट पे ही एक अमाउंट तक आप अपने गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के एक्सचेंज में बैंक लोन ले सकता है। ये एमएसएफ में up to 2% of the net demand और the net demand time liability और the net account balance available, उतना लोन वो ले सकता है। तो उसका आंसर रहेगा आपका एमएसएफ, इसका आंसर रहेगा रेपो रेट। कितना एवरेज साइज है मुद्रा लोन्स का in terms of what are what was the average size of Mudra loans in financial 22? पहले जो एवरेज साइज था वो था 73,049 रुपीस का। Uh, कौन सी वो नई इंश्योरेंस कवर है जो प्रोवाइड किया गया है अंडर दी प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना? कितना अमाउंट है वो जो कि इस योजना के तहत प्रोवाइड किया जाएगा? पहले अमाउंट आपका जो है वो आपका है 10 लाख रुपीस का। ये अमाउंट अब जो है वो इसके अंडर प्रोवाइड किया जाएगा टू द बेनिफिशरीज। क्या नाम है उस rare brain eating amoeba infection का जो कि साउथ कोरिया में आपका अभी डिस्कवर हुआ है? उसका नाम दोस्तों जो है that is primary amoebic, amoebic meningoencephalitis या फिर पैम। इसको साउथ कोरिया में ये ब्रेन ईटिंग अमीबा जो है उसको पाया गया है।
कितना परसेंटेज पैंगोंग सो लेक इंडिया में है, इसको लेकर कंटेंशन है। चाइना ने, चाइना के अंदर वैसे भी काफ़ी हिस्सा ऑलरेडी आता था, लेकिन अभी कहा गया है कि ऐसा स्पेकुलेशन है कि और हिस्सा उसने एक्वायर किया है। वेल, जो टोटल परसेंटेज इंडिया में है वो 40% है as per the official figures. इनमें से कौन बने हैं IFSCA, जो कि गिफ्ट सिटी की अथॉरिटी, गिफ्ट सिटी के अंदर जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर है उसकी अथॉरिटी है, जो पूरे उस सेंटर को मैनेज करती है, उसके नए चेयरमैन कौन है? तो उसके नए चेयरमैन है आपके के राजा रमन, जिन्होंने रिप्लेस किया है इंजेती श्रीनिवास को। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने अभी हाल ही में परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स 2.0 उसको रिलीज किया है और रिलीज किया गया है for states UTs for the year 21-22। कितने इंडिकेटर्स इंक्लूड किए गए हैं इस इंडेक्स में? तो उसका सम, उसका नंबर है 73, तिहत्तर इंडिकेटर्स जो हैं उनको इस इंडेक्स में आपका रिलीज किया गया है। इस बार का जो थर्टी थर्ड कॉन्फ्रेंस थी of the state finance secretaries का, वो कॉन्फ्रेंस आपका इनमें से उसका थीम क्या था? उसका थीम दोस्तों है आपका debt sustainability and states perspective, वो इसका थीम इस बार जो है वो रखा गया है। इंडिया का स्कोर क्या रहा in the UN's Economic and Social Commission for Asia Pacific Global Survey on Digital Sustainable Trade Facilitation में कितना परसेंटेज, कितना, कितना इंडिया ने स्कोर किया in terms of percentage in this particular, uh, in this particular, uh, survey? Well, percentage है आपका 93.55%। इंडिया का स्कोर 2021 में 90.32% था, जिसका क्लियर मतलब है कि इंडिया डिजिटल, इंडिया जो, uh, आपका डिजिटल, uh, एंड सस्टेनेबल ट्रेड है उसमें इंडिया ने काफ़ी बेहतर किया है, तो वो परसेंटेज इंडिया ने यहाँ पर आपका इंप्रूव किया है। ऑपरेशन ब्रॉडर स्वॉर्ड का एम है to prevent the shipment of which of the following item, जिसको रिलीज अभी अनाउंस किया गया था जुलाई में। वेल, uh, इसका मेन मकसद है जो इलिसिट फार्मास्यूटिकल्स और प्रिकर्सर केमिकल्स हैं, uh, उनका जो एक, uh, शिपमेंट है, इलीगल शिपमेंट है, उसको रोकना। यूपीआई 123 पे क्या है? यूपीआई 123 पे बेसिकली एक, अ, आपका आईवीआर बेस्ड यूपीआई सोल्यूशन है, ठीक है। ये एक बेसिकली, अ, तरीका है जिसके ज़रिए आप बिना इंटरनेट के भी, अ, यूपीआई का सर्विस ले सकते हैं आईवीआर के ज़रिए, तो वो यूपीआई 123 पे सर्विस है। यूएन ने ऑफिशियली डेजिग्नेट किया है जुलाई 12 को इंटरनेशनल मलाला डे के तौर पे। इस बार इसका what was the theme of this particular year day? Well, इसका थीम इस बार है the power of fame and role models. इनमें से वो फर्स्ट इंडियन मेल आर्चर कौन है जिन्होंने जीता है वर्ल्ड यूथ वर्ल्ड चैंपियनशिप को इन द रिकर्व कैटेगरी 2023 के वर्ल्ड आर्चरी यूथ चैंपियनशिप में? वेल, इसको जीता है दोस्तों आपके ऑप्शन 2 पार्थ सालुंखे ने, उन्होंने इस चैंपियनशिप को अभी हाल ही में जीता है। क्या आरबीआई का टारगेट है फॉर डेली सीबीडी, सीबीडीसी ट्रांजैक्शंस, मतलब जो डेली डिजिटल करेंसी ट्रांजैक्शंस हैं at the end of the year daily कितने होने चाहिए, ताकि कैसे हम इजीली कन्वर्ट करें from offline transaction to online transactions in terms of, uh, CBDC, तो वो आपका डेली होना चाहिए 1 मिलियन।
इनमें से वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने हाल ही में बनी है पहली central public sector enterprise India के अंदर जिसको रिसीव हुआ है certification for its anti bribery management system और ABMS? वेल इसका आंसर रहेगा option number one, oil and natural gas corporation. इसका आंसर है ONGC। What was recommendation of GST rate for casinos, horse racing, online gaming as per the second report of the group of ministers? क्या रिकमेंडेशन है, कितना होना चाहिए इस पर? रिकमेंडेशन है कि 28% चार्ज होना चाहिए ऑनलाइन गेमिंग को, और ये अप्रूवल भी हो गया है ऑनलाइन गेमिंग पर, हॉर्स रेसिंग पर और कसिनोज पर। यूपी गवर्नमेंट ने रिलीज अप्रूव किया है construction of two thermal power projects in Sonbhadra. इनकी कैपेसिटी हर एक प्लांट की कितनी रहेगी? तो वो जो कैपेसिटी है वो रहेगी 800 मेगावाट की। किस दिन हम ऑब्जर्व करते हैं world day for national justice? ये डे होता है आपका ऑप्शन नंबर टू, जुलाई 17, जुलाई 17 को ये डे हम ऑब्जर्व दोस्तों करते हैं। uh, कितना लोन का support will the European Investment Bank provide करेगा इंडिया के नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के लिए? तो वो सपोर्ट जो है आपका दैट इज वन बिलियन यूरोस का। क्या कॉस्ट है newly inaugurated integrated terminal building जो कि Veer Savarkar national airport Port Blair में आपका बना है, कितना अमाउंट आया है उसका खर्चे में? वेल, ये खर्चा है आपका 710 करोड़ का। uh, कौन से स्टेट ने विटनेस किया है सबसे अधिक डिक्लाइन पॉवर्टी में या in the in the number of poor में, विद 3.43 करोड़ पीपल वो अब पॉवर्टी जो मल्टीडायमेंशनल पॉवर्टी है उसको एस्केप कर चुके हैं। वो स्टेट का नाम है हमारा स्टेट, मेरा स्टेट, दैट इज उत्तर प्रदेश। क्या फ्रेमवर्क है इंडिया और यूएस का, जिसका नाम अभी हाल ही में उन्होंने रिलीज किया है, इन्होंने अनाउंस किया है फ्रेमवर्क, जो कि जो सप्लाई चेन्स फ्रॉम चाइना है उससे अपने सप्लाई चेन को रिस्क फ्री करना, रिस्क अवॉइड करना। वेल, इंडिया और यूएस के इस सप्लाई फ्रेमवर्क का नाम है India Pacific Economic Framework for Prosperity और IPEF। कौन सा वो भारतीय स्टेट है जिसने नीति आयोग के एक्सपोर्ट प्रिपेयर इंडेक्स में टॉप किया? ऑलरेडी बता चुके हैं, तमिलनाडु नंबर वन पे है। कितने पीएम मित्र पार्क को इंडिया बनाया जाएगा जो कि टेक्सटाइल्स को ग्रो कराएंगे? इनफैक्ट यहाँ से जो टेक्सटाइल्स का सपोर्ट है, जो उनका सप्लाई चेन है, चाहे रोड्स के माध्यम से हो चाहे वो पोर्ट्स के माध्यम से हो, उनको इंप्रूव किया जाएगा। सात ऐसे पोर्ट्स को बनाया जा रहा है, सात ऐसे पार्क्स को बनाया जा रहा है। इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने इंट्रोड्यूस किया है the TCRM matrix framework? Already बता चुके हैं, नीति आयोग। इनमें से वो कौन सा सिटी है जिसने रैंक किया है twenty first globally in the affordability indicator for students? Well twenty first rank पे नंबर वन पे है मुंबई, ठीक है। इनमें से वो कौन सी फ्लैगशिप्स हैं, फ्लैगशिप शिप्स हैं इंडिया की, इंडियन नेवी की, जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है with Indonesian naval force in Jakarta? ये आईएनएस कोलकाता है और आईएनएस सह्याद्री।
आ, कितने हाउसेस को एलोकेट किया गया है to be constructed under the Awas Yojana Gramin by the union government before the Lok Sabha elections? Number है 2.95 करोड़। अब आते हैं एक स्टेटमेंट क्वेश्चन पे। With reference to NATO's Vilnius summit, इन स्टेटमेंट्स को पढ़ते हैं। ये समिट आपका 11-12 जुलाई को 2023 में हुआ था। इसका एम है to evaluate NATO's progress over the past year and prepare for future conflicts. Summit result किया in the in the declaration of a specific timeline for Ukraine's membership in NATO. Communique issue किया गया ड्यूरिंग द समिट, जिसमें एक्नॉलेज किया गया Russia is as the most significant and direct threat to allied securities, peace and stability in the Euro Atlantic area. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका करेक्ट है? वेल, स्टेटमेंट आपका पहला तीसरा करेक्ट है, दूसरे पे अभी कुछ नहीं हुआ है। यूक्रेन को लेकर कोई टाइमलाइन अभी फिक्स बेसिकली आपकी नहीं की गई है। uh, कितना अमाउंट है department animal husbandry and dairying का, uh, जो अमाउंट आपका है जिसके थ्रू एक क्रेडिट गारंटी फंड ट्रस्ट आपका एलोकेट किया गया है फॉर दिस पर्टिकुलर स्कीम, तो वो अमाउंट है आपका 750 करोड़ का। इनमें से वो सेंट्रल थीम क्या है of the sketch found in the middle cave of Rudragiri hillock? Basically वो थीम क्या है जो कि एक केव के अंदर जो एक स्केच है जो मिला है, वो स्केच पे है क्या बेसिकली जो रुद्रागिरी हिलॉक में पाया गया है वहां के केव में? वेल, वो स्केच है ह्यूमन, सॉरी माफ करिए, I am really sorry, Hanuman ji lifting the Sanjeevani hill. ये एक स्केच जो है वो जो, जो रुद्रागिरी हिलॉक का केव है, मिडल ऑफ द केव है, वहां मिडिल केव है, वहां पर ये सेंट्रल थीम स्केच का जो है वो आपका पाया गया है। कितने स्टेट और यूनियन टेरिटरीज हैं जिन्होंने इंप्लीमेंट किया है ग्राउंड वाटर लॉस को based on the model bill? Well answer है 21। 21 ऐसे हैं जिन्होंने मॉडल बिल पर, आ, बिल पर जो ग्राउंड वाटर लॉज हैं उनके बेस पर आ, उनको इंप्लीमेंट किया है। कौन सा कंट्री होस्ट करेगा ग्लोबल इंडिया एआई जो कि अक्टूबर में होगा? इंडिया इसका आंसर बनेगा। तो इसी के साथ दोस्तों हम आपसे विदा लेते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। कल आज हमने जुलाई खत्म कर दिया है, जुलाई के 100 क्वेश्चंस, कल हम जून भी खत्म कर देंगे और ऐसे ऐसे करके हम लगातार आपके सेशन लगातार लेते रहेंगे। Thank you so much everyone for coming and bye bye guys, take care. मुलाकात करते हैं आपसे हम कल शाम को 7 बजे। बाकी मॉर्निंग current affairs देखना मत भूलिएगा। Thank you so much and bye bye guys and take care. Thank you so much guys. Hello and welcome guys, very very warm welcome everyone. आप सबका स्वागत है हमारे आज सेट 5 में, जहां पर हम कवर करेंगे जून का पूरा महीना। तो चलिए शुरू करते हैं आज के डिस्कशन को आपके साथ। शुरू करने से पहले अगर आपको ये चैनल पसंद आ रहा है, वीडियोस पसंद आ रहे हैं, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और ऐसे वीडियोस को लगातार हम लाते रहेंगे। आते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 1 पे।
Who has been appointed as the special director in the Central Bureau of Investigation? CBI में इनमें से किन्हें स्पेशल डायरेक्टर के तौर पर अपॉइंटमेंट दिया गया है? इनका नाम है अजय भटनागर। ये सीबीआई में स्पेशल डायरेक्टर के तौर पे काम करेंगे। सवाल मेरा आपसे है कि करंट में सीबीआई के डायरेक्टर कौन है? अभी हाल ही में सीबीआई एकेडमी जो है, जो कि गाज़ियाबाद में है, उसको चूज़ किया गया है to be a part of the Interpol union. Interpol का एक आपका यूनियन है, उसका एक, एक समागम बना है, एक कमेटी बनी है, उसका मेंबर अब सीबीआई एकेडमी आपका रहेगा। इंटरनेशनल एस्टेरॉइड डे इनमें से कब होता है? ऑलरेडी बता चुके हैं, थर्टी जून को ये ऑब्जर्व किया जाता है। इनमें से कौन सा डिपार्टमेंट इंडिया में रिस्पॉन्सिबल है जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग के लिए? तो इसका आंसर रहेगा option number two, department of promotion of industry promotion and internal trade. India की बात करें तो इंडिया में मैक्सिमम जो जीआई टैग्स हैं वो तमिलनाडु में हैं, जहां पर अट्ठावन हैं, और यूपी में ये जो आपका संख्या है वो 53 पर है। तो ये टॉप टू स्टेट्स इंडिया के अंदर हैं। अभी हाल ही में यूपी में भी, जम्मू कश्मीर, असम में, जैसे कि चकुआ राइस है असम में, उसे जीआई टैग दिया गया है। इनमें से वो कौन सा, इनमें से, इनमें से वो कौन सा एक ऐसा प्रोडक्ट है जो उन सेवन हैंडलूम प्रोडक्ट्स में से नहीं है जिसे यूपी के अंदर जीआई टैग दिया गया है? वेल, इसका आंसर है कानपुर लेदर क्राफ्ट। बाकी सारे हैं लेकिन कानपुर लेदर क्राफ्ट जो है वो इसके हिस्से में आपका नहीं आता है। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है regarding the recent changes to the liberalised remittance scheme and the tax collected at source? सबसे पहले तो आप समझो होता क्या है। एलआरएस एक तरीका है जहां पर हम ओवरसीज़ पैसा, स्पेसिफिकली जो एनआरआईज हैं या जो इंडियंस हैं, वो टू फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स तक का पैसा वो एक तरह से ट्रांसफ़र कर सकते हैं और एक्सेप्ट भी कर सकते हैं। इनफैक्ट इनवर्ड और आउटवर्ड रेमिटेंस हो सकता है, बाहर भेज सकते हैं और इंडिया भी आ सकता है। सिमिलरली टीएस क्या होता है, जब कोई इनकम जनरेट होती है या फिर जब कोई आपका एक, एक अमाउंट जनरेट होता है तो उस पर एक टैक्स कटता है प्राइमरीली, उसे हम कहते हैं टीसीएस। तो स्टेटमेंट पढ़िए, Overseas spending using international credit card will now attract TCS. Number two, the implementation of a higher TCS rate for LRS will be from July 1 of this year. Revised TCS का रेट रहेगा 20%, वो एप्लीकेबल रहेगा to all LRS transactions and payments. Remittance made for education और medical purpose will be subject to increased TCS rate और इम्प्लीमेंटेशन जो है टीसीएस रूल का वो पोस्टपोन किया गया अक्टूबर 1, 2023 को लेकर। तो यहाँ पर जो स्टेटमेंट आपका एक तरह से यहाँ पर स्टेटमेंट आपका एक तरह से सही है वो आपका आखिरी है, बाकी स्टेटमेंट्स अभी जो हैं वो सही नहीं है। The last statement is true कि ये रूल जो है उसे अब पोस्टपोन कर दिया गया है टू अक्टूबर 1 ऑफ 2023।
Minister of housing and urban affairs Hardeep Singh Puri साहब ने अभी हाल ही में प्रेस किया है प्राइम मिनिस्टर्स का जो स्मार्ट स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि प्रोग्राम है उसको, और उसके कंप्लीशन में तीन साल हुए हैं। ये जो आपका पीएम स्वनिधि है इसका टेक्निकल पार्टनर इनमें से कौन है? उसका आंसर है सिडबी, वो इसका टेक्निकल पार्टनर है। इनफैक्ट पहले लोन इस पर टेन थाउजेंड का मिलता था, लेकिन अब इसके दो और हिस्से आ गए हैं जिसमें बीस हज़ार रुपये तक का लोन और फिफ्टी थाउजेंड रुपये तक का लोन भी इसमें मिलता है। लेकिन पहला लोन टेन थाउजेंड का होगा, फिर ट्वेंटी थाउजेंड एंड फिर आपका फिफ्टी थाउजेंड। इनमें से इंटरेस्ट सब्सिडी क्या है under the PM Svanidhi scheme? Interest subsidy जो है वो आपकी ऑप्शन टू सेवन परसेंट पर एनम पर है, ये इंटरेस्ट सब्सिडी है। सब्सिडी क्या होता है कि uh, कितना छूट सरकार दे रही है उस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, तो सात परसेंट पर एनम पर पीएम स्वनिधि के अंदर सब्सिडी सरकार जो है वो प्रोवाइड कर रही है। आ, क्या पर्पस है सागर सामाजिक सहयोग, जो कि एक कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी गाइडलाइन है जिसे भारत के minister of port shipping waterways और भारत के मिनिस्टर ऑफ आयुष सर्बानंद सोनोवाल जी ने रिलीज़ किया है। वेल, इसका मेन मकसद है एम्पावर करना पोर्ट्स को to address local community issues. अब देखो ध्यान से देखना है यहाँ पर, तो सारे ऑप्शन ही कहीं ना कहीं सिर्फ ऑप्शन फोर को छोड़ दें, बाकी तीन ऑप्शंस आपके स्पोर्ट्स से ही हैं, लेकिन आंसर जो है वो पहला रहेगा, to empower ports to address local community issues. क्या नाम है उस पोर्टल का जिसे भारत के एमएसएमई मंत्री श्री नारायण राणे टूटू ने रिलीज़ किया है, लॉन्च किया है फॉर एमएसएमई सपोर्ट? वेल, उस एमएसएमई पोर्टल का नाम है option three champions 2.0। Champions portal को जो फॉर्मर एमएसएमई मिनिस्टर थे नितिन गडकरी, जो इस समय मिनिस्टर ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट है, उन्होंने किया था, और अब सेकंड जो उसका एडिशन है उसको नारायण राणे ने किया है। याद रखिएगा इंडिया में कॉन्सेप्ट चलता है वोकल फॉर लोकल और लोकल टू ग्लोबल, जिसमें जितनी भी एमएसएमईज हैं उनको वो एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पर बनाना चाहते हैं। इनफैक्ट अभी एमएसएमई अभी एमएसएमई मिनिस्ट्री ने लीन मैकेनिज्म का इस्तेमाल शुरू किया है, जो कि एक कॉन्सेप्ट है फ्रॉम जापान, ताकि जो world renowned world standard practice हैं वर्क करने की वो मिल सके भारत के एमएसएमईज को। इनमें से कौन सी ऐप है जिसको लॉन्च किया गया है जिसका मकसद है to facilitate geo tagging of cluster projects and technology centres? उस ऐप का नाम है ऑप्शन फोर, नाम से ही दिख रहा है जियो टैग एमएसएमई। किस यूनिवर्सिटी ने दोस्तों कंसिस्टेंटली टॉप किया है the QS, that is the Quacquarelli Symonds world university rankings for 12 consecutive years? लगातार 12 साल उसने इसको टॉप किया है। तो उस संगठन का नाम है आपका option four, that is M I T from the US.
इसी रैंकिंग में कितनी इंडियन यूनिवर्सिटीज़ को नंबर मिले हैं, कितनी यूनिवर्सिटीज़ इस रैंकिंग में आपकी लिस्ट हुई हैं, तो उनकी नंबर जो है दैट इज़ 45। और इनमें सबसे हाँ इनमें सबसे ऊपर जो है उनमें आईआईटी मद्रास है, आईआईएससी बेंगलुरु है, ऐसी तमाम ऑर्गेनाइजेशंस यहाँ पर मौजूद हैं। Uh, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने कोलैबोरेट किया है मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के साथ और उनके साथ मिलकर एक सेंटर ऑफ एक्सेलेंस बनाया जाएगा जिससे जो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको हेल्प हो सके। वेल, ये कोलैबोरेशन हुआ है with the ministry of MSME and the National Small Industries Corporation of India. जैसे मैंने आपसे पूछा था यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स में जो क्यूएस यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स हैं उनमें कौन सा यूनिवर्सिटी एशिया का है जो टॉप टेन में आया है और ऐसा ऐस उस जगह पर होने वाला उन टॉप टेन में आने वाला इकलौता सॉलिटरी यूनिवर्सिटी है एशिया से, उसका आंसर है the National Singapore University of Singapore. Uniform civil code क्या है, इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा बात होती है, काफ़ी कंटेंशियस है और ये जो आने वाला स्पेशल सेशन है हो सकता है उसमें इसको अप्रूव कर दिया जाए। तो क्वेश्चन यहाँ बहुत बेसिक सा है कि यूसीसी का मतलब क्या है। इसका फुल फॉर्म है यूनिफॉर्म सिविल कोड और इसका ये लॉ जो है वो एक तरह से कोडिफाई करेगा पर्सनल लॉज को जो भी अलग अलग रिलीजन में है और एक समान लॉ बनाएगा, चाहे वो सेक्सुअल ओरिएंटेशन को लेकर हो, चाहे वो वोटिंग को लेकर हो, चाहे वो पर्सनल लॉज को लेकर हो, तो एक लॉ रहेगा देश के अंदर, उसका कंसेप्ट है यूसीसी और ये है आपका option number two. Indian Air Force ने हाल ही में कंक्लूड किया है एक्सरसाइज रण विजय, जो कि एक सीरीज़ है इंटीग्रेटेड वॉर गेम्स की, जिसका एम है एनहांस करना स्किल ऑफ फाइटर पायलट्स। सवाल है ये एक्सरसाइज रणविजय इनमें से कहाँ पर हुई है? ये एक्सरसाइज आपकी दोस्तों जो हुई है वो हुई है ऑप्शन फोर प्रयागराज में। वहाँ पर मतलब इलाहाबाद में, प्रयागराज में ये एक्सरसाइज आपकी रणविजय जो है उसे कराया गया है। इनमें से क्या पर्पस है नंदी पोर्टल का, जिसे लॉन्च किया है भारत के मिनिस्टर पुरुषोत्तम कुमार रूपाला ने, जो भारत के मिनिस्टर हैं of animal husbandry, dairy and fisheries. आपके सामने पांच ऑप्शन हैं। नंदी बैल से आपको याद होगा, हमारे ग्रंथों में इसका मेंशन है। तो बेसिकली मेन मकसद है जो वेटनरी ड्रग्स और वैक्सीन्स हैं उनकी प्रोसेस को, उनके अप्रूवल को स्ट्रीमलाइन करना और स्टैंडर्डाइज करना, ताकि उनमें कोई भी इशू ना रहे और टाइमली उनका अप्रूवल मिल सके। International MSME Day is observed every year on twenty seventh of June, ये हमें सब पता है। सवाल है इस दिन, इस साल हमारा थीम क्या था? थीम है आपका future ready MSMEs for India at hundred. सौ साल होने पर इंडिया के जो एमएसएमईज हों वो फ्यूचर रेडी के कगार पे चले चले।
क्या थीम है इस बार के eighth global pharmaceutical quality summit का? इसका थीम इस बार दोस्तों है आपका patient centricity, new paradigm of manufacturing and quality. कैसे याद रखोगे इसको? पेशेंट सेंट्रिसिटी मतलब focus should be the centre, focus should be patients, और पैराडाइम मतलब नया बदलाव, एक बेहद बड़ा, एक बड़ा, एक बड़ा change in the manufacturing and quality, एक नया दौर आएगा मैन्युफैक्चरिंग और क्वालिटी का। ये थीम है इस बार के फार्मास्यूटिकल क्वालिटी समिट का। वापस आते हैं एशिया यूनिवर्सिटी पर, तो इनमें से कौन सी वो इंडियन यूनिवर्सिटी है जो सिक्योर किया है highest position in the Asia university rankings? पहले उसका नाम एक ही है, that is IISc Bengaluru, और ये इंडिया में नंबर वन पोजीशन पर है। कितना टाइम, कितना इंटरेस्ट फ्री लोन प्रोवाइड किया गया है, कितने टाइम का इंटरेस्ट फ्री लोन प्रोवाइड किया जाता है स्टेट गवर्नमेंट्स को under the scheme, under the special assistance to states for capital investment 23-24 scheme. ये स्कीम आपकी लॉन्च की गई थी ड्यूरिंग द पेंडेमिक। ऐसा देखा गया था कि बिकॉज ऑफ द पेंडेमिक जो कैपिटल है या जो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए पैसा चाहिए, जो कैपिटल चाहिए वो कम है स्टेट्स के पास, तो उनको लॉन्ग टर्म के लिए कैपिटल प्रोवाइड किया जाएगा ताकि जो उनके इंफ्रास्ट्रक्चर हैसल्स हैं, जो उनके कैपिटल इन्वेस्टमेंट्स हैं स्टेट के अंदर, उसके लिए उनको लोन मिल सके। तो उसके लिए स्कीम को 2020-21 के बजट में लॉन्च किया गया था और तब से लेकर लगातार ये बजट्स में आपका आ रहा है। इसके अंदर इंटरेस्ट फ्री लोन मिलता है जो कि 50 इयर्स का आपका होता है। इनमें से कौन सा स्टेट है जिसको हाईएस्ट एलोकेशन दिया गया है, अमाउंट दिया गया है अंडर दिस योजना फॉर 23-24? उस स्टेट का नाम है ऑप्शन 5, दैट इज बिहार। कहां पर एक थाउजेंड ईयर ओल्ड द्वारपाल स्कल्पचर को डिस्कवर किया गया है? तो ये दोस्तों तेलंगाना में ही है और ये सिद्दीपेट एक जगह है तेलंगाना में जहां ये द्वारपाल थाउजेंड ईयर पुराना द्वारपाल जो है उसको डिस्कवर किया गया है। According to the global startup ecosystem report 2023, इनमें से कौन सा सिटी है जो होल्ड करता है top position in the global startup ecosystem ranking? उस सिटी का नाम है option 3, that is the Silicon Valley. Silicon Valley उस रैंकिंग में आपका दोस्तों जो है वो टॉप करता है, तो उसका जवाब रहेगा आपका ऑप्शन नंबर 3। इनमें से वो कौन सा सिटी है जिसने सिक्योर किया है twentieth position global startup ecosystem report में, जिसे 2023 में जून महीने में आपका पेश किया गया है। बेसिकली इकोसिस्टम का मतलब होता है कि कैसे हम ऐसा एनवायरनमेंट बनाएं, कैसे एक ऐसा एनवायरनमेंट या एक ऐसा माहौल बनाएं जो स्टार्टअप्स को ग्रो करने में, उनको स्टार्ट करने में फ्रेंडली हो जाए। तो उसमें आंसर यहाँ पर जो रहेगा that is option number 4, that is Bengaluru.
नेक्स्ट, इनमें से कौन सा कंट्री है जिसने सिक्योर किया है top position in the 2023 global competitiveness index? Well, उस कंट्री का नाम डेनमार्क है। अगर हम बात करें तो इसी रैंकिंग में लास्ट पर कौन है, तो लास्ट पर आपका है वेनेजुएला। सिमिलरली दोस्तों अभी हाल ही में एक कोविड नाइन्टीन बूस्टर वैक्सीन डेवलप की गई है जो कि एक एम आर एन ए वैक्सीन है। ये वैक्सीन को डेवलप किया है जेनोवा बायो फार्मास्यूटिकल्स ने। क्वेश्चन है उस वैक्सीन का नाम क्या है? उसका नाम है, नाम से ही देख सकते हैं आप, जेमी ओ जेमकोवैक O M. Next, when is the UN International Day in support of victims of torture observed? ये किस दिन होता है? ये दोस्तों हर साल ऑब्जर्व किया जाता है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जून को। कौन सा वो इजिप्ट का हाईएस्ट ऑनर है जिसे मोदी जी को अभी हाल ही में दोस्तों जो है वो दिया गया है? तो ये ऑनर जो है वो दिया गया है the order of the Nile, जो हाईएस्ट सम्मान है, सर्वोच्च सम्मान है सिविलियन को, जो किसी भी लीडर को दिया जाता है इजिप्ट के अंदर। दोस्तों इजिप्ट में अभी हाल ही में ब्राइट स्टार एक्सरसाइज चल रही है, जिसमें इंडिया का जो इंडिया का कंटिंजेंट भी उसमें आपका गया है अलॉन्ग विद अदर नेशंस, तो उस वजह से भी इजिप्ट आपका न्यूज़ में है। नाइल वहाँ की सबसे बड़ी रिवर्स, सबसे बड़ी रिवर है। How many international awards till the month of June have been awarded to Prime Minister Modi? Answer है थर्टीन, लेकिन अब इसको आप फोर्टीन कर लीजिए। अभी कुछ टाइम पहले इनको अभी सम्मान फिर से दिया गया है, तो अब जो आंसर रहेगा वो आपका फोर्टीन रहेगा। International day against drug abuse and illicit trafficking June छब्बीस को होता है। इस बार इसका थीम क्या है? इस बार इसका थीम दोस्तों जो है that is option number four, people first, stop stigma and discrimination, strengthen prevention. ये इसका इस बार थीम जो है वो दोस्तों आपका रखा गया है। एब्सोल्युटली करेक्ट। इनमें से वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने कोलैबोरेशन किया है, पार्टनरशिप किया है, पार्टनरशिप किया है और मिलकर वो डेवलप करेंगे एक India India based air independent propulsion system जो कि यूज़ किया जाएगा सबमरीन्स में इंडियन नेवी में। वेल uh, ये कोलैबोरेशन हुआ है लार्सन एंड टूब्रो का, जो कि इंडियन कंपनी है, और डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन का। दोनों इंडियन कंपनीज मिलकर एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम्स को लॉन्च करेंगी सबमरीन्स के लिए और फॉर द इंडियन नेवी. हर साल ऑब्जर्व किया जाता है जून इक्कीस को the world the naval the world hydrography day, जिसे ऑब्जर्व करता है the Indian naval hydrographic department. वो सेलिब्रेट किया उसने इंडिया में इसको। क्वेश्चन है कि इसका थीम इस साल वर्ल्ड वाइड क्या था? सब में देखो हाइड्रोग्राफी है, सिर्फ हमें जो उसका प्रीफिक्स सफिक्स है उसको देखना है। तो इसका थीम है आपका hydrography underpinning the digital twin of the ocean.
कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने पार्टनरशिप किया है पेटीएम पेमेंट सर्विसेज के साथ और मिलकर अरुणाचल प्रदेश में मिलकर अरुणाचल प्रदेश में वो एक स्टार्टअप इकोसिस्टम को लॉन्च करेंगे? तो ये कोलैबोरेशन किया है और ये लॉन्च किया जाएगा और इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन का नाम है Arunachal Pradesh innovation and investment park. ये इस संगठन का दोस्तों आपके सामने नाम है। According to the global liveability index, कौन सा शहर है जिसे रैंक किया गया है as the most liveable city globally? उस शहर का आपको नाम बताना है। उस शहर का दोस्तों नाम है option three, that is Vienna. Vienna is the name of that city. Vienna Austria capital है, उसको ये खिताब जो है वो दिया गया है। International day of women in diplomacy को हर साल ऑब्जर्व किया जाता है जून 24 को। इस साल इसका थीम क्या है? इस साल इसका थीम है option four, breaking barriers shaping the future, women diplomacy for sustainable development. ये इस बार इसका थीम दिया गया है। नेक्स्ट पे आते हैं। क्या नाम है उस कोलैबोरेटिव प्लेटफॉर्म का जिसे इंडिया और यूएस के ने साथ में डिफेंस सेक्टर में आपका किया है? उस प्लेटफॉर्म का नाम दोस्तों जो है that is option two, that is Indus X. ये इंडिया और यूएस का है। इनफैक्ट अभी हाल ही में कई जो अग्रीमेंट्स होने वाले मिलिट्री के और इंडियन आर्म और आर्म फोर्सेस के, वो इसी अग्रीमेंट के अंडर होने वाले हैं। और अभी इंडिया में जो डिफेंस सेक्रेटरी थे वो लॉयड ऑस्टिन, वो इंडिया भी आए थे, उन्होंने मुलाकात की है भारत के डिफेंस मिनिस्टर से भी। इंडिया की रैंक क्या है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में, इन टर्म्स ऑफ क्या डिफरेंस है मेल फीमेल वर्कफोर्स का, तो उसमें इंडिया की रैंक है आपकी वेरी डिप्रेसिंग, वेरी डिप्रेसिंग 127। इसी रैंकिंग में नंबर वन पे कौन है? नंबर वन पे आपका आइसलैंड है। पीसफुल कंट्री में भी आइसलैंड आपका नंबर वन पे है, तो दोनों ही रैंकिंग में वो नंबर वन पे बना हुआ है। In addition to signing the Artemis accord, जो कि बेसिकली जो next mission to moon and beyond है यूएसए का, इसमें इंडिया को ऐड किया गया है। इसके अलावा इनमें से कौन सा एक कोलैबोरेशन और किया गया है? एक कोलैबोरेशन जो और किया गया है दोस्तों, किया गया है for joining the international space station in 2024। और ये तो तब हुआ था जब चंद्रयान थ्री ऑलरेडी लॉन्च, चंद्रयान थ्री का लॉन्च हुआ नहीं था। There were suspicions in the world media कि ऐसा हो पाएगा, लेकिन अब तो इंडिया काफ़ी ऊपर आ गया है in the hierarchy table of space market, तो इंडिया को तो हर देश अपने साथ जोड़ना चाहेगा। uh, इनमें से वो कौन सा यूएस चिप मेकर है जिसको मिला है approval from the Indian cabinet, और उन आफ्टर द अप्रूवल एक सेमीकंडक्टर टेस्टिंग और पैकेजिंग यूनिट जो है गुजरात में वो वो ऑर्गेनाइजेशन बनाएगी। उस कंपनी का नाम है माइक्रॉन टेक्नोलॉजी।
इनमें से इनमें से किन्हें अपॉइंट किया गया है as the president of the BRICS chamber of commerce and industry women's vertical? जो विमेंस वर्टिकल ब्रिक्स का है उसमें इनमें से किनको बनाया गया है उसका चेयरपर्सन? उनका नाम है Ruby Sinha. International widows day हर साल होता है जून 23 को। इस साल इसका थीम क्या था? इस साल इसका थीम था innovation and technology for gender equality. ये इस साल इसका थीम आपका दिया गया था। पाकिस्तान ने कंस्टिट्यूट किया है एक नेगोशिएशन कमेटी जो कि फाइनलाइज करेगा deal for the handover of its Karachi port terminal as a part of its efforts to raise emergency funds. Question है कौन सा कंट्री है जिसने कराची पोर्ट टर्मिनल को अक्वायर करने में इंटरेस्ट दिखाया है? वेल, उसका आंसर यूएई है। वो चाहता है इसको इसमें इन्वेस्ट करना, अक्वायर करना। इसके अलावा दोस्तों भी हाल ही में आईएमएफ को प्रपोजल गया था फॉर अ बेल आउट ताकि जो पावर सेक्टर रिफॉर्म्स हैं उनका खर्चा हो सके, तो वो अप्रूवल को आईएमएफ ने रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने कहा है कि आप हमें और बताएं डिटेल में कि आपका 15 बिलियन पाकिस्तान रुपी खर्चा कैसे होगा पावर सेक्टर रिफॉर्म्स में। तो उसको लेकर आईएमएफ और पाकिस्तान में अभी भी जो टसल है वो लगातार चल रहा है। According to the Randstad employer brand research 2023, कौन सी कंपनी है जो इमर्ज की है as India's most attractive employer brand? Tata Power, Amazon, Tata Steel, Big Basket या इनमें से कोई नहीं? तो उसका आंसर रहेगा option number one, that is Tata Power. Tata Power वहां पर नंबर वन रैंक पे आपका दोस्तों रहा है। कहां पर सी ए भवानी देवी जो भारत की एक मशहूर फेंसर हैं, उन्होंने इंडिया का पहला एशियन फेंसिंग चैंपियनशिप का मेडल जीता है। वेल, ये चैंपियनशिप आपकी हुई थी इन वुक्सी चाइना और फेंसिंग में इंडिया का ये अब तक का पहला एवर इंटरनेशनल एशियन मेडल है जो इन्होंने जीता है। हर साल 21 जून को हम सेलिब्रेट करते हैं सॉल्स्टिस। सवाल है विंटर सॉल्स्टिस, समर सॉल्स्टिस दो होते हैं, कब कितना कब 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 होते हैं? दो बार होते हैं, एक समर में और एक विंटर में। 21 जून को समर सॉल्स्टिस है, आपको बताना है विंटर सॉल्स्टिस आपका कब होता है। नेक्स्ट, uh, कौन सी कंट्री है जो बनी है the first ever central European country जिसने सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज किया है? उस कंट्री का नाम है एस्टोनिया। वो नंबर वन, वो पहली सेंट्रल यूरोपियन कंट्री है जो उस नंबर पे आई है। uh, कौन सी कंपनी है जिसने क्लेम किया है the title to be the most valuable private sector company in India according to the Hurun India's 2022 Burgundy private Hurun India list? Well, उसमें नंबर वन पे आपकी जो कंपनी है उसका नाम है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ठीक है, आंसर रहेगा उसका option number three. World sickle cell awareness day हर साल ऑब्जर्व होता है जून नाइनटीन्थ को।
अगर किसी को सिकल सेल डिजीज़ है तो उसकी जो आरबीसी होती है उसका शेप कैसा हो जाता है? आपके सामने ऑप्शंस हैं। उसका शेप हो जाता है सिकल जैसा या फिर क्रिसेंट जैसा, जिससे कि जो ऑक्सीजन का एक ट्रांसमिशन है उसमें दिक्कत आती है, number one. And number two, number two कई बीमारियां, कई तरह के पेन, कई तरह के डिजीज़ उस व्यक्ति को हो सकते हैं। इंडिया में जो इंडिया की 8.6% जो टोटल पॉपुलेशन का हिस्सा है, that is the tribal population, उनमें sickle cell disease is one of the top 10 diseases जो उनको हो सकता है, जिसको लेकर भारत में sickle cell anaemia mission launch हुआ है, जिसमें हमें 2047 तक इस बीमारी को नेस्ता नाबूद इरेडिकेट कर देना है। इनमें से कौन बने हैं आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर? उनका नाम है दोस्तों स्वामीनाथन जानकी रमन, वो बने हैं आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर। आगे बढ़ते हैं। वर्ल्ड म्यूजिक डे हर साल जून 21 सेलिब्रेट होता है। क्वेश्चन है इस साल इसका थीम क्या है? इस साल इसका थीम है म्यूजिक ऑन दी इंटरसेक्शन, ये इसका थीम इस बार दिया गया है। इनमें से किन्हें अवार्ड दिया गया है the peace prize of the German book trade? Well, अभी इन पर हमला हुआ था कुछ uh, काफ़ी महीने पहले, इनका नाम सलमान रुश्दी है। सवाल मेरा आपसे है, इनकी अभी हाल ही में एक बुक आई है, उस बुक का नाम मुझे आप बताइए कमेंट सेक्शन के अंदर। वर्ल्ड रेफ्यूजी डे हर साल होता है जून ट्वेंटियथ को, और इस बार इसका थीम क्या है? इस बार इसका थीम है option 3, hope away from home. कोई भी व्यक्ति नहीं चाहता, कोई भी इंडिविजुअल नहीं चाहता अपने घर छोड़कर दूसरे घर जाना या दूसरे देश में जाना, पर ये रेफ्यूजीज़ की यही एक दर्द है, उनका यही मरम है, और इसीलिए थीम है होप अवे फ्रॉम होम। इनमें से कौन से states will continue to receive rice under the OMSS despite the discontinuation of sales to the state governments? Well, इसके अंतर्गत कहाँ पर अभी भी राइस मिलता रहेगा? वेल, वो स्टेट्स हैं आपके the north eastern states. Apart from Bangladesh, इनमें से कौन सी दूसरी कंट्री है या कंट्रीज हैं जिन्होंने फिक्स्ड एक्सचेंज रेट को इस साल ड्रॉप किया है? मतलब वो किसी पर्टिकुलर करेंसी से या किसी पर्टिकुलर कमोडिटी से अपनी करेंसी को लिंक नहीं करेंगे या उसके बेस पर अपनी करेंसी को एक्सचेंज नहीं करेंगे। तो ये कौन से और देश हैं? उन देशों के नाम हैं पाकिस्तान, इजिप्ट और लेबनान। देखिए तीन मेथड्स होते हैं, एक होता है फिक्स्ड, एक होता है आपका फ्लेक्सिबल या फिर मार्केट बेस्ड, जहां पर मार्केट ओवरऑल जो दुनिया का मार्केट है उसके डिपेंडेंसी पे आपका रेट चेंज होता है। अगर ओवरऑल जो ऑन एवरेज मार्केट रिसेशन में आएगा तो वहाँ पर रिसेशन में आएगा, जिसे हम फ्लेक्सिबल भी कहते हैं। इंडिया की बात करें तो India has a middle way. India use करता है मैनेज्ड मैनेज में क्या होता है? मैनेज के अंदर देश के अंदर आरबीआई मैनेज करता है और देश के बाहर फ्री फ्लोट या फिर फ्लेक्सिबल फोकस करता है। तो देश के बाहर वो फ्लेक्सिबल रेट पर अपने करेंसी को एक्सचेंज करेगा, लेकिन देश के अंदर आरबीआई इंटरवीन करेगा जब जब because of the external conditions India पर असर पड़ेगा। अगर आपको सुना होगा तो जब आप, आप देखते होंगे कि आरबीआई ने रिजर्व या फिर उसने बॉन्ड्स को सेल करना शुरू किया है या इंटरवीन करना शुरू किया है या फिर मॉनेटरी पॉलिसी में चेंज किए हैं, वो सब इसलिए किए हैं ताकि जो एक्सचेंज रेट इंडिया का है वो ज़्यादा, वो बेहतर रहे और उसमें नुकसान ज़्यादा ना हो। ठीक है, हाँ, तो उस वजह से इंडिया जो है मैनेज करता है, लेकिन पाकिस्तान, इजिप्ट और लेबनान जो है वो अब फिक्स से शिफ्ट होकर फ्लेक्सिबल पर या market linked exchange rate system पर आ चुके हैं। इनमें से वो कौन सा स्टेट है जिसने टॉप किया है बेस्ट स्टेट कैटेगरी में at the national water awards? Rajasthan, Maharashtra, Madhya Pradesh, Gujarat या कर्नाटका? तो नंबर वन स्टेट है आपका option three, that is MP. कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसे मिला है बेस्ट डिस्ट्रिक्ट का award at the national water awards? Well, वो डिस्ट्रिक्ट है उड़ीसा का, that is the Ganjam district. Which village panchayat has been given the best village panchayat award at the national water awards? उसका आंसर है द जगन्नाथपुरम विलेज पंचायत जो कि तेलंगाना में है। किन्हें कन्फर किया गया है इनमें से किस ऑर्गेनाइजेशन को with the Gandhi peace prize? Answer है उसका Gita press Gorakhpur. Sustainable gastronomy day हर साल सेलिब्रेट होता है जून 18 को। क्वेश्चन है इसका इस साल थीम क्या है? Gastronomy is basically the science of food, food से एसोसिएटेड एक टर्म है आपका। इसका इस साल थीम है local flavours preserving the global heritage. When is the international day for countering hate speech observed? Hate speech मतलब जब सोशल मीडिया पे या, या ऑफलाइन में भी जब कोई भड़काने के लिए बयान देता है, इंस्टिगेट करने के लिए बयान देता है, पर्टिकुलरली रिलीजन को लेकर, देश को लेकर, दुनिया को लेकर, तो ये डे आपका जून 18 को ऑब्जर्व किया जाता है। Prime minister Narendra Modi upcoming visit to US वो आपकी हुई जून 21 से जून 24 तक। पीएम मोदी वहाँ पर उन्होंने एड्रेस किया जॉइंट सेशन को। कितनी बार वो अब इस सेशन को एड्रेस कर चुके हैं? वेल, ये इनका दूसरा बार था जब उन्होंने जो जॉइंट सेशन ऑफ पार्लियामेंट है, जॉइंट सेशन यूएस कांग्रेस है, उसको एड्रेस किया। अ, उस स्कीम का नाम बताना है आपको जिसे इंडियन ओवरसीज बैंक ने लॉन्च किया है, जिसके अंडर जो कस्टमर्स हैं उस बैंक के वो आ, कोई भी नाम चूज कर सकते हैं अपने सेविंग्स अकाउंट के लिए। वेल, उस फैसिलिटी का नाम है माई अकाउंट माई नेम। देखिए 1 और 5 में ऑप्शन था, लेकिन आंसर है my account my name.
Why break yoga at office chair protocol इनमें से किस ने शुरू किया है? पहले शुरू किया है मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने, of course. Next, a world day to combat desertification and drought is annually observed on June seventeenth. Question है इस बार इसका थीम क्या था? अब यहाँ पर देखो डिसर्टिफिकेशन क्या होता है, ऐसा कोई ज़मीन जो उपजाऊ नहीं है, जो अब बेकार हो चुकी है या बेकार होने कगार पे है, और सूखा, इन दोनों को कम्बैट करने के लिए डे होता है। इसका थीम इस बार है आपका हर लैंड हर राइट्स। यहाँ पर लैंड को एक स्त्रीलिंग या फिर एक फीमेल, एक फीमेल जेंडर से उसको एसोसिएट किया। जनरली हम करते भी हैं because of the Mamta, because of the romanticism we have regarding the land of ours. तो her land her rights. According to the RBI remittance survey, country में हाईएस्ट शेयर इनवर्ड रेमिटेंस जो इंडिया में आया 2020-21 में, वो कहाँ से आया है? तो मैक्सिमम पैसा जो इंडिया में आया, जो वहाँ बाहर से इंडियंस ने या एनआरआईज ने भेजा है हमें, या फिर बाहर से पैसा इंडिया आया है, वो यूएस से इंडिया में लाया गया है। अब जैसा मैंने पहले बताया, पीएम की विजिट हुई है। डिफेंस मिनिस्ट्री ने ग्रांट किया approval for the acquisition of Predator MQ nine Reaper drone from America. कौन सी इंडियन आर्म फोर्सेस का, का ब्रांच है जो highest number of Sea Guardian drone, जो कि आपका M Q nine Reaper है, इनको एक्सेप्ट करेगा? वेल, वो ब्रांच है आपकी इंडियन नेवी। वो इनको नाम से देख सकते हैं आप, सी गार्जियन, तो उसका आंसर इंडियन नेवी होगा। Which variant of M Q nine drone has been chosen by the India for acquisition? जैसे मैंने पहले बताया स्काई गार्जियन, ये इसका एक्विजिशन होगा, और सी गार्जियन जो है इसको भी इंडिया है जो है वो इंडियन नेवी के लिए अक्वायर करेगा। International day of family remittances हर साल जून 16 को ऑब्जर्व होता है। ये इस साल इसका थीम क्या है? इसका थीम इस साल है digital remittances towards financial inclusion and cost reduction. ये वर्ड पढ़ लीजिएगा, इंटरव्यू में आ सकता है। To provide affordable financial services to everyone, ये उस वर्ड का मतलब होता है। कितना कैश ट्रांसफर किया गया है to eligible women under the Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana? तो ये अमाउंट जो है that is option five, rupees five thousand in three installments, ये प्रोवाइड किए जाएंगे अंडर दिस। और एक और सवाल बनेगा कि अभी हाल ही में हर साल एक रिपोर्ट आती है जिसमें जो ग्लोबल न्यूक्लियर आर्सेनल है, ग्लोबल आर्म्स कंट्रोल है, उनको बताया जाता है कौन सा देश क्या कर रहा है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट या डेवलप। तो उस ईयर बुक का नाम है सिप्री ईयर बुक, जिसको सिप्री जो कि स्टॉकहोम बेस्ड एक डिफेंस रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो इसको करता है। What is the target set by India and UAE to increase their non-oil bilateral trade by 2030? जो गैर तेल बायलैटरल ट्रेड है, द्विपक्षीय व्यापार है, वो कितना होगा 2030 तक इंडिया यूएई का? तो उसका अमाउंट जो रखा गया है that is hundred billion dollars. दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं बस इतना ही कहूँगा, अगर आपको सेशन बढ़िया लग रहे हैं तो लाइक कर दीजिए अभी के अभी, और अगर आपने अभी तक शेयर नहीं किया, ये मौका सही है शेयर करने का। साथ ही में हमारा नया चैनल है मेरा, और इस चैनल पे बहुत बेहतरीन कंटेंट आगे चलकर आने वाला है, अभी भी आ रहा है, तो इस चैनल को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करके कहीं किए बिना मत जाइएगा। आगे बढ़ते हैं। सिपरी की ईयर बुक 2023 में ऑब्जर्व किया गया है कि जो इंडिया का न्यूक्लियर आर्सेनल है जिसमें 160, वो अब कितने बढ़ गए हैं, 160 से आपका हो गया है 164, जिससे कि न्यूक्लियर जो न्यूक्लियर बॉम्ब जो है, न्यूक्लियर जो जो वेपन्स है उनका इस्तेमाल इन वॉरहेड से आपका हो सकता है। नॉर्थ ईस्ट इंडिया की कौन सी सिटी है जो बना है नया location of the sub office of the RBI. RBI के कई सारे रीजन ऑफिस हैं, कई सारे उसके सब ऑफिस हैं जो कि उस रीजन में आरबीआई के कंट्रोल को और बेटर करते हैं। तो नॉर्थ ईस्ट में जो नया सब ऑफिस है वो कोहिमा नागालैंड में बनाया गया है। Under which section of the RBI Act 1934 did the RBI cancel the Equitas Holdings registration? Well, that is section 45IA subsection 6. उसके अंतर्गत जो इक्विटास होल्डिंग्स है उसका लाइसेंस कैंसिल किया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। According to the community spirit index, कौन से दो सिटीज़ हैं जिन्हें दुनिया के सबसे टॉप फ्रेंडलीस्ट सिटीज़ में रखा गया है? तो उन दो शहरों के नाम है आपके टोरंटो और सिडनी। ये टॉप मोस्ट फ्रेंडलीस्ट सिटी हैं according to the community spirit index. कौन सा मंत्रालय है जो रिस्पॉन्सिबल है for the implementation of the Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana? तो उसका जवाब रहेगा option number three, ministry of women and child development, ये इसका आंसर रहेगा, जाहिर सी बात है। आगे बढ़ते हैं। इनमें से वो कौन सा एडिशन है Indo Maldives joint military exercise exa Ekuverin का जिसे करेंटली आपका टेक प्लेस किया है? Eighth edition, tenth edition, twelfth edition, fourteen edition या फिर सिक्सटीन्थ। पहले एडिशन जो है that is the twelfth edition जिसको कि जिसको कि शुरू किया गया है। क्या परसेंटेज है वर्ल्ड के रियल टाइम पेमेंट्स का, जिसमें इंडिया का कितना परसेंटेज है उन रियल टाइम पेमेंट्स में? देखिए यहाँ पर हम बात कर रहे हैं रियल टाइम पेमेंट्स में, तो उसमें इंडिया काफ़ी बेहतर है, 46% इंडिया का share in terms of specifically the real time online payments में। इंडिया अभी इमर्ज किया है global leader in the digital payments for the year 2022, surpass किया है उसने कई नेशंस को in terms of value and volume transactions. Second position पर इनमें से कौन सा कंट्री है? तो वो कंट्री है ब्राजील। क्या ऑब्जेक्टिव है एक प्रोजेक्ट का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एडीबी के साथ किया हिमाचल प्रदेश में? वेल, ये जो ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव बहुत सिंपल सा है कि वो एनहांस करना चाहते हैं फार्मर्स की इनकम को, जो कि हमारा जो मिशन भी है सरकार का, केंद्र सरकार का, डबल इनकम करने 2022 तक मिशन था जिसको आगे और ग्रो करना है, एंड क्लाइमेट चेंज से उनको उनको बेटर वो तैयार रहें क्लाइमेट चेंज की वजह से अपने खेतों के बनिस्बत। मतलब बेसिकली कॉन्सेप्ट ये है कि फार्मर्स की इनकम डबल करना, उनको टेक्नोलॉजीज लेटेस्ट सिखाना और क्लाइमेट चेंज से जो उनको नुकसान होता है उससे उस नुकसान को कम करना और उन्हें बेटर प्रिपेयर करना for any evils that happen due to the climate change. International albinism awareness day हर साल तेरह जून को ऑब्जर्व होता है। इसका इस बार थीम क्या है? इसका इस बार थीम है आपका इंक्लूजन इज स्ट्रेंथ, ये इस बार इसका थीम रखा गया है। आरबीआई ने एक सिग्निफिकेंट स्टेप लिया है to enhance the trade receivable discounting system by allowing insurance companies to participate as stakeholders under the TReDS guideline, uh, who can participate as financial. देखिए ट्रेड्स एक प्लेटफॉर्म है, खास तौर पे एमएसएमईज के लिए प्लेटफॉर्म था जहां पर वो सेल बाय कर सकते हैं उस प्लेटफॉर्म पर, डिस्काउंटिंग हो सकती है उनके बिल्स पर। तो फाइनेंशियल्स कौन रहेंगे इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे? तो वो आपके रहेंगे एंटिटीज जिन्हें परमिट किया गया है under the factoring regulation act and its rules. ये लोग जो हैं वो इसके अंडर रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, इनमें से वो कौन सी कंपनी है जिसने हाल ही में रिवाइज की, रिसीव किया है regulatory approval from IRDAI to enter the life insurance business in India? Well, इसका आंसर है आपका गो डिजिट लाइफ इंश्योरेंस। ये इसमें आपका रैंकिंग में आया है, तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट पे आते हैं। अभी हाल ही में इनमें से वो कौन सी कंट्री है जिसने एक अटलांटिक डिक्लेरेशन को, जो एक स्ट्रेटेजिक पैक्ट है, उसको लॉन्च किया है, जो कि अग्रीमेंट है to maintain a special relationship and outline a joint effort to tackle challenges posed by Russia and China and economic instability. Basically एक तरह से एक ऐसा फ्रंट बनेगा जो कि जो भी चैलेंजेस रशिया चाइना की वजह से आ रहे हैं या फिर जो दुनिया भर में आर्थिक अस्थिरता है, इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी है, उसको लेकर ये पैक्ट किया गया है। तो ये पैक्ट को दोस्तों जो है वो दो देशों ने साइन किया है, यूएसए और यूके। ट्रेड्स जैसे मैंने पहले बताया, जिसमें अभी हाल ही में इंश्योरेंस कंपनीज को भी ऐड किया गया है, वो भी इंश्योरेंस को वहां पर सेल कर सकते हैं। तो ट्रेड्स का प्राइमरी पर्पस क्या होता है? देखिए पिछले दो से तीन सालों में लगातार सवाल आपका ट्रेड्स के ऊपर आया है कि ट्रेड्स बेसिकली है क्या, तो इसका फुल मैंने बता दिया आपको। इसका प्राइमरी पर्पस है एक कैश फ्लो क्रिएट करना एमएसएमई के लिए, ताकि उन्हें आसानी से उनका बिजनेस ग्रो हो सके। कितने इंश्योरर्स इंडिया में करंटली ऑपरेट कर रहे हैं after the approval of Go Digit life insurance as a life insurance company? Total अब हो चुके हैं आपके छब्बीस। ये जून का डेटा है। कौन सा वो एंडेंजर्ड मरीन मैमल है जो मेन अट्रैक्शन है gulf of Mannar Manir marine national park का? वेल वो है आपका डुगोंग। साइक्लोन बिपरजॉय को नाम कैसे मिला? ये बहुत ही न्यूज़ में था जून में। ये नाम दिया गया है बांग्लादेश ने और उस नेवी प्रोटोकॉल के तहत ये नाम उनको जो है वो दिया गया है। इंडिया का जो इंटरनल इकोनॉमी है, it is Projected to reach how much billion और trillion dollars, showing a growth from 175 billion dollars in 2022 as per report by Google, Temasek and Bain and Company. ये आपका 175 बिलियन डॉलर्स से 2030 में पहुंचेगा to 1 trillion dollars. According to Mercer's cost of living survey, इनमें से कौन सा शहर इंडिया का है जो मोस्ट एक्सपेंसिव है for expatriates? Well the answer it's option 1, that is Mumbai. तो इसी के साथ दोस्तों हम आपसे विदा लेते हैं। उम्मीद करते हैं सेशन आपको बढ़िया लगा होगा। कल हम कराएंगे, देखिए जून जुलाई अगस्त हो गया है, फिर हम कल कराएंगे आपको मई का, और फिर एट्थ को हम आपके साथ रिवीजन कर लेंगे। एक साथ इन सारे वीडियोस को हम कंबाइन कर देंगे और इसको एक वीडियो में करके आपको एट्थ को प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, thank you so much everyone and take care and bye bye and thank you so much guys, bye bye.